हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल NCERT ट्यूटोरियल के ऊपर। और यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास नाइन्थ के Civics के चैप्टर नंबर थर्ड को, जिसका नाम है Electoral Politics. और यहाँ पर इस चैप्टर को पढ़ने वाले हैं हम NCERT बुक की मदद से लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन के साथ, यानी कि पूरा चैप्टर आपको NCERT बुक से एक्सप्लेन किया जाएगा। अब यहाँ पर जो NCERT हम लोग यूज कर रहे हैं वो है लेटेस्ट NCERT, जो लेटेस्ट CBSE द्वारा रिलीज किया गया है। और ये हमारे सीरीज का नाम है NCERT फाउंडेशन सीरीज, जिसमें कि हम लोग सारे चैप्टर साइंस और एसएसटी के NCERT से लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन कर रहे हैं, ठीक है। तो और भी चैप्टर्स अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप उस सीरीज को जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट हमारे चैनल पे बना हुआ है, ठीक है। अब यहां पर चैप्टर हम पढ़ रहे हैं Electoral Politics, यानी कि हिंदी में उसका मतलब क्या होगा, चुनावी राजनीति। यानी जो चुनाव होता है, इलेक्शन होता है, उसके बारे में यहां पर हम लोग कुछ पढ़ने वाले हैं। क्या पढ़ने वाले हैं उसके बारे में? तो अगर आपको किसी चैप्टर के बारे में जानना है कि भाई किसी चैप्टर में कौन से टॉपिक्स हमें क्लियर करने हैं, क्या कंसेप्ट हमें पढ़ाया जा रहा है, तो मैं बार-बार आपको कहता हूं कि चैप्टर का इंट्रोडक्शन या फिर ओवरव्यू पढ़ा कीजिए, उसमें आपको जानकारी मिल जाएगी। अगर मैं शॉर्ट में आपको पढ़ाऊं तो शॉर्ट में यहां पर हमें क्या समझना है, हमें समझना है कि इलेक्शंस क्यों नेसेसरी होते हैं, इलेक्शंस क्यों जरूरी होते हैं, हमारे देश में इलेक्शन क्यों होना चाहिए, साथ में डेमोक्रेसी में इलेक्शन यूजफुल कैसे होता है। इसके बाद हम लोग क्या समझेंगे कि भाई जब पार्टीज के बीच में इलेक्शन होता है, कंपटीशन होता है, दो कैंडिडेट चुनाव लड़ते हैं, दो या बहुत सारे कैंडिडेट जब चुनाव लड़ते हैं तो उससे जनता का कैसे फायदा होता है। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि कोई भी election democratic election कैसे होता है। दुनिया में कई सारे देश हैं जो कि खुद को डेमोक्रेटिक कहते हैं, लेकिन वो रियलिटी में नहीं है। तो एक अच्छे डेमोक्रेसी और एक नॉन डेमोक्रेटिक कंट्री में क्या फर्क होता है, ये चीजें हम समझने की कोशिश करेंगे। इसके बाद आगे चल के हम लोग चैप्टर में पढ़ेंगे कि India में इलेक्शन कैसे होता है, India में जो इलेक्शन होता है वो डेमोक्रेटिक है या नहीं है, ये हम लोग चेक करेंगे, ठीक है। तो आइए हम लोग क्या करते हैं, शुरू करते हैं चैप्टर। चैप्टर को शुरू करते हैं तो टॉपिक नंबर हमारे सामने आ जाता है, वो है 3.1 वाई इलेक्शंस, यानी कि हमारे देश में इलेक्शन क्यों होते हैं, ये चीज सबसे पहले हम लोग क्लियर करने वाले हैं, इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। अब देखिए चैप्टर जब आप यहां पर शुरू कर रहे हैं तो यहां पर सबसे पहला टॉपिक जो है इस टॉपिक के अंदर सब टॉपिक, वो है असेंबली इलेक्शन इन हरियाणा। अब यहां पर आपको एक इलेक्शन की छोटी सी कहानी बताई गई है, उसके जरिए आपको चीजें समझनी है कि इलेक्शन क्यों जरूरी है और इलेक्शन कैसे होता है। ये जो आप यहां पर ये कटिंग देख रहे हैं, ये क्या है, एक न्यूज़पेपर का कटिंग है, ठीक है। तो यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर कहानी है, मैं इसको शॉर्ट में पढ़ने की कोशिश करता हूं जितना शॉर्ट हो सके। तो यहां पर कहता है कि the time is after midnight, आधी रात की बाद का समय हो रहा है। यहां पर एक भीड़ है जो कि बैठी हुई है, पिछले पांच घंटे से बैठी हुई है, और ये अपने लीडर का इंतजार कर रही है, अपने नेता का इंतजार कर रही है कि नेता जो है, लीडर जो है वो आएंगे, ठीक है।
अब यहां पर जो जिन्होंने ये भीड़ बुलाई है, जो ऑर्गेनाइजर हैं, वो बार-बार भीड़ को समझा रहे हैं कि हाँ सर आएंगे, आप लोग बैठे रहिए, अभी नेताजी तुरंत आते ही होंगे, नेताजी तुरंत आएंगे, ठीक है। कुछ समय बाद क्या होता है, नेताजी आते हैं और नेताजी का नाम क्या है, इनका नाम है मिस्टर देवीलाल, ठीक है। जो लीडर है उनका नाम क्या है, देवीलाल, जो कि हरियाणा के संघर्ष समिति, एक संगठन है हरियाणा में, उसके लीडर थे, हरियाणा संघर्ष समिति के, ठीक है। अब यहां पर वो क्यों आ रहे थे इस भीड़ के सामने? इस भीड़ के सामने इसलिए आ रहे थे ताकि यहां पर ये इन लोगों के सामने भाषण दे सकें, इन लोगों के सामने अपनी बात रख सकें। क्यों भाई? क्योंकि इलेक्शन का माहौल है, इलेक्शन होने वाले हैं, चुनाव होने वाले हैं। और वो जो लीडर हैं मिस्टर देवीलाल, वो क्या कर रहे हैं, जनता को अपनी बात समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि यार तुम लोग हमको वोट देना, हम तुम्हारे लिए काम करेंगे, इसलिए ये यहां पर आ रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर देखिए इनकी उम्र कितनी है, छिहत्तर साल की इनकी उम्र है और इस समय में ये काफी बिजी रहते हैं। क्यों बिजी रहते हैं? क्योंकि इसी प्रकार के बहुत सारे जगहों पर जो लोग हैं वो देवीलाल की बातों को सुनने के लिए आते हैं, उनका इंतजार करते हैं। और क्योंकि चुनाव चल रहा है तो इनको हर जगह पर जाकर भाषण देना है और लोगों को समझाना है कि भाई मैं आपके पास आया हूं, ये बात है, मैं यहां रोड बनवा दूंगा, या फिर इस तरीके की बहुत सारी बातें करते हैं कि सरकार ठीक काम नहीं कर रही, ये सारी चीजें, ठीक है। तो यहां पर यही इनका शेड्यूल है अभी के समय में। सुबह उठते ही ये जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, रात तक लोगों से मिलते रहते हैं। क्यों? क्योंकि चुनावों का दौर चल रहा है, चुनाव चल रहा है, ठीक है। तो ये तो हो गई कटिंग की बात, ये आपको रियल लाइफ न्यूज हो गई जो कि आपको यहां पर बताया जा रहा है। अब यहां पर देखिए ये कहता है कि these newspaper, this newspaper report is about the state assembly election in Haryana in 1987। ये कब का कटआउट है? ये 1987 में जो हरियाणा में स्टेट असेंबली इलेक्शन हो रहा था उसके बारे में न्यूज़पेपर रिपोर्ट है। अब यहां पर यह चीज तो आपको पता होगा कि हमारे देश में जो सरकार बनती है वो तीन स्तर पर बनती है, तीन लेवल ऑफ गवर्नमेंट होते हैं हमारे देश में। एक सरकार होती है पूरे देश के लिए जिसको कि हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर यूनियन गवर्नमेंट कहते हैं, और उसके लिए जो इलेक्शन होता है उसको हम लोग जनरल इलेक्शन कहते हैं या फिर पार्लियामेंट्री इलेक्शन कहते हैं, जिसमें कि लोकसभा के सांसद यानी कि जो हमारा पार्लियामेंट है उसके मेंबर्स चुने जाते हैं। उसी प्रकार से हर राज्य में क्या होती है, एक सरकार होती है जिसको कि हम लोग स्टेट गवर्नमेंट कहते हैं। जैसे हरियाणा क्या है, एक राज्य है, वहां पर भी सरकार है, उसके लीडर होते हैं चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री। तो यहां पर जो चुनाव की बात हो रही है ये हरियाणा राज्य के विधानसभा के लिए होने वाले चुनावों की बात हो रही है, यानी स्टेट असेंबली के लिए लीडर्स का सिलेक्शन हो रहा है, चुनाव हो रहा है, ठीक है।
तो उस चुनाव की यहां पर बात हो रही है। अब यहां पर जो पिछला चुनाव हुआ था 1987 से पहले हुआ था वो 1982 में, और यहां पर जो पार्टी रूल कर रही थी, मतलब 1982 में जो पार्टी जीती थी वो थी कांग्रेस पार्टी। और ये जो यहां पर लीडर थे मिस्टर देवीलाल, वो चाहते क्या थे कि ये जो कांग्रेस पार्टी है इसको हटाया जाए, हराया जाए, और ये इनकी पार्टी और साथ में इनके समर्थकों की पार्टी क्या हो जाए, चुनाव जीत जाए। ठीक है, अब यहां पर यही चीज कहता है कि Chaudhary Devilal then an opposition leader led a movement called Nyay Yuddh. यहां पर 1982 में क्या हुआ था, चौधरी देवीलाल की पार्टी हार चुकी थी और साथ में इनके सपोर्टर्स भी हार चुके थे, दूसरी पार्टियां जो इनकी सपोर्ट कर रही थी वो भी हार चुके थे। तो यहां पर ये क्या थे, अपोजिशन के लीडर थे, मतलब विपक्षी दल के लीडर थे। और यहां पर इन्होंने एक मूवमेंट चलाया, मूवमेंट का नाम क्या रखा, न्याय युद्ध, यानी कि स्ट्रगल फॉर जस्टिस। और इन्होंने एक नई पार्टी बनाई जिसका नाम क्या रखा, लोकदल। लोकदल नाम से पार्टी बनाई और उस पार्टी के लीडर जो थे, मतलब चौधरी देवीलाल और साथ में इनके जो सपोर्टर्स थे, ये सभी क्या करने लगे, चुनाव लड़ने लगे। इनके साथ और भी कई सारी पार्टियां थी, कौन-कौन सी थी, जैसे बीजेपी थी और भी कई सारे पार्टियां थी, ठीक है, उनका नाम हम लोग देख लेंगे। तो ये सभी पार्टियां मिलकर क्या कर रही थी, कांग्रेस के खिलाफ चुनाव लड़ रही थी इलेक्शन में। और इलेक्शन कैंपेन में जो चौधरी देवीलाल थे उन्होंने कहा कि अगर उनकी पार्टी जीत जाती है, अगर लोकदल पार्टी चुनाव जीत जाता है तो वो क्या करेगा, वो जितने भी गरीब किसान हैं और साथ में जो छोटे आपको, अम, अ, व्यापारी हैं उनके लोन को माफ कर देगी। मतलब जो छोटे-छोटे किसान हैं जिनके पास थोड़ी-थोड़ी जमीन है और साथ में वैसे बिजनेसमैन जिनके पास ज्यादा संपत्ति नहीं है, छोटे बिजनेसमैन हैं, उनके लोन्स को माफ करने की बात यहां पर चौधरी देवीलाल ने इलेक्शन प्रॉमिस के रूप में की। ठीक है, अब यहां पर इस, ये कहा इन्होंने कि ये जो हम वादा कर रहे हैं ना, ऐसा नहीं है कि हम पांच साल बाद करेंगे, नहीं, जैसे ही हम चुनाव जीतेंगे और जीतने के बाद सबसे पहले यही काम हम लोग करेंगे। क्या करेंगे, लोन को माफ करना। अब यहां पर देखिए जो जनता थी वो एक प्रकार से यहां पर जो सरकार चल रही थी, कांग्रेस की सरकार चल रही थी 1982 में जो जीती थी, उससे जनता एक प्रकार से नाखुश थी, अनहैप्पी थी। ठीक है, तो यहां पर क्या हुआ, लोगों ने चौधरी देवीलाल के प्रॉमिस के ऊपर विश्वास भी कर लिया कि हाँ भैया ये लीडर हैं, ये बोल रहे हैं तो वो करेंगे, ठीक है, ऐसा मान लिया। और जब यहां पर इलेक्शन हुए, हरियाणा में इलेक्शन हुए, उस समय बहुत बढ़ चढ़कर लोगों ने लोकदल पार्टी को वोट दिया और इनके सपोर्टर्स को वोट दिया, दूसरी पार्टियां जो इनके साथी उनको वोट दिया। अब यहां पर लोकदल और उनके जो सपोर्टर्स थे इन्होंने मिलकर 90 सीट्स में से 76 सीटें जीत ली।
कुल मिलाकर 76 जीत ली। टोटल कितने सीट थी? 90 सीट में से, ठीक है। और साथ में लोक दल पार्टी ने अकेले अपने दम पर 60 सीटें जीत ली। और इसके साथ ही क्या हुआ, जो स्टेट असेंबली था उसमें क्लियर मेजोरिटी मिल गया लोक दल को, और साथ में उनको सपोर्टर्स को भी जोड़ लें तो बहुत ओवरवेलमिंग मेजोरिटी मिल गया, ठीक है। और साथ में जो कांग्रेस पार्टी थी, जो कि पिछली बार सरकार बनाकर बैठी हुई थी, उसकी क्या हाल हुई, उसकी सिर्फ 5 सीटें आई, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग इलेक्शन रिजल्ट्स की बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं चौधरी देवीलाल, जिनको कि ताऊ देवीलाल भी कहा जाता है हरियाणा में, उनकी तस्वीर आप यहां पर देख सकते हैं। और 1987 में जो इलेक्शंस हुए थे उसके रिजल्ट देख सकते हैं। यहां पर लोकदल और बीजेपी ये दोनों साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे थे, इन दोनों ने मिलकर 76 सीटें जीती थी। इसके बाद यहां पर इंडियन नेशनल कांग्रेस है, इंडिपेंडेंट लीडर्स साथ जीते थे, सीपीआई सीपीएम के लीडर्स भी जीते थे। तो ये आपका रिजल्ट हो गया, ठीक है। ये आपने देख लिया, रिजल्ट हो गया। अब यहां पर आगे बढ़ें तो यहां पर क्या होता है, यहां पर जब इलेक्शन का रिजल्ट आ गया, इलेक्शन का रिजल्ट जब अनाउंस कर दिया गया, तो वहां पर जो सिटिंग चीफ मिनिस्टर थे, मतलब कि 1987 के स्टेट असेंबली से जो पहले चीफ मिनिस्टर थे, जो कि 1982 में पार्टी जीती थी कांग्रेस, उसके लीडर थे, उन्होंने क्या कर दिया, रिजाइन कर दिया, अपनी पद को छोड़ दिया कि भैया जनता ने मुझे हरा दिया है, मैं अब लीडर नहीं हूं, तो मैं अपने पद से रिजाइन करता हूं। ऐसा उन्होंने रिजाइन कर दिया। और इसके साथ ही जो लोक दल के जितने भी एमएलएस थे, विधायक थे, उन सब ने देवीलाल को अपना लीडर चुना कि भाई देखो हम सभी विधायक जीतकर आए हैं, 60 विधायक जीतकर आए हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, चौधरी देवीलाल को, ताऊ देवीलाल को अपना लीडर चुनते हैं। और यहां पर क्या हुआ, यहां पर देवीलाल जी को बुलाया गया गवर्नर के द्वारा कि आप आइए और नया चीफ मिनिस्टर बनिए। क्यों भाई? क्योंकि इनके पास क्लियर मेजोरिटी थी, आधी से ज्यादा सीटें थी इनके पास, आधे से ज्यादा मेंबर्स थे असेंबली के, इसलिए इनको क्या हुआ, गवर्नर ने इनवाइट किया। तीन दिन बाद, मतलब इलेक्शन रिजल्ट के तीन दिन बाद वो क्या हो गए, चीफ मिनिस्टर बन गए। कौन? देवीलाल चीफ मिनिस्टर बन गए। ये हो गया आपका इलेक्शन कंप्लीट, एक प्रकार से हम कह सकते हैं इलेक्शन कंप्लीट हो गया। और जैसे ही वो चीफ मिनिस्टर बने, उन्होंने एक गवर्नमेंट ऑर्डर दिया ताकि जितने भी स्मॉल फार्मर्स हैं, एग्रीकल्चरल लेबरर्स हैं और साथ में स्मॉल बिजनेसमैन हैं, इन सबको लोन जो है सरकारी लोन, उन सबको माफ कर दिया गया कि जो छोटे किसान हैं, जो खेतीहर मजदूर हैं, छोटे बिजनेसमैन हैं, इन सबका लोन क्या कर दिया गया, माफ कर दिया गया। ये इन्होंने मुख्यमंत्री बनने के बाद ऑर्डर दिया।
आगे चलकर इनकी पार्टी ने चार साल तक यहां पर हरियाणा राज्य में शासन किया और अगला इलेक्शन हुआ 1991 में। 1991 में जब अगला इलेक्शन होता है तो यहां पर जो लोक दल पार्टी है वो जनता का समर्थन प्राप्त करने में असफल रहती है, जनता उनका सपोर्ट नहीं करती है। और क्या होता है, यहां पर कांग्रेस पार्टी फिर से आ जाती है, फिर से चुनाव जीत जाती है। और यहां पर अगली बार 1991 में क्या होता है, कांग्रेस पार्टी की सरकार बन जाती है। तो ये एक प्रकार से शॉर्ट में आपने क्या देखा कि हमारे इंडिया में एक राज्य में इलेक्शन प्रोसेस कैसे होता है, क्या-क्या इवेंट्स होते हैं, ठीक है। अब यहां पर इसी को लेकर हम आगे बढ़ेंगे, कुछ पॉइंट्स को क्लियर करेंगे और फिर आगे का चैप्टर पढ़ेंगे। अब यहां पर दो बच्चे हैं, जगदीप और नवप्रीत। ये क्या कर रहे हैं, ये स्टोरी को पढ़ रहे हैं और यहां पर वो कुछ कंक्लूजन निकाल रहे हैं कि ऐसा क्यों हुआ, वैसा क्यों हुआ। तो उनका कंक्लूजन सही है या गलत, ये चीज आपको यहां पर चेक करना है। अब यहां पर कहता है कि elections can lead to changes in the policy of the government. जी हां, बिल्कुल हां। जब इलेक्शन होता है तब क्या होता है, लीडर्स चेंज हो जाते हैं, पार्टियां चेंज हो जाती हैं, तो वहां पर साथ में उनकी पॉलिसी भी चेंज हो जाती है। जैसे हमने एक पॉलिसी देखा कि देवीलाल ने क्या किया, वादा किया कि भाई मैं सरकार में आऊंगा तो आपके लोन माफ कर दूंगा, आपके कर्जे माफ कर दूंगा। तो पहले की सरकार ने वो तो माफ किया नहीं था, तो ये आया सरकार में तो इन्होंने क्या किया, लोन माफ कर दिया। तो ये क्या हुआ, एक पॉलिसी चेंज हुआ, ठीक है। इसके साथ कहता है कि governor invited Devilal to become the chief minister because he was impressed with his speeches. जी नहीं, ऐसा नहीं है। गवर्नर ने देवीलाल को क्यों बुलाया था? क्योंकि उनके पास क्लियर मेजोरिटी थी। हरियाणा असेंबली में टोटल मेंबर्स हैं 90 और उनके पास टोटल 76 मेंबर्स का सपोर्ट था। 60 लोक दल के और साथ में 16 किसके हो गए, बीजेपी के, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि people are unhappy with every ruling party and vote against it in the next election, कि जो जनता है वो हर सरकार से नाखुश होती है और अगली चुनाव में उनको हरा देती है। जी नहीं, ऐसी तो बात सही नहीं है। ऐसा थोड़ी है कि हर बार हर पार्टी चुनाव हार जाती है, कि एक बार जीते और अगली बार हार गई, नहीं, ऐसा नहीं होता है। तो ये एक कंक्लूजन गलत है, ठीक है। आगे कहता है कि the party that wins the election forms the government, ये बिल्कुल सही है। This election led to the lock और lot of economic development in Haryana, ये क्लियर आंसर नहीं है। क्यों नहीं है भाई? क्योंकि कई बार पॉलिसीज अच्छी भी होती हैं और कई बार खराब भी होती हैं, कई बार डेवलपमेंट होता है और कई बार नहीं होता है। तो ये क्लियर कट आंसर आप नहीं दे सकते हैं।
कहता है कि the Congress chief minister need not have resigned after his party lost elections, कि जो कांग्रेस के चीफ मिनिस्टर थे जब नाइनटीन, 1987 के इलेक्शन में उनकी पार्टी हार गई तो वो चाहते तो रिजाइन नहीं करते। क्या ये हो सकता है? जी नहीं, उनको रिजाइन करना होता क्योंकि वो कॉन्फिडेंस लूज कर चुके हैं। और वहां पर क्या होता, वहां पर नए लीडर आते जिनको सपोर्ट जनता ने किया है। अब यहां पर हम लोग क्या करते हैं, टॉपिक पढ़ते हैं, why do we need elections. हाँ, इलेक्शन हमारे देश में क्यों जरूरी है या फिर दुनिया में इलेक्शन का प्रोसेस क्यों होना चाहिए, ये चीज यहां पर अब हम लोग समझते हैं और क्लियर करते हैं। अब यहां पर कहता है कि elections take part regularly in any democracy. Democracy का मतलब क्या होता है? सिंपल मतलब होता है जनता का शासन, कि जो जनता है वो वोट देकर लीडर को चुनती है और लीडर क्या करते हैं, काम करते हैं। जनता की मर्जी के मर्जी के हिसाब से लीडर काम करते हैं। तो किसी भी देश को अगर हम डेमोक्रेसी कहते हैं तो उस देश में क्या होना चाहिए, रेगुलर इलेक्शन होना चाहिए कि भाई रेगुलर इंटरवल पर इलेक्शन होगा तभी वो देश डेमोक्रेसी है, अगर नहीं हो रहा है तो वो देश डेमोक्रेसी नहीं है। ठीक है, कहता कि there are more than 100 countries in the world in which elections take place to choose people's representative. दुनिया में 100 से ज्यादा ऐसे देश हैं जहां पर किसी न किसी प्रकार का इलेक्शन होता है ताकि वहां के लीडर्स को चुना जा सके। इलेक्शन का प्रोसेस अलग-अलग हो सकता है लेकिन वहां पर इलेक्शन होता है। ठीक है, कहता कि we also read that elections are held in many countries that are not democratic. साथ में हमने ये भी पढ़ा है, फर्स्ट चैप्टर में ही पढ़ा था कि भाई देखो यहां पर कई सारे देश ऐसे होते हैं जहां पर इलेक्शंस तो होते हैं, किसी न किसी प्रकार का इलेक्शन हो रहा है, लेकिन रियलिटी में वो कोई democratic कंट्री नहीं है। समझ गए, ये भी हमने समझा था, पढ़ा था। अब यहां पर यही बेसिक सवाल आ जाता है कि but why do we need elections, हमें इलेक्शन की क्यों जरूरत है, इलेक्शन क्यों होना चाहिए? तो यहां पर कहता है कि let us try to imagine a democracy without elections. किसी भी देश को, कोई भी democratic कंट्री, वहां पर बिना इलेक्शन के डेमोक्रेसी सोच कर देखो। जैसे तुम्हारे देश में तुमको पता है कि भाई हमारे देश में डेमोक्रेसी है, हमारे देश में इलेक्शंस होते हैं और फिर लीडर चुने जाते हैं और वो जाकर सरकार चलाते हैं, जनता के लिए काम करते हैं। लेकिन सोचो कि तुम्हारे देश में अगर इलेक्शन ना हो तो फिर तुम्हारा देश डेमोक्रेसी कैसे? मतलब सोचो कि भाई देश है, डेमोक्रेसी है, लेकिन इलेक्शन नहीं होता है, तो तुम्हारे देश में लीडर्स कैसे चुने जाएंगे? तुम्हारे देश में जो जनता है, जनता की मर्जी से काम करने वाले लीडर्स पावर में कैसे पहुंचेंगे? ये तुम्हें सोचना है।
कहता है कि a rule of the people is possible without any election if all the people can sit together every day and take all the decisions. देखिए, बिना election का डेमोक्रेसी चल सकता है अगर देश के सभी लोग एक साथ मिलकर बैठकर डिस्कशन कर सकें और हर डिसीजन को ले सकें। जैसे कहां पर रोड बनेगा, कहां पर नाली बनेगी, कहां पर एरोप्लेन उड़ेगा, कहां पर एयरपोर्ट बनेगा, कहां पर हमारा जो आ, आ, दूसरा देश है उसके साथ हमें युद्ध करना है कि नहीं करना है। बहुत तरीके के डिसीजन होते हैं, हजारों तरीके के। अगर सभी लोग साथ में बैठकर डिसीजन ले सकते हैं, सभी लोग साथ में बैठकर डिसीजन ले सकते हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है, तो फिर election की क्या जरूरत है। यहां पर जो जनता डायरेक्टली रूल कर रही है, जनता अपनी मर्जी से काम कर रही है, यह हो सकता है ना, ठीक है। लेकिन कहता कि but as we have already seen in chapter one, this is not possible in any large community. ये चीज कहीं भी बड़े कम्युनिटी में पॉसिबल नहीं है। आप अपने गांव में ये काम कर सकते हैं कि 50 लोगों को बैठाकर और डिसीजन ले लिया उनसे पूछकर, लेकिन हमारे देश की आबादी 140 करोड़ है। हमारे देश में हम 140 करोड़ लोगों से हर चीज के बारे में कैसे पूछ सकते हैं और 140 करोड़ लोग कैसे बताएंगे कि कोई काम होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। यह प्रॉब्लम है हमारे सामने, ठीक है। कहता है कि nor it is possible for everyone to have the time and knowledge to take decision on all matters. साथ में एक और प्रॉब्लम है कि भाई देखो, मान लो कि हम कोई तरीका अपना लेते हैं कि भाई देखो हर कोई से हम लोग मोबाइल पर वोटिंग करवा लेंगे, ऑनलाइन वोटिंग करवा लेंगे, इस तरीके का कोई दिमाग निकाल देते हैं, हम लोग तरीका निकाल देते हैं। तो क्या देश के हर एक व्यक्ति के पास इतना टाइम है कि वो मोबाइल निकालकर क्या करे, अपना हर टॉपिक के ऊपर क्या करे, वोट मारे? क्योंकि दिन में 100 बार उसको वोटिंग करनी होगी, 100 डिसीजन लेने होंगे, सरकार डेली कुछ ना कुछ करते रहती है, ठीक है। और साथ में हमें यह भी सोचना होगा कि क्या देश के हर व्यक्ति के पास नॉलेज है हर चीज के बारे में। जैसे एयरपोर्ट बनाना है हमें, तो एयरपोर्ट के बारे में देश में कितने लोगों को आइडिया है कि एयरपोर्ट कैसे काम करता है, कैसे चलता है, कैसे उसको मैनेज किया जाता है, कहां पर बनाने से फायदा होगा, देश में जनता में किसी को नहीं पता है। साथ में आर्मी कैसे काम करेगी, आर्मी को कौन सा बंदूक मिलना चाहिए, कौन सा फाइटर जेट मिलना चाहिए, कौन सा जहाज मिलना चाहिए, ये आपको भी नहीं पता और मुझे भी नहीं पता। तो भाई हमसे अगर वोटिंग कराया जाए कि कौन सा फाइटर जेट मिले, तो हम लोग तो गलत वोटिंग कर देंगे। तो ये प्रॉब्लम है। अगर जनता डायरेक्टली इन्वॉल्व हो तो ये तरीका हमारा काम नहीं कर सकता है कि हम जनता से डायरेक्टली पूछ नहीं सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे आता है कि therefore in most democracies people rule through their representatives. इसलिए दुनिया में ज्यादातर देश जहां पर, ज्यादातर क्या मतलब हर एक देश जहां पर बात होती है डेमोक्रेसी की, कहा जाता है कि इस देश में डेमोक्रेसी है, मतलब उस देश में जनता वोट करके अपने लीडर को चुनती है और लीडर जाकर सरकार संभालता है और काम करता है, ठीक है।
अब यहां पर देखिए एक और सवाल पूछता है कि ठीक है, हमें यह तो पता चल गया कि भैया लीडर चुनना जरूरी है क्योंकि जनता डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं हो सकती है, ठीक है, इसलिए लीडर चुने जाएंगे, ठीक है। अब यहां पर बात है कि अब तरीका ऐसा खोजिए जहां पर इलेक्शन के बिना हम लोग लीडर चुन सकें, अच्छे लीडर चुन सके। मतलब कि जनता में से कौन आदमी जाकर के सरकार में बैठेगा, यह बिना इलेक्शन के हो सकता है क्या? हो सकता है। अगर हम क्या करें, एक तरीका निकाल दें, एक ऐसा व्यवस्था बना दें जहां पर हम लोग एज और एक्सपीरियंस के आधार पर लीडर चुनने लगे, तो हो सकता है कि भाई बिना इलेक्शन के हम लोग जाकर के किसी व्यक्ति को सरकार में बैठा सकते हैं। जैसे कोई व्यक्ति 60 साल का हो गया तो वो क्या कर सकेगा, जाकर सरकार में बैठ जाएगा। अगर कोई व्यक्ति 40 साल से आर्मी में नौकरी कर रहा है तो वो जाकर क्या कर बन जाएगा, आर्मी में जाकर मिनिस्टर बन जाएगा, डिफेंस मिनिस्टर बन जाएगा। इस तरीके की चीजें हम सोच सकते हैं। लेकिन यहां पर हमारे सामने क्या है प्रॉब्लम? हमारे सामने प्रॉब्लम है कि हमारे पास कोई तरीका नहीं है, स्पेसिफिक तरीका नहीं है जिससे यह तय हो सके कि यहां पर कोई व्यक्ति, कौन सा व्यक्ति सबसे ज्यादा एजुकेटेड है, सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस वाला है। जैसे मान लीजिए कि यहां पर बात होती है कि डिफेंस मिनिस्टर बनाने की, कि भाई डिफेंस मिनिस्टर हम किसके बनाएंगे, जो कि आर्मी में 40 साल नौकरी कर चुका है। तो भाई आर्मी में 40 साल नौकरी करने के लिए सिर्फ एक व्यक्ति थोड़े होगा, वहां पर सैकड़ों लोग हैं जो कि क्या कर चुके हैं, आर्मी में बहुत दिनों तक नौकरी कर चुके हैं, 40-40 साल दे चुके हैं। तो भाई उन सभी लोगों में से कौन सा व्यक्ति जाकर बनेगा? इस प्रकार के बहुत तरीके के प्रॉब्लम्स हैं। यहां पर आपको यह चीज तय करने में कि भाई एज और एक्सपीरियंस के मामले में कौन बेटर है, यह आप आसानी से तय नहीं करने पाइएगा, ठीक है। तो यह तरीका भी आपका एक प्रकार से क्या होता है, फेल हो जाता है, ठीक है। मान लीजिए कि आप ये चीज कर भी लेते हैं कि भाई किस तरीके से हम लोग सॉल्यूशन निकालेंगे, ये आप लोग निकाल भी लेते हैं, फिर भी आपके सामने प्रॉब्लम आएगा। क्या प्रॉब्लम आएगा कि भाई देखो, जब हमने ये तरीका निकाल दिया तो इस तरीके से चुने हुए जो लीडर्स हैं और साथ में ये जो पूरी व्यवस्था है, क्या ये डेमोक्रेसी है? जी नहीं, डेमोक्रेसी नहीं है। क्यों? डेमोक्रेसी का सिंपल मतलब होता है कि भाई जनता द्वारा चुनी हुई सरकार और जनता के हिसाब से काम करने वाली सरकार, मतलब कि ऐसी सरकार जो जनता के मर्जी पर चलती है। तो यहां पर जो लोग आकर पावर में बैठे हैं वो अपनी मर्जी से अगर कुछ काम करते हैं, जनता के खिलाफ काम करते हैं, जनता को नुकसान पहुंचाने वाला काम करते हैं, वो चीज हम कैसे तय करेंगे, वो हम कैसे देखेंगे, उस पर हम लोग उसको, उस व्यक्ति को रोकेंगे कैसे पावर में आने के बाद, ये चीजें कैसे होंगी? तो यही काम हमारा कौन करता है, इलेक्शन करता है, ठीक है। कि यहां पर, यहां पर इलेक्शन यही काम करता है कि जो लीडर है, जो लीडर पावर में आया है, उसको चेक किया जा सके कि वो जनता के हिसाब से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो इलेक्शन में हम लोग क्या करते हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, लीडर हैं, वो आते हैं, चुनाव लड़ते हैं, और चुनाव जो व्यक्ति जीत जाता है वो जाकर सरकार में बैठता है और जाकर सरकार के सारे कामकाज संभालता है। और सरकार का कामकाज संभालने के बाद पांच साल बाद फिर से चुनाव होते हैं, फिर से इलेक्शन होते हैं, और पांच साल बाद वो व्यक्ति आता है जनता के सामने और बोलता है कि भैया मैंने इतना सारा काम कर दिया, और दूसरा व्यक्ति आता है उसके पोजीशन में, बोलता है कि इन्होंने बिल्कुल भी काम नहीं किया है। तो ये पूरा क्या होगा, एक प्रकार से टेस्ट होगा कि किसी लीडर ने काम किया या नहीं किया, जनता को काम पसंद आया नहीं या नहीं आया। अगर जनता को पसंद आया तो वो अगली बार भी जीत जाएगा, नहीं पसंद आया तो अगली बार फिर से वो बाहर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से यही होता है। यहां पर यही चीज कहता है कि ये जो मैकेनिज्म है जिसमें कि हम लीडर्स को चेक करते हैं कि लीडर्स जनता के हिसाब से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, जनता की मर्जी से सरकार चला रहे हैं या नहीं चला रहे हैं, इसी मैकेनिज्म को हम लोग क्या कहते हैं, इलेक्शन कहते हैं, ठीक है। आगे कहता है कि therefore elections are considered essential in our times for any representative democracy. इसीलिए आज के समय में, हमारे समय में जो दुनिया है उसमें अगर कहीं पर हमें रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी स्थापित करनी है तो उसके लिए इलेक्शन बहुत ही जरूरी है। इलेक्शन के बिना वो चीज पॉसिबल नहीं है। अब यहां पर कहता है कि in an election the voters make make many choices. जब इलेक्शन होता है तो वहां पर जो जनता होती है वो बहुत सारी चॉइसेस करती है, बहुत सारी चीजें ध्यान में रखती है। सबसे पहला, they can choose who will make laws for them. आपको पता होगा कि हमारे देश में जो लॉज बनाने का पावर है, कानून बनाने का पावर है, वो किसको दिया गया है? हमारे देश की पार्लियामेंट को दिया गया है और साथ में स्टेट असेंबलीज को दिया गया है, ठीक है। तो यहां पर जो लीडर्स चुने जाएंगे वो क्या काम करेंगे? सबसे पहले काम करेंगे देश के लिए कानून बनाने का काम। इसके बाद they can choose who will form the government and take major decisions. साथ में जो जनता वोट देती है वो ये भी तय करती है कि कौन व्यक्ति सरकार बनाएगा और कौन व्यक्ति बड़े डिसीजन लेगा। जैसे हमको पता है कि जो व्यक्ति, मतलब कि जो पार्टी चुनाव में जीतती है, असेंबली में जीतती है, मतलब कि हाफ से ज्यादा सीटें आती हैं, हाफ से ज्यादा मेंबर्स होते हैं, वो सरकार बना लेती है। उसी प्रकार से पार्लियामेंट में होता है कि जिस पार्टी के ज्यादा वोट्स आ गए, ज्यादा सीटें आ गई, आधी से ज्यादा सीटें आ गई, वो पार्टी क्या करेगी, सरकार बना लेगी। तो यहां पर सरकार भी बनाने का काम जनता करती है। इसके बाद they can choose the party whose policies will guide the government and law making. यहां पर जो जनता है जब वोट देती है वो ये भी डिसाइड कर लेती है कि किस प्रकार की विधि से, किस प्रकार से हमारा देश चलेगा, किस प्रकार के नियम कानून से। मतलब कि यहां पर कोई पार्टी बोलती है कि भाई हम क्या करेंगे, हम बहुत सारा रोड बनवा देंगे, रोड बनवा देंगे। एक पार्टी ने बोला कि हम बहुत सारा रोड बनवा देंगे, दूसरी पार्टी ने बोला कि नहीं भैया हम क्या करेंगे, हम बहुत सारा ट्रेन चला देंगे। अब जनता वोट देने गई थी तो इन चीजों को ध्यान में रख के हाँ भाई हमको रोड चाहिए, हम क्या करेंगे, वोट दे देंगे। दूसरा व्यक्ति बोलेगा नहीं भाई हमको ट्रेन चाहिए, हम जाकर वोट दे देंगे। इस प्रकार से सभी लोग जब किसी एक पार्टी को चुनते हैं, जैसे ए पार्टी और बी पार्टी में से जो पार्टी जीतेगी वो अपने हिसाब से काम करेगी। ए पार्टी जीतेगी तो बोलेगी भैया जनता ने हमें वोट दिया है रोड बनाने के लिए, अब हम रोड बनवाएंगे। बी पार्टी जीतेगी बोलेगी भैया जनता ने हमें वोट दिया है ट्रेन चलाने के लिए, हम ट्रेन चलवाएंगे। तो ये चीजें होती हैं जब जनता वोट देती है, ये चीजें डिसाइड होती हैं। अब यहां पर आगे हम लोग देखें तो आगे हमारे सामने क्या है टॉपिक, टॉपिक है what makes an election democratic, कि भाई कोई भी election जो है वो democratic कैसे होता है, ये चीजें समझते हैं। कहता है कि election can be held in many ways, all democratic countries hold elections, but most non democratic countries also hold some kind of election. कि भाई देखो election जो होते हैं वो बहुत प्रकार से होते हैं। दुनिया में जितने भी democratic कंट्रीज हैं वहां पर क्या होता है, election होता है। लेकिन दुनिया में बहुत सारे नॉन democratic कंट्रीज भी हैं जहां पर किसी न किसी प्रकार का election होता है। तो हम लोग ये कैसे तय करेंगे कि कौन सा देश में डेमोक्रेसी है, कौन सा देश में डेमोक्रेसी नहीं है, कहां पर democratic election हो रहा है और कहां पर टाइम पास हो रहा है, ये चीज कैसे तय करेंगे? तो ये चीज हमें समझना है कि हम कैसे तय करेंगे, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि we have discussed this question briefly in chapter one. Chapter one में थोड़ा सा आपने इसके बारे में पढ़ा था, समझा था, ठीक है। कहता है कि we discussed many examples of countries where election are held but they can't really be called democratic election. दुनिया में बहुत सारे देश हैं जहां पर election होते हैं, लेकिन उन देशों में होने वाले election को हम लोग democratic election नहीं कह सकते हैं। यह चीज आपने थोड़ा सा चैप्टर वन में पढ़ा होगा, याद होगा तो आपके लिए आसान होगा, ठीक है। कहता है कि let us recall what we learn there and start with a simple list of minimum condition of democratic election. एक मिनिमम लिस्ट बनाते हैं कि भाई कम से कम किसी देश में क्या होना चाहिए तब हम उसे हम कह सकते हैं कि भाई democratic election है। सबसे पहले यहां पर क्या आता है, सबसे पहला है कि everyone should be able to choose. This means that every everyone should have one vote and every vote should have equal value. Chapter one में हमने यह चीज पढ़ा था। क्या कहता है, सिंपल सी बात है कि भाई हर व्यक्ति को वोटिंग का अधिकार मिलना चाहिए और हर व्यक्ति का जो वोट है उसको एक वोट का अधिकार मिलेगा और हर एक व्यक्ति का वोट का वैल्यू कितना होगा, इक्वल होगा। चैप्टर वन में हमने कहां की बात की थी, दो देशों की बात की थी। पहला हमने इस्टोनिया की बात की थी ठीक है। और दूसरा देश हमने फिजी की बात की थी, यहां पर सॉरी फिजी, फिजी की बात की थी, ठीक है। इस्टोनिया देश में क्या प्रॉब्लम था? इस्टोनिया देश में जब रशिया के लोग जाते हैं ना, जैसे हम भारत के हैं, हम जाकर अमेरिका में बस गए, वहां का हमको नागरिकता मिल गया, उसी प्रकार से कोई रशिया का व्यक्ति जाकर इस्टोनिया में बस जाता है, वहां पर रहने लगता है, तो उसको वोटिंग का अधिकार, वोटिंग राइट जो है वो बहुत मुश्किल से मिलता है, बहुत उसके साथ भेदभाव होता है, स्ट्रगल होता है। तो ये यहां पर one vote one value, one person one vote one value है, लागू हो रहा है नहीं, भेदभाव हो रहा है, वोटिंग राइट मिलने में दिक्कत हो रहा है। इसी प्रकार से जब आप फिजी में देखेंगे तो फिजी में यहां पर जब वोटिंग होता है तो वोटिंग में सभी लोगों के वोट का वैल्यू बराबर नहीं होता है। कोई फिजी का रहने वाला व्यक्ति है, उसका वोट का वैल्यू जितना होगा उसका आधा होगा एक इंडियन व्यक्ति का। मतलब इंडिया का कोई व्यक्ति अगर जाकर फिजी में बस गया है तो वहां फिजी में जाने पर उसका जो वोट का वैल्यू होगा, मान लीजिए उसके वोट का वैल्यू वन है, तो फिजी का जो मूल निवासी है उसके वोट का वैल्यू कितना होगा, टू होगा। ऐसा यहां पर भेदभाव है। तो क्या यह चीज हो रहा है? इक्वल वैल्यू है, इक्वल वैल्यू नहीं है। यहां पर हर एक व्यक्ति को वोटिंग का राइट मिल रहा है, नहीं मिल रहा है। तो ये चीजें हो रही है, ये चीज ये प्रॉब्लम है, ठीक है। यही चीज बात हो रहा है कि ये कंडीशन पूरा होना चाहिए। अब साथ में हम ये भी चेक कर लेते हैं कि क्या इंडिया में ऐसा होता है one man one vote one value. जी हां होता है कि आप अगर 18 साल से ऊपर के हैं, आप किसी भी जाति धर्म भाषा कुछ भी हो आपका, किसी भी इलाके में हो, आपको क्या मिल जाएगा, वोटिंग राइट मिल जाएगा। तो ये चीज हमारे देश में लागू है, ठीक है। अगला यहां पर बात करें तो अगला क्या पॉइंट है, यहां पर कहता है कि second, there should be something to choose from. Parties and candidates should be free to contest election and choose, should offer some real choice to the voters. यहां पर देखिए जनता के सामने ऑप्शन होना चाहिए कि भाई हम यहां पर गए वोट देने, चार आदमी है इलेक्शन में, चार में से किसी को हम वोट दे सकते हैं और वहां पर वो जाकर जीत जाएगा, सरकार बना लेगा, ठीक है। अब यहां पर देखिए, अब बोलेगा ऐसा भी होता है क्या कि भाई इलेक्शन हो, जनता के सामने ऑप्शन ना हो? जी हां बिल्कुल होता है। हमने चाइना के बारे में पढ़ा है, हमने कहां के बारे में पढ़ा है? चाइना के बारे में, कि चाइना में जब इलेक्शन होता है, वहां पे इलेक्शन होते हैं, जी हां चाइना में इलेक्शन होते हैं, लेकिन चाइना में जब इलेक्शन होता है तो कोई भी व्यक्ति अपनी मर्जी से जाकर इलेक्शन में फाइट नहीं कर सकता है। उसको जाकर सबसे पहले जो चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी है उससे परमिशन लेना होता है, तभी वो जाकर इलेक्शन में फाइट कर सकता है। और यहां पर कोई भी कैंडिडेट जीत जाए, कोई भी पार्टी जीत जाए, मतलब कोई भी कैंडिडेट, कोई भी व्यक्ति चुनाव में आ जाए, सरकार किसकी बनेगी? सरकार कम्युनिस्ट पार्टी की बनेगी। समझ गए? तो यहां पर जनता के सामने ऑप्शन क्या है? भाई सरकार ने जिसको तय किया वही जाकर चुनाव लड़ेगा और वही जीतेगा और वही आकर सरकार में बैठेगा। इस प्रकार की व्यवस्था में यहां पर जनता के सामने ऑप्शन क्या है? लोग यहां पर फ्री नहीं है फाइट करने के लिए। फ्री फाइट करने का यह मतलब नहीं होता कि जस्ट चुनाव में खड़े होना।
फ्री फाइट करने का मतलब है कि हम अपनी बातें खुलकर रख सकते हैं, बोल सकते हैं कि सर चाइना की सरकार ठीक से काम नहीं कर रही है, हम इसको पलट देंगे, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। ये चीजें नहीं होती हैं। तो जनता के सामने क्या है, ऑप्शन नहीं है, ठीक है। अगला क्या, third, the choice should be offered at regular intervals, election must be held regularly after few years. यहां पर तीसरा चीज क्या है कि भाई हर कुछ टाइम इंटरवल के बाद रेगुलरली देश में election होने चाहिए, चुनाव होने चाहिए, तभी हम क्या कहेंगे, डेमोक्रेसी है। India में रेगुलरली election होते हैं, जी हाँ, हर पांच साल पे election होता है, तो हमारे देश में ये क्राइटेरिया भाई फुलफिल होता है। अब इसका दूसरा आप तरीका देख सकते हैं, दूसरा कहां पर यह चीज नहीं होता है, जैसे पाकिस्तान में अगर आप देखें तो पाकिस्तान में कई बार क्या होता है कि मिलिट्री आकर पावर में आ जाती है। इसी प्रकार से म्यांमार को देख सकते हैं, और भी कई सारे देश हैं जहां पर यह प्रॉब्लम है कि जहां पर इलेक्शंस रेगुलरली नहीं होते हैं। इसके बाद आगे है अगला कंडीशन क्या, the candidate preferred by the people should get elected. जिस व्यक्ति को जनता ने चुना है वो क्या होना चाहिए, सरकार में आना चाहिए, वो पावर में आना चाहिए। अब यहां पर इस चीज के बारे में स्पेसिफिक एग्जांपल तो वैसा नहीं है, लेकिन एक एग्जांपल है, एक एग्जांपल है वो है आपका 1971। 1971 में आपको शायद ये पता है नहीं है, लेकिन मैं समझा देता हूं, बता देता हूं कि देखिए 1971 तक जो आज का बांग्लादेश है और पाकिस्तान है, दोनों एक देश होने होते थे। पाकिस्तान नाम से दोनों देश एक साथ रहते थे, ठीक है। तो 1971 में जब election हुए थे तो बांग्लादेश के एक लीडर थे, इस रीजन के एक लीडर थे मुजीबुर रहमान, शायद नाम थोड़ा सा मैं मिस्टेक कर रहा हूं, क्लियरली मुझे याद नहीं है। तो ये लीडर जब चुनाव में जीते थे तो उनको जो आज का पाकिस्तान है उस इलाके में जो रहने वाले लीडर्स थे उन्होंने प्रधानमंत्री बनने से रोक दिया कि नहीं, तुम बांग्लादेश इलाका का बांग्ला बोलता है और तुम यहां कर प्रधानमंत्री बनेगा, ऐसा करके मना कर दिया गया। उसके बाद जाकर बांग्लादेश की लड़ाई वगैरह हुई थी और बांग्लादेश अलग देश बना था। तो ये एक उदाहरण है कि भाई जनता के चुने हुए लीडर को लीडर नहीं बनने दिया गया। और भी कई सारे उदाहरण हैं। इसके बाद अगला कंडीशन क्या है, election should be conducted in free and fair manner where people can choose as they really wish. जो election होता है वो फ्री एंड फेयर होना चाहिए, कोई भी वहां पर धांधली नहीं होनी चाहिए और आसानी से जनता जिसे चाहे उसके चुन सकती है। इसके बारे में भी आपने एग्जाम्पल देखा था। एक एग्जाम्पल आपने जिम्बाब्वे का देखा था, जहां पर कि जो लीडर थे रॉबर्ट मुगाबे, वो जब से लीडर बने तब से लीडर हैं, बहुत सारा धांधली कर रहे हैं, प्रेस को दबाते हैं, अपोजिशन लीडर को जेल में डाल देते हैं, तो ये चीज गलत हो रहा है, यह चीज नहीं होना चाहिए। इसके बाद एक और देश के बारे में हमने पढ़ा था, मेक्सिको के बारे में, वहां पर पार्टी थी पीआरआई, वो बहुत तरीके के हथकंडे अपनाती थी चुनाव जीतने के लिए और जीतती भी थी, कई सालों तक, कई दशकों तक वो सरकार में बैठी हुई थी। तो ये भी यहां पर चीज है, ये नहीं होना चाहिए। हमारे देश में ऐसा होता नहीं, होता है थोड़े स्केल पर होता है, इतने बड़े स्केल पर नहीं होता है ना कि कोई पार्टी चालीस साल से सरकार में है और कोई उसके खिलाफ बोल नहीं सकता है।
आप चाहें तो आज खड़े होकर सरकार को गाली भी दे सकते हैं, आप उसके लिए फ्री हैं, आपको कोई रोक नहीं सकता है। हाँ, गाली मत दीजिएगा, आपको जेल हो जाएगा, समझ गए। आप आ, सरकार की पॉलिसीज का विरोध कर सकते हैं, अपशब्द नहीं बोल सकते हैं, गालियां नहीं दे सकते हैं, गलत बात नहीं बोल सकते, समझ गए। यहां मेरा सेंस वही था कि भाई गाली दे सकते हैं मतलब कि आप उसका विरोध कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या है, these look might look like very simple and easy conditions, but there are many countries where these are not fulfilled. In this chapter we will apply this condition to the election held in our country to see if we can call uh, these democratic election. ये चीज कहता है कि देखो भैया, ये चीज आपको लग रहा होगा कि बहुत सिंपल सी बात है, लेकिन दुनिया में बहुत सारे देश ऐसे हैं जहां पर ये चीजें फुलफिल नहीं होती हैं और इनकी वजह से उनको हम democratic कंट्री नहीं कहते, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या कहता है कि is it good to have political competition. क्या हमारे देश में जो election होता है उसमें जो पॉलिटिकल कंपटीशन होता है, दो पार्टियां चुनाव लड़ती हैं, दो लीडर चुनाव लड़ते हैं, उनका आपस में ये कंपटीशन होना अच्छी बात है? ये चीज हमें यहां पर टेस्ट करना है। कहता है कि elections are does all about political competition. Election में क्या होता है? पॉलिटिकल कंपटीशन होता है। जो election, जब election होता है, लीडर्स आते हैं, पार्टियां आती हैं, वो बोलती हैं कि हम तुमको रोड बनवा देंगे, तुमको तुम्हारे इलाके में फैक्ट्री लगवा देंगे, बिजली दे देंगे, पानी दे देंगे, ये चीजें करती हैं। और बोलते हैं कि जो सामने वाला पार्टी है वो पार्टी है ना, वो पार्टी चोर है, वो पार्टी पैसा चुराती है, वो पार्टी जो है अच्छी नहीं है, खराब है, इस प्रकार की बातें बोली जाती हैं। हमेशा होता है election में। तो भाई उससे उसमें क्या होता है, उसमें आपको ये जो पॉलिटिक्स है ना, ये कई बार सोसाइटी को डिवाइड कर देती है, सोसाइटी में बाइफर्केशन कर देती है, सोसाइटी के अलग अलग लोग जो है वो आपस में फाइट करने की स्थिति में आ जाते हैं, इस प्रकार के प्रॉब्लम हो सकते हैं, समझ गए। कहता है कि at the constituency level it takes the form of competition among several candidates, if there is no competition election will become pointless. ये तो सिंपल सी बात है और यहां पर यही चीज कहा जा रहा है जो मैंने कहा। अब यहां पर यही चीज पूछता है, but is it good to have political competition? Clearly an electoral competition has many many demerits. जब इलेक्टोरल कंपटीशन होता है, election का कंपटीशन होता है, उसमें उसकी बहुत सारी कमियां हैं, खामियां हैं, ठीक है, वो तो हमें पता है। और उसके खामियां में क्या आ जाएगा, सबसे पहला तो बात है कि जब election होता है तो हमारे सोसाइटी में एक सेंस ऑफ डिसयूनिटी आती है, सोसाइटी में फैक्शनलिज्म होते हैं, कई सारे फैक्शन बन जाते हैं, धर्म के आधार पर भी, जाति के आधार पर भी, भाषा के आधार पर भी, हर तरीके से लोगों के ग्रुप बन जाते हैं। तो ये हमारा एक प्रकार से क्या है, डिमेरिट है, हम कह सकते हैं इलेक्टोरल कंपटीशन का। लेकिन यहां पर लेकिन यहां पर क्या ये चीज हमारे लिए फायदेमंद है, मतलब election का इलेक्टोरल कंपटीशन फायदेमंद है, ये हमें चेक करना है। कहता है कि different political parties and leader often level allegation against one another parties and candidate often use dirty tricks to win election. कई बार पार्टियां जो होती हैं, कैंडिडेट जो होते हैं, वो गलत तरीके अपनाते हैं चुनाव जीतने के लिए। एक प्रकार से जाति, धर्म, भाषा, अलग-अलग तरीके से लोगों को बांटने की कोशिश करते हैं, तरह-तरह के प्रॉब्लम्स होते हैं, ये तो हम सभी जानते हैं। Some people say that this pressure to win electoral fight does not allow sensible long-term policies to be formulated. मतलब कि लोगों का ऐसा कहना है कि इस तरीके के जब कंपटीशन होते हैं तो उससे देश को आगे बढ़ाने में दिक्कत होती है, लॉन्ग टर्म पॉलिसीज बनने में दिक्कत होती है, और साथ में बहुत सारे अच्छे लोग हैं जो देश की सेवा करना चाहते हैं, वो इस प्रकार के कंपटीशन में नहीं आना चाहते हैं, इस प्रकार के अनहेल्दी कंपटीशन में नहीं आना चाहते हैं, इसलिए वो क्या करते हैं, election से बाहर रहते हैं। ये चीज यहां पर बात है, ठीक है। अब यहां पर देखिए, ये तो डिमेरिट हमने बात कर लिया। अब ये चीज फिर इतनी डिमेरिट है तो हम election को क्यों करवाते हैं अपने देश में? तो कारण है कि देखिए, जब यहां पर हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जा रहा था तो जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाले लीडर्स थे उन सभी को भी इस प्रकार के डिमेरिट्स का आइडिया था, पता था कि भाई देखो इस प्रकार के प्रॉब्लम आने वाले हैं, इस प्रकार के प्रॉब्लम्स होते हैं जब भी election होता है, ठीक है। तो यहां पर इस चीजों को जानते, जानने के बावजूद भी हमारे देश में फ्री कंपटीशन का कंसेप्ट लाया गया कि लोग आकर फाइट कर सकते हैं, फ्रीली फाइट कर सकते हैं, पार्टियां बना सकते हैं, चुनाव लड़ सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। क्यों? क्यों इतने डिमेरिट है तो क्यों? कारण यह है कि भले ही आपको ये डिमेरिट दिख रहे हैं, लेकिन यहां पर जो ये सिस्टम है ये लंबे रन में, लॉन्ग रन में देश को आगे बढ़ाने में फायदेमंद रहता है। जैसे हमारे देश को 70-75 साल हो गए आजाद हुए, तो ठीक है, तो इतने दिनों में अगर आप देखें तो हमारे देश की स्थिति बेहतर हुई है, हमारा देश आगे बढ़ा है, डेवलपमेंट हुआ है, लोगों की स्थिति बेहतर हुई है। क्यों? क्योंकि हमारे देश में फ्री कंपटीशन था। तो अगर आप आज देखिएगा तो आज आपके देश में election की वजह से फाइट हो रहा है, धर्म के आधार पर, जाति, भाषा या फिर मोहल्ले के आधार पर बहुत तरीके से फाइट होते हैं, हो रहे हैं। लेकिन फिर भी इस चीज के बावजूद भी आज के 10 साल बाद, 20 साल बाद, 50 साल बाद आपका देश जो होगा ना, वो आज की स्थिति से ज्यादा बेहतर स्थिति में होगा। लॉन्ग रन में आपको इसका फायदा मिलता है, समझ गए। अब यहां पे एक चीज कहता है कि in an ideal world all political leader know what is good for the people and are motivated only by your desire to serve them. अगर हम एक अच्छी दुनिया के बारे में सोचें ना, तो वहां पर क्या होगा कि जितने भी पॉलिटिकल लीडर होंगे वो जनता के लिए काम करेंगे, उनको पता होगा कि जनता का भला कैसे करना है और वो एकदम दिल जान लगाकर क्या करेंगे, जनता की भलाई के लिए काम करेंगे, ठीक है। लेकिन लेकिन यहां पर जब हम पॉलिटिकल कंपटीशन की बात करें तो यहां पर हमारे रियल वर्ल्ड में क्या होता है? क्या ऐसा होता है? नहीं होता है। मतलब बहुत सारे लीडर ऐसे हैं जो कि क्या करते हैं, जनता के लिए काम करते हैं, लेकिन सभी लोग ऐसा नहीं करते हैं और ना कर सकते। कारण क्या है? कारण यहां पर समझते हैं। तो कारण यह है कि देखिए यहां पर जो पॉलिटिकल लीडर हैं, जो पॉलिटिक्स है ना, वो एक प्रकार का कैरियर है। जो व्यक्ति चुनाव लड़ने जाता है, जैसे कोई व्यक्ति जाकर मोहल्ले के पार्षद का चुनाव लड़ता है, वो सोचता है कि मैं मेयर बन जाऊं। जब वो मेयर बन जाता है सोचता है कि मैं विधायक बन जाऊं, विधायक बन जाता है तो सोचता है मैं मंत्री बन जाऊं, मंत्री बन जाता है तो सोचता है यार मैं मुख्यमंत्री बन जाता ना तो अच्छा होता, मुख्यमंत्री बन जाता है तो सोचता है यार सेंट्रल मिनिस्टर बन जाता ना तो मजा आ जाता, सेंट्रल मिनिस्टर बनने के बाद सोचता है कि यार अब थोड़ा प्रधानमंत्री बन जाते ना तो मजा आ जाता। इस प्रकार से हर व्यक्ति जो चुनाव में है, इलेक्शन में है, वो चाहता है कि क्या किया जाए, अपना पॉलिटिकल कैरियर आगे बढ़ाया जाए। आप भी बच्चे हैं, आप भी आगे जाकर पढ़ना चाहते हैं, आप भी चाहते हैं कि आगे जाकर मैं क्या कर दूं, इंजीनियर बन जाऊं, डॉक्टर बन जाऊं और बहुत पैसे कमा लूं। आप क्या चाह रहे हैं? अपना अपना कैरियर आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। उसी प्रकार से पॉलिटिक्स क्या है, एक कैरियर है। जैसे दूसरे प्रोफेशनल अपना कैरियर आगे बढ़ाना चाहते हैं, वैसे पॉलिटिशियंस भी अपना कैरियर आगे बढ़ाना चाहते हैं। वो पावर में रहना चाहते हैं या पावर प्राप्त करना चाहते हैं, अच्छे पदों पर जाना चाहते हैं। ये बात आप समझ गए। अब यहां पर कई बार होता है कि वो चाहते हैं कि वो क्या करें, जनता को सर्व करें, समझ गए। वो चाहते हैं कि मतलब हमेशा नहीं, कई बार होता है कि भाई जनता को सर्व किया जाए, जनता के लिए काम किया जाए। लेकिन यहां पर उनके साथ एक और प्रॉब्लम हो सकती है, वो ये है कि वो चाहते हैं कि जनता के लिए काम करें, लेकिन उनको पता ही नहीं है कि क्या करना है, उनको आइडिया ही नहीं है कि कैसे काम करना है, यार क्या करेंगे तो क्या नुकसान होगा, क्या करेंगे तो क्या अच्छा होगा। तो यहां पर एक प्रकार से प्रॉब्लम आ जाता है कि भाई लीडर को पहला तो आइडिया होना चाहिए कि उसको क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या से फायदा होगा, क्या से आपको नुकसान होगा, ये उसको पता रहेगा तभी वो अच्छे काम कर सकता है, समझ गए। तो यहां पर ये रियल लाइफ में प्रॉब्लम क्या हुआ? रियल लाइफ में प्रॉब्लम ये हुआ कि यहां पर जो सभी लीडर्स हैं वो अपना पॉलिटिकल कैरियर आगे बढ़ाना चाहते हैं और हो सकता है कि वो लोग जनता के लिए काम करने में इंटरेस्टेड ना हो। दूसरा प्रॉब्लम है कि उनको आइडिया ही नहीं है कि क्या करना है। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे किया जाए? इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने का यह तरीका है, पहला तरीका यह है कि सभी लीडर का नॉलेज और कैरेक्टर बढ़ाया जाए, कि मतलब सभी लीडर को ट्रेनिंग दिया जाए, एजुकेशन दिया जाए, उनको आगे बढ़ाया जाए। यह तरीका हम लोग अपना सकते हैं। क्या यह पॉसिबल है? जी नहीं, नहीं पॉसिबल है, क्योंकि कौन व्यक्ति जाकर इलेक्शन लड़ेगा, कौन व्यक्ति जाकर प्रधानमंत्री बनेगा, कौन व्यक्ति जाकर मुख्यमंत्री बनेगा, विधायक बनेगा, आपको नहीं आइडिया है, ठीक है। तो ये चीज आप नहीं कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका यह है कि हम एक ऐसा रियलिस्टिक तरीका अपनाएं, एक ऐसा सिस्टम तैयार करें जहां पर पॉलिटिकल लीडर्स को रिवार्ड मिले।
उनको इनाम मिले जब वो अच्छा काम करें, मतलब जब जनता उनसे खुश होना तो उनको अवार्ड मिले। तो ये आपका सिस्टम क्या है, इलेक्शन का सिस्टम है कि जब यहां पर जनता हर पांच साल पर क्या करती है, चुनाव में वोट करती है, तो वो क्या करती है, एक प्रकार से लीडर्स को रिवार्ड देती है। कोई व्यक्ति, मान लीजिए कि कोई व्यक्ति 2009 में इलेक्शन में जीत गया, वो पांच सालों तक रहा, उसने खूब काम किया, और जब अगली बार 2014 में इलेक्शन हुए तो वो जाकर क्या हुआ, चुनाव हार गया। क्यों? क्योंकि जनता को पांच सालों का काम पसंद नहीं आया, इस सॉरी इसलिए वो चुनाव में हार गया। ठीक है, इसके बाद 2019 में जाकर इलेक्शन हुए। जब 2019 में इलेक्शन हुए तो कोई नया व्यक्ति आ गया, इसका काम पसंद आएगा तो वो जीत जाएगा, काम पसंद नहीं आएगा तो वो हार जाएगा। इस प्रकार की बात है। मतलब हमारे देश में जो इलेक्शन होता है वो एक प्रकार का सिस्टम है, ऐसा सिस्टम जहां पर लीडर्स को उनके काम के लिए रिवार्ड मिलता है। अगर वो अच्छा काम करेंगे चुनाव जीत जाएंगे, पावर में रहेंगे और वो काम करते रहेंगे। अगर वो अच्छा काम नहीं करेंगे, जनता को उनका काम पसंद नहीं आएगा, वो चुनाव हार जाएंगे और वो बाहर हो जाएंगे, दूसरा कोई व्यक्ति इलेक्शन जीतकर आ जाएगा। ठीक है, तो यही हमारा सिस्टम क्या है, इलेक्शन का सिस्टम है, जहां पर पॉलिटिकल लीडर्स को इंसेंटिव मिलता है जब वो अच्छा काम करते हैं, जनता उनसे खुश होती है, और जब वो एक प्रकार से अच्छा काम नहीं करते हैं तो जनता नाखुश होती है और उनको क्या करती है, एक प्रकार से बाहर कर देती है। तो इस इलेक्शन के सिस्टम की वजह से कोई लीडर अगर अपना कैरियर भी आगे बढ़ाना चाहता है तो वो क्या करेगा, वो जनता के हिसाब से काम करेगा। जनता बोलेगी रोड बनाओ तो वो रोड बनाएगा, जनता बोलेगी नालियां बनाओ तो वो नालियां बनाएगा, जनता बोलेगी कुआं खोदो तो वो कुआं खोदेगा। जनता को खुश करने की कोशिश करेगा, जनता के हिसाब से काम करेगा और जनता की जैसी चाहत है वैसी सरकार चलेगी, वैसी नियम कानून बनेंगे। ठीक है, तो इसलिए ये सिस्टम अच्छा है जहां पर कि कोई लीडर अगर मन से, दिल से अगर सर जनता के लिए काम नहीं भी करना चाहता है तो उसको चुनाव जीतने के लिए भी क्या करना होगा, जनता के लिए काम करना होगा। अगर कोई व्यक्ति को आइडिया नहीं है कि क्या करना चाहिए तो वो व्यक्ति अगले चुनाव में तुरंत बाहर हो जाएगा, आउट हो जाएगा। समझ गए? तो यहां पर यही चीज कहता है कि so if a political party is motivated only by desire to be in power, even then it will be forced to serve the people. अगर कोई पार्टी चाहती है कि हम केवल सरकार में बैठे रहें तो उसको उस चीज के लिए भी क्या करना होगा, जनता के लिए काम करना होगा, तभी वो पावर में रह सकती है। This is a bit like the way market works. जिस प्रकार से बाजार काम करता है ना, उस प्रकार से ये चीजें काम करती हैं। अगर यहां पर जो शॉपकीपर है, दुकानदार, जैसे बाजार में क्या होता है, बाजार में होता है कि कोई दुकानदार है, वो चाहता है कि सिर्फ उसको अच्छा प्रॉफिट मिलता रहे, तो वो क्या करेगा, वो सस्ते सामान, सड़े हुए सामान आपको बेचने की कोशिश करेगा। लेकिन मान लीजिए कि कोई दुकान वाला आपको सड़ा सामान दे दिया तो क्या आप अगली बार उससे खरीदिएगा? नहीं खरीदिएगा। तो वो क्या करेगा? अच्छा सामान देगा ताकि आप उससे खरीदें और अगले बार भी खरीदें, उसके अगले बार भी खरीदें। इसलिए वो क्या करेगा? आपको अच्छा सामान देगा। ठीक है। उसी प्रकार से कोई लीडर है, वो अगर मान लीजिए चुनाव जीतकर आया और उसने सही से काम नहीं किया तो क्या वो अगला चुनाव जीतेगा? बिल्कुल नहीं जीतेगा, वो हार जाएगा। इसलिए वो क्या करेगा? जब भी चुनाव जीतेगा वो अच्छे से काम करेगा ताकि उसको जनता जो है वोट दे, अगली बार भी जिता दे। यही चीज कहता है कि if it does not the customer will go to other shop. Similarly political competition may cause division and some ugliness, but it finally helps to force political party and leaders to serve the people. लेकिन ये पॉलिटिकल पार्टी को एक प्रकार से मजबूर करती है कि वो जनता के लिए जाकर काम करे। अब यहां पर हमारे सामने आ जाता है topic 3.2, what is our system of election. यानी कि हमारे देश में जो election होता है उसका पूरा सिस्टम क्या है, कैसे पूरा प्रोसेस किया जाता है, ये चीज हम यहां पर समझने वाले हैं। तो यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें और NCERT को लाइन बाय लाइन पढ़ना शुरू करें तो यहां पर हमसे सबसे पहले एक सवाल पूछ रहा है। कौन सा सवाल? Can we say that Indian elections are democratic? यानी क्या हम कह सकते हैं कि जो India में इलेक्शंस होते हैं वो democratic हैं? तो भाई हमारे देश में जो election होता है वो democratic है या नहीं है, इस चीज को पता करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, अच्छे से समझ रहे हैं कि हमारे देश में election होता कैसे है, उसका पूरा प्रोसेस क्या है। ठीक है, कहता है कि to answer this question let us look at how elections are held in India. जो मैंने कहा वही बात यहां पर कहा जा रहा है। अब यहां पर कह रहा है कि लोकसभा एंड विधानसभा, जिसको कि यहां पर असेंबली भी कहा जाता है, विधानसभा election को असेंबली election भी कहा जाता है और लोकसभा election को पार्लियामेंट्री election भी कहा जाता है। ठीक है, क्यों कहा जाता है, मैंने शुरू में भी आपसे बात किया था, यहां पर भी शॉर्ट में आपको समझा देता हूं कि देखिए हमारे देश में जो सरकार है वो तीन स्तर की सरकार है। फेडरलिज्म का कंसेप्ट आप क्लास टेंथ में पढ़िएगा, वहां पर यह चीज आपको अच्छे से पढ़ाया जाएगा। पहला तो आपका सरकार है जो कि पूरे देश के लिए सरकार है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, यूनियन गवर्नमेंट कहते हैं। ठीक है, यानी कि जो हमारे देश की संसद है, पार्लियामेंट है, वहां पे जो लोग बैठते हैं उनमें जिस पार्टी की मेजोरिटी होती है वो हमारे देश के प्रधानमंत्री, मंत्री यानी सरकार चलाने का काम करते हैं। ठीक है, तो एक सरकार हो गई जो कि यूनियन गवर्नमेंट हो गई, जो कि पूरे देश की सरकार होती है, पूरे देश के कामकाज को देखती है। ठीक है, उसी प्रकार से हमारे देश में एक दूसरे स्तर की सरकार होती है जिसको हम लोग स्टेट गवर्नमेंट कहते हैं या फिर राज्य सरकार कहते हैं। हमारे देश में जितने भी राज्य हैं सभी राज्यों में एक स्टेट गवर्नमेंट होती है। स्टेट गवर्नमेंट उस राज्य के सारे कामकाज को देखती है। और इसके बाद हमारे देश में तीसरे स्तर की भी सरकार होती है जिसको कि हम लोग लोकल गवर्नमेंट कहते हैं।
लोकल गवर्नमेंट आपका शहरों में म्युनिसिपैलिटी होती है, नगर निगम होता है और गांवों में पंचायत होती है। समझ गए? तो तीन स्तर की सरकार है हमारे देश में और तीनों स्तर की सरकार के लिए हमारे देश में चुनाव होता है और रेगुलर इंटरवल पर होता है। मतलब कि हर पांच साल में यूनियन गवर्नमेंट का भी चुनाव होगा, हर पांच साल में स्टेट गवर्नमेंट का भी चुनाव होगा और हर पांच साल में लोकल गवर्नमेंट के लिए भी चुनाव होगा। ठीक है, तो यहां पर यही चीज कहता है कि यहां पर इन इंडिया जो हमारा लोकसभा और विधानसभा इलेक्शन है वो रेगुलरली होते रहता है, हर पांच साल पर, हर पांच साल पर चुनाव होते हैं। ये तो आपको पता होगा क्योंकि हर साल आप देखिएगा न्यूज में सुनिएगा, अगर आप न्यूज कभी सुनते होंगे कि भाई आज उस, उस राज्य में इलेक्शन है, अगले महीने उस राज्य में इलेक्शन है, अगले साल वहां इलेक्शन है, ये चीज होते रहता है। ठीक है, कहता है कि after five years the term of all the elected representatives come to an end, the Lok Sabha और विधानसभा स्टैंड डिसॉल्व्ड। यहां पर क्या कहता है कि हर पांच साल के बाद, मान लीजिए कि जैसे 2020 में इलेक्शन हुआ और कोई व्यक्ति वहां पर एमएलए बन गया, यानी लेजिस्लेटिव असेंबली विधानसभा का सदस्य बन गया, या कोई व्यक्ति वहां जीतकर मुख्यमंत्री बन गया किसी राज्य में, मान लीजिए उत्तर प्रदेश में, ठीक है, तो जब 2020 के बाद 2025 आएगा ना, तो वहां पर उस समय 2025 आते पांच साल पूरे होते उस एमएलए की पावर चली जाएगी, उस एमएलए का पद चला जाएगा, मुख्यमंत्री के पावर्स चले जाएंगे और पांच साल बाद क्या होगा, चुनाव होगा, जब फिर से यह तय होगा कि कौन सा व्यक्ति नया व्यक्ति मुख्यमंत्री बनेगा। अगर वो व्यक्ति फिर से चुनाव जीत गया तो वो फिर से बन जाएगा और नहीं तो वो क्या करेगा, कोई दूसरा व्यक्ति वहां पर आ जाएगा। मतलब कि पांच साल के बाद क्या हो जाता है, जो भी व्यक्ति चुनाव जीतकर आता है उसके पावर्स समाप्त हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं और फिर से चुनाव करवाए जाते हैं। ठीक है, कहता है कि elections are held in all constituencies at the same time, either on the same day और विद इन फ्यू डेज। यहां पर कहता है कि जब इलेक्शन होता है, चाहे वो पार्लियामेंट का इलेक्शन हो या फिर विधानसभा का इलेक्शन हो, असेंबली का इलेक्शन हो, वहां पर सभी सीटों के लिए इलेक्शन जो होता है वो एक साथ करवाए जाते हैं। समझ गए? जैसे लोकसभा का इलेक्शन होगा तो लोकसभा की सारी सीटों पर इलेक्शन एक साथ होंगे। अब यहां पर एक बात समझिए कि यहां पर व्यवस्था करने के लिए, मैनेजमेंट अच्छी तरीके से करने के लिए यह किया जाता है कि एक दिन ही सभी सभी जगहों पर वोटिंग नहीं करवाई जाती है। एक दिन करवाया गया, चार दिन बाद दूसरी सीट पर, चार दिन बाद तीसरी सीट पर, कई सारे जोन्स बना दिए जाते हैं, फेजेस बना दिए जाते हैं चुनाव के। चुनाव के चरण, चार चरण में चुनाव होंगे, तीन चरण में चुनाव होंगे, ये चीजें आपने सुना होगा। वो इसलिए किया जाता है ताकि मैनेजमेंट अच्छा तरीके से किया जा सके। ठीक है, अब यहां पर यही चीज कहता है कि यहां पर साथ में सभी सीटों के चुनाव होते हैं। This is called a general election. अब यहां पर यह जो election होता है इसको जनरल election कहा जाता है, समझ गए। अब ये जनरल election आपको जनरली वर्ड यूज होता है सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए, लेकिन जब जनरल election कहें तो वो दोनों के लिए यूज हो सकता है, ठीक है। कहता है कि some time election is held only for one constituency to fill the vacancy caused by death और resignation of a member. कई बार क्या होता है कि राज्य की या फिर देश की सभी सीटों के लिए चुनाव नहीं होता है। जैसे हमारे देश में पार्लियामेंट में 543 सीटें हैं जिनके लिए चुनाव होते हैं। जब हमारे देश में जनरल election होगा, पार्लियामेंट्री election होगा, तब इन सभी सीटों पर election होगा, सभी सीटों पर कैंडिडेट्स पार्टियां फाइट करेंगी। लेकिन कई बार क्या होता है, बीच में ही सत्र चल रहा है, मान लीजिए 2020 में चुनाव हुआ और 2025 तक वो सत्र चलना है, लेकिन 2023 में जाकर के कोई विधायक है या फिर कोई सांसद है उसकी मृत्यु हो जाती है, तो वो सीट तो खाली हो गया। इसी प्रकार से कोई विधायक है, सांसद है, वो रेजिग्नेशन दे देता है या फिर उसको कोर्ट से सजा हो जाता है, तो वो सीट खाली हो जाएगी। तो उस स्पेसिफिक सीट पर जब election होगा वहां के लोकल एमपी या फिर एमएलए को चुनने के लिए, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, उसे हम लोग बाई election कहते हैं कि वहां पर क्या होगा, वहां पर बाई election हो रहा है, वहां पर जनरल election नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यहां पर हम लोग क्या करने वाले हैं, यहां पर इस चैप्टर में हम लोग जनरल election के ऊपर फोकस करने वाले हैं, यानी कि जिस समय पूरे देश में या फिर राज्य के असेंबली में सभी सीटों पर एक साथ चुनाव होते हैं, उस व्यवस्था के ऊपर हम लोग यहां पर फोकस करने वाले हैं, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग टॉपिक देखें तो टॉपिक हमारे सामने क्या है, इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज। अब देखिए यहां पर हम लोग अपने देश के चुनाव की व्यवस्था को समझने की कोशिश कर रहे हैं। उसमें सबसे पहला चीज हम लोग क्या समझेंगे, इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज। अब ये वर्ड आपने अगर न्यूज देखा होगा तो सुना होगा कि भाई जब भी election का न्यूज आता है ना तो ये वर्ड बहुत ज्यादा यूज होता है, कॉन्स्टिट्यूएंसी। चुनाव मतलब हिंदी में इसका स्पेसिफिक वर्ड मुझे याद नहीं है, चुनाव क्षेत्र या कुछ होता है इस प्रकार से। तो कॉन्स्टिट्यूएंसी मतलब कि जैसे देखिए हमारा देश है, हमारे देश में मैंने कहा कि पार्लियामेंट का election होता है तो 543 सीटों पर election होता है। 543 मतलब 543 पोस्ट के लिए election एक साथ होते हैं। तो वो कैसे होता है, तो वहां पर हमारे पूरे देश को 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड कर दिया जाता है। अब इस चीज को समझने के लिए अगर आप तस्वीर देखेंगे तो आपको यह चीज समझना आसान होगा। एक सेकंड, ये तस्वीर आ रहा है यार, इतना डाउनलोड होने में टाइम लगाता है। एक सेकंड, यहां पर होगा, ये देखिए, ये तस्वीर आपके बुक में भी है। अब ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, ये तस्वीर क्या दिखा रहा है? ये तस्वीर दिखा रहा है कि हमारे पूरे कंट्री को 543 सीटों में डिवाइड कर दिया गया है। क्यों भाई? क्योंकि हमारे देश में एरिया बेस्ड रिप्रेजेंटेशन होता है, इस वजह से। मतलब, मतलब कि हमारे देश में जो ये हमारा रीजन है, लद्दाख का रीजन, इस रीजन को एक व्यक्ति पार्लियामेंट में रिप्रेजेंट करेगा, यहां की सारी बातें वो पार्लियामेंट में रखेगा। इसी प्रकार से हमारे राजस्थान के इस इलाके के को एक व्यक्ति यहां पर रिप्रेजेंट करेगा, इसी प्रकार से अरुणाचल प्रदेश के इस इलाके को एक व्यक्ति रिप्रेजेंट करेगा। उसी प्रकार से देश में आबादी के हिसाब से हमारे देश को 543 इलाकों में बांट दिया गया है, जहां से हर इलाके से एक व्यक्ति चुनाव जीतता है और वो व्यक्ति आकर संसद में अपने इलाके को रिप्रेजेंट करता है, अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट करता है। समझ गए? तो ये जो हमारे देश में जो डिवीजन किया गया है एरिया के हिसाब से, पॉपुलेशन के हिसाब से 543 इलाके जो बनाए गए हैं, वही हमारा क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूएंसी होता है। ठीक है, ये तो आपका हो गया पार्लियामेंट्री इलेक्शन के लिए। इसी प्रकार से जब स्टेट का इलेक्शन होता है तो वहां पर भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाए जाते हैं, पूरे स्टेट को कई सारे हिस्सों में, कई सारे इलाकों में बांट दिए जाते हैं और वहां पर फिर लोग चुनकर आते हैं जो कि असेंबली में बैठते हैं। अब इसी चीज को NCERT क्या कहता है, किस तरीके से एक्सप्लेन करता है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। अब यहां पर एक चीज क्या कह रहा है, कह रहा है कि you have you read about the people of Haryana electing 90 MLAs। आपने शुरू में ही कहानी पढ़ी थी कि हरियाणा के लोगों ने क्या किया, 90 एमएलए का चुनाव किया, जिसमें से 60 सीटें लोकदल ने जीत ली थी। मतलब क्या, 60 लोग लोकदल की पार्टी के जीते थे। ठीक है, कहता है कि you may have wondered how did they did that. मतलब कि आप ये सोच रहे होंगे कि भाई लोगों ने किस प्रकार वोट दिया होगा, कैसे ये काम हो रहा होगा। तो यहां पर कहता है कि did every person in Haryana vote for all the 90 MLAs? क्या हरियाणा के सभी लोगों ने कुल मिलाकर 90 एमएलए को वोट दिया था? तो नहीं, ऐसा नहीं होता है। हमारे देश में क्या होता है, हमारे देश में area based system of representation होता है। मतलब कि एक इलाके को एक व्यक्ति जाकर पार्लियामेंट में या फिर असेंबली में रिप्रेजेंट करता है। यह सिस्टम हमारे देश में फॉलो होता है। और हर इलाके में जो लोग होते हैं, जो पार्टियां होती हैं, वो जाकर चुनाव लड़ती हैं और आपस में फाइट करती हैं और उनमें से कोई एक जीतता है।
समझ गए? तो इस हिसाब से यहां पर हमारे देश में सिस्टम होता है। कहता है कि the country is divided into different areas for purpose of elections. पूरे देश को कई सारे अलग-अलग इलाकों में डिवाइड कर दिया गया है। जो कॉन्स्टिट्यूएंसी आपको मैंने दिखाया मैप में, इमेज में, वही चीज की बात यहां पर हो रही है। These areas are called electoral constituencies. इन्हीं को हम लोग कॉन्स्टिट्यूएंसी कहते हैं, जो कि मैंने आपको दिखा दिया है, ठीक है। कहता है कि the voter who live in an area elect one representative. किसी खास इलाके में रहने वाला व्यक्ति अपने इलाके के लीडर को चुनता है जो कि पार्लियामेंट में जाकर अपने इलाके की बात करेगा। अब इस चीज को यहां पर समझिए, तो ये आप यहां पर क्या देख रहे हैं, ये हरियाणा का नक्शा है। अब इस हरियाणा के नक्शे में क्या स्पेशल है, तो ये नक्शा जो है हरियाणा के असेंबली सीट्स को दिखा रहा है, जिसमें कुल मिलाकर आप कितनी सीटें देखने पा रहे हैं, 90 सीटें देखने पा रहे हैं, 90 सीटें, ठीक है। मतलब कि पूरे हरियाणा को 90 इलाकों में बांट दिया गया है और 90 इलाकों में से हर इलाके में क्या होता है, इलेक्शन होता है। जैसे ये वाला इलाका है जिसको कि 20 नंबर कहा गया है, यहां पर इलेक्शन होगा तो यहां पर हर पार्टी से या फिर इंडिपेंडेंट जो मर्जी है, जिसको मर्जी है, वो जाकर इस सीट के लिए इलेक्ट हो सकता है, मतलब फाइट कर सकता है, इलेक्शन लड़ सकता है कि भाई मैं इस इलाके को असेंबली में रिप्रेजेंट करना चाहता हूं, ये इलेक्शन होगा। अब यहां पर हर पार्टी के लोग आएंगे, कोई इंडिपेंडेंट भी आएगा और जनता जिसको वोट देगी वो ये सीट जीत जाएगा, ये इलाका जीत जाएगा। अब बोलेगा सर ये इलाका जीत रहा है तो यहां पर सीट हम लोग क्यों कह रहे हैं, सीट क्यों वर्ड यूज कर रहे हैं? सीट वर्ड यूज इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जब हम लोग असेंबली की बात करते हैं तो असेंबली में कौन बैठता है भाई, असेंबली में एमएलएज बैठते हैं और एमएलए कहां बैठते हैं, सीट पर बैठते हैं। तो भाई जिस पार्टी के जितने लोग जीतेंगे उतनी सीट उसके पास होगी। तो इसलिए सीट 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 हर जगह ये वर्ड आपको सुनने को मिलता है कि भाई असेंबली में बैठेंगे ना एमएलए, तो भाई अगर कोई पार्टी जैसे लोकदल के मान लीजिए 80 लोग बैठ गए तो लोकदल के लोग कितने सीटों पर बैठे हुए हैं, 80 सीटों पर बैठे हुए हैं। इसलिए जनरल ये वर्ड फेमस हो चुका है, यूज होता है, ठीक है। इसी प्रकार से हर इलाके में, हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में क्या होगा, यहां पर फाइट चलेगा कि भाई मैं इस इलाके को रिप्रेजेंट करना चाहता हूं, मैं इस इलाके को रिप्रेजेंट करना चाहता हूं, इस प्रकार से। और हर इलाके से जिस व्यक्ति को सबसे ज्यादा वोट मिलेगा वो चुनाव जीत जाएगा और वो कहां जाएगा, वो असेंबली में जाकर अपने इलाके को रिप्रेजेंट करेगा कि भाई मेरे इलाके में पानी की समस्या है, मेरे इलाके में रोड की समस्या है, मेरे इलाके में बिजली की समस्या है, दूर किया जाए, उसको ठीक किया जाए। और जिस पार्टी के आधे से ज्यादा एमएलए जीतेंगे वो पार्टी सरकार बना लेगी, ठीक है, या फिर जिसके पास आधे से ज्यादा सपोर्ट होंगे। अब ये जो आप नक्शा देख रहे हैं ये हरियाणा के असेंबली सीटों का नक्शा है। इसी प्रकार से आप अगर यहां पर देखें तो ये हरियाणा राज्य के पार्लियामेंट्री सीटों का नक्शा है। यहां पर कितने सीट आपको दिख रहे हैं, 10। कुल मिलाकर 10 यहां पर पार्लियामेंट्री सीटें हैं। मतलब कि पूरे हरियाणा को पार्लियामेंट के लिए 10 हिस्सों में डिवाइड किया गया है और 10 हिस्सों में से हर एक इलाके से, हर हिस्से से एक व्यक्ति जाता है पार्लियामेंट में। इस इलाके का व्यक्ति अपने इलाके को रिप्रेजेंट करेगा, यहां का अपने इलाके को, यहां का, यहां का, यहां का, हर इलाके से एक व्यक्ति अपने इलाके को पार्लियामेंट में रिप्रेजेंट करता है। तो इस प्रकार से area based system of representation हमारे देश में काम करता है, ठीक है। अब यहां पर यही चीज कहता है कि for Lok Sabha election the country is divided into 543 constituencies. Lok Sabha के election के लिए हमारे देश में कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाई गई हैं? 543। ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। The representative elected from each constituency is called member of parliament. जब हमारे देश में पार्लियामेंट्री election होते हैं, देश की संसद के लिए election होते हैं, तो हर कॉन्स्टिट्यूएंसी से जीतने वाले व्यक्ति को क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, क्योंकि वो पार्लियामेंट का मेंबर बन चुका है, अपने इलाके को पार्लियामेंट में रिप्रेजेंट कर रहा है, इसीलिए उसको एमपी या फिर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं, ठीक है। One of the features of democratic election is that every vote should have equal value. That is why our constitution requires that each constituency should have a रफली equal population living within it. अब यहां पर देखिए हमारे देश में क्या सिस्टम है भाई कि हर व्यक्ति को एक वोट मिलेगा और हर व्यक्ति के वोट की वैल्यू बराबर होगी। अब यहां पर जब पार्लियामेंट की सीटें बनाने की बात आती है, कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाने की बात आती है, तो वहां पर भी यह चीज ध्यान रखा जाता है कि कॉन्स्टिट्यूएंसीज इस प्रकार से बनाई जाएं कि यहां पर जो हमारा हर इलाका है, मतलब जो हर कॉन्स्टिट्यूएंसी है, उसमें बराबर संख्या में लोग हों। मतलब आप यहां पर आप देख रहे हैं, ये जो नक्शा देख रहे हैं, इस नक्शे में आप क्या देख रहे हैं कि भाई यहां पर कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी बड़ा है, कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी छोटा है, कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी बहुत ही छोटा है। क्यों भाई? क्योंकि यहां पर मान लीजिए, मान लीजिए कि ऐसा मान लेते हैं कि 20 लाख की आबादी पर एक सीट तैयार किया जा रहा है, तो इस इलाके में कितने लोग रहते हैं? 20 लाख। इसी प्रकार से इस इलाके में भी कितने लोग रहते हैं? 20 लाख। इस इलाके में भी कितने लोग रहते हैं? 20 लाख। ठीक है, इस प्रकार से बराबर बराबर संख्या के आधार पर यहां पर कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाई जा रही हैं। ठीक है, ये चीज फॉलो किया जाता है ताकि सभी लोग, सभी इलाकों को बराबर रिप्रेजेंटेशन मिल सके, सभी लोगों को बराबर रिप्रेजेंटेशन मिल सके पार्लियामेंट में। ठीक है, आगे कहता है कि similarly each state is divided into a specific number of assembly constituencies. मैंने हरियाणा का उदाहरण आपको दिखा दिया कि जिस प्रकार से पार्लियामेंट में 543 सीटें बनाई जाती हैं, कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाई जाती हैं, उसी प्रकार से हर राज्य को एक बहुत एक निश्चित संख्या में वहां पर असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज बना दी जाती हैं। जैसे हरियाणा में देखा हमने कितना है 90, उत्तर प्रदेश में कितना है 403, 403, झारखंड में कितना है 81 है, बिहार में 243 है मेरे ख्याल से, और राजस्थान में 200 है शायद। तो इस प्रकार से हर राज्य में जो असेंबली सीटें हैं वो एक निश्चित नंबर में बनाई जाती है। वहां से क्या आते हैं, एमएलए चुनकर आते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली चुनकर आते हैं, ठीक है। अब कहता कि each parliamentary constituency has within it several assembly constituencies. अब यहां पर देखिए एक चीज आपको थोड़ा सा समझना होगा, यह उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन जान लीजिएगा, समझ लीजिएगा तो ज्यादा बेहतर है कि देखिए हमारे देश में जो यहां पर पार्लियामेंट्री सीट बनाई जाती है और असेंबली सीट बनाई जाती है, उनमें एक रिलेशन होता है। क्या रिलेशन होता है? रिलेशन यह होता है कि जब भी पार्लियामेंट्री सीटें बनाई जाती हैं तो पार्लियामेंट्री सीटों को बनाने समय यह ध्यान रखा जाता है कि यहां पर जो हमारा असेंबली सीट है, मतलब कई सारे असेंबली सीटों को मिलाकर एक पार्लियामेंट्री सीट बनाई जाती है। अब इसका नक्शा एक सेकंड में आपको दिखा रहा हूं, तो यही मैप देख लेते हैं, इसी मैप से समझ लेते हैं, ज्यादा कुछ टफ बात है नहीं। अब यहां पर देखिए ये नक्शा आप देख रहे हैं क्या है, ये कर्नाटक का नक्शा है। कर्नाटक राज्य में मेरे ख्याल से कुल मिलाकर 27 लोकसभा की सीटें हैं, ठीक है। उसमें से एक सीट यहां पर दिखाया गया है, ये सीट कौन सा है, गुलबर्ग सीट है, ठीक है। गुलबर्ग सीट को देखिए तो यहां पर गुलबर्ग सीट है, उसको यहां पर दिखाया गया है। यह पूरा क्या है, गुलबर्ग लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी है, पार्लियामेंट्री सीट है, ठीक है। लेकिन इस पार्लियामेंट्री सीट में अगर आप देखें तो कई सारे आपको असेंबली सीटें देखने को मिल रही हैं। मतलब कि जब भी पार्लियामेंट्री सीट बनाई जाती है तो ऐसे ही रैंडमली इलाका नहीं बना दिया जाता है, बल्कि कई सारे असेंबलीज को मिलाकर एक पार्लियामेंट्री सीट तैयार की जाती है। जैसे पांच छह, वो पॉपुलेशन के आधार पर है कि भाई यहां देखो कई सारे असेंबली सीटों को मिलाकर क्या किया जाएगा, एक आपको पार्लियामेंट्री सीट बनाया जाएगा। और यह सिस्टम पूरे देश के हर पार्लियामेंट्री सीट में फॉलो होता है कि भाई यहां पर निश्चित सीटों को, असेंबली सीटों को मिलाकर पार्लियामेंट्री सीट बनाई जाएगी पॉपुलेशन को मैनेज करने के लिए, ठीक है। अब यहां पर इसके और भी कई सारे रीजन है, लेकिन यहां पर वो यहां पर जानना जरूरी नहीं, बस इस ये चीज जान लीजिए। आगे कहता है कि the same principle applies for panchayat and municipal election. जो हमने देखा कि यहां पर क्या होते हैं, हमारे देश की पार्लियामेंट में एमपी चुने जाते हैं, हमारे देश के असेंबली में एमएलए चुने जाते हैं। उसी प्रकार से जब हम लोकल गवर्नमेंट की बात करते हैं, लोकल गवर्नमेंट का इलेक्शन होता है, तो वहां पर भी ये, ये व्यवस्था की जाती है।
तो जितना भी गांव है, मतलब जितना भी आपका पंचायत होता है, जितना भी म्युनिसिपैलिटी होता है, उसमें कई सारे वार्ड बना दिए जाते हैं। जिस प्रकार से हमारे देश की संसद में क्या है, हमारे देश की संसद में एमपी हैं, हमारे देश के असेंबली में, स्टेट असेंबली में क्या है, एमएलए हैं, उसी प्रकार से हमारे देश के पंचायत में, म्युनिसिपैलिटी में क्या है, वार्ड हैं, वार्ड मेंबर हैं। ठीक है, अब ये एक प्रकार से लोकल गवर्नमेंट का कॉन्स्टिट्यूएंसी है, लोकल गवर्नमेंट का इलाका है। लोकल गवर्नमेंट को कई सारे इलाकों में बांट दिया जाता है। कहता है कि each ward elect one member of the village और द अर्बन लोकल बॉडी। यहां पर जो लोकल गवर्नमेंट चलता है ना, वहां पर भी इसी प्रकार का एरिया बेस्ड रिप्रेजेंटेशन होता है, हमारे देश के पंचायत में भी और हमारे देश के म्युनिसिपैलिटी में भी। समझ गए? इनको यहां पर यही चीज कहता है कि sometime these constituencies are counted as seat for each constituency represent one seat in the assembly. यहां पर यही चीज कहता है कि कई बार इन कॉन्स्टिट्यूएंसी को सीट शब्द से रिप्रेजेंट किया जाता है। क्यों भाई? क्योंकि हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी असेंबली में एक सीट रिप्रेजेंट करती है, मतलब कि उसका एक व्यक्ति जाकर असेंबली में बैठेगा और वहां पर अपनी बात रेज करेगा, अपनी बात कहेगा। ठीक है, अब यहां पर आगे बढ़े तो कहता कि when we say say that Lok Dal won 60 seats in Haryana, it means that candidates of Lok Dal won in 60 assembly constituencies in the state and thus Lok Sabha had 60 MLA in the state assembly. यही चीज कह रहा है कि जब हमने कहा कि भैया देखो लोकसभा, लोकदल जो है वो असेंबली में 60 सीटें जीत चुकी है, मतलब क्या? मतलब कि 60 इलाकों से, 60 इलाकों से उसके रिप्रेजेंटेटिव जीत चुके हैं और यहां पर लोकदल के पास कितने एमएलए हो गए? 60 एमएलए हो गए, 60 एमएलए हो गए। ये चीज यहां पर कहने का मतलब था। अब यहां पर ये पहला कंसेप्ट आप समझ गए। पहला कंसेप्ट क्या है? इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज, कि भाई हमारे देश में इलेक्शन कराने के लिए कौन सा कंसेप्ट यूज होता है? Area based system of representation, यानी हर इलाके को एक व्यक्ति पार्लियामेंट में या फिर असेंबली में या फिर म्युनिसिपैलिटी में रिप्रेजेंट करता है, अपनी बात रखता है। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारे देश में एक और सिस्टम है। अब ये, ये सिस्टम थोड़ा सा समझते हैं। अब यहां पर सिस्टम है हमारा रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज का। अब ये क्या कंसेप्ट है ये पढ़ते हैं। कहता है कि our constitution entitles every citizen to elect her his representative and to be elected as a representative. अब यहां पर कहता है कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो हर सिटीजन को अधिकार देता है कि वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुने और साथ में उसको यह भी अधिकार है कि वो रिप्रेजेंटेटिव के रूप में चुना जाए। मतलब कि मैं जो हूं, मुझे इस कॉन्स्टिट्यूशन राइट देता है कि मैं जाकर वोट दे सकता हूं, कोई वो राइट मुझसे नहीं छीन सकता है। और साथ में मुझे यह भी राइट है कि मैं अपने इलाके को पार्लियामेंट में या फिर असेंबली में या फिर म्युनिसिपैलिटी में रिप्रेजेंट कर सकता हूं, उससे भी मुझे कोई नहीं रोक सकता है। ठीक है, कहता है कि the constitution makers however were worried that in an open electoral competitions certain weaker section may not stand a good chance to get elected to the Lok Sabha and the state legislative assemblies. अब यहां पर एक चीज कह रहा है कि देखिए हमारे देश के जो संविधान निर्माता थे, जो लोग संविधान बना रहे थे, कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे थे, उनके सामने एक प्रॉब्लम था, एक चुनौती था कि भाई हमारे देश में कुछ ग्रुप्स ऐसे हैं जिनको सदियों से बहुत प्रकार की प्रताड़नाएं झेलनी पड़ी हैं, तकलीफें झेलनी पड़ी हैं और उनका रिप्रेजेंटेशन उतना ज्यादा नहीं है, मतलब उनके हाथों में उतना ज्यादा पावर नहीं है। तो हमारे देश में अगर इक्वालिटी लाना है, हमारे देश में सोसाइटी के हर हिस्से को रिप्रेजेंटेशन देना है, पावर देना है, तो उस सोसाइटी के हिस्से से भी लोग आने चाहिए पावर में। ये चीज इंश्योर करने के लिए कि सोसाइटी के हर हिस्से को रिप्रेजेंटेशन मिले, पावर में हिस्सा मिले, इसलिए यहां पर एक सिस्टम लाया गया। और ये सिस्टम क्या लाया गया? रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज का, कि भाई सोसाइटी का कोई भी ऐसा तबका ना हो जो कि पावर से दूर रहे। हर व्यक्ति को, हर हिस्से को, सोसाइटी के हर हिस्से को क्या मिलना चाहिए? पावर में रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए। ठीक है, अब यहां पर कहता है कि they may not have required resources, education and contacts to contest and win election against, against others. अब यहां पर इसके लिए रीजन एक और चीज का आ गया कि देखिए भाई, जो वीकर सेक्शन से सोसाइटी के, जिनको कि हम लोग एसटी कहते हैं, दलित कहते हैं, एससी कहते हैं, ये सारे जो सेक्शन हैं इनके पास एक प्रकार से न तो उतना ज्यादा एजुकेशन है, न उनके पास रिसोर्सेज हैं, पावर हैं, उनको एक प्रकार से चीजों के बारे में उतना ज्यादा आइडिया भी नहीं है, क्योंकि वो एजुकेशन से और चीजों से, पावर से बहुत सैकड़ों हजारों सालों से दूर रहे हैं। तो उनको आगे बढ़ाने के लिए, उनको पावर में रिप्रेजेंटेशन देने के लिए यहां पर क्या किया गया, यहां पर रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसी का कंसेप्ट लाया गया। ठीक है, अब कहता है कि if that happens our parliament and assembly would be deprived of the voices of significant section of population. मतलब वही चीज कहता है कि देखिए अगर वो लोग नहीं आते हैं, अगर वो लोग को ओपन कंपटीशन में छोड़ दिया जाता है कि भाई जाओ जो चुनाव लड़ना है लड़ो और लड़ो और जो जीतेगा वो पार्लियामेंट में बैठेगा, तो यहां पर जो सोसाइटी के स्ट्रांग सेक्शंस हैं, जो ग्रुप्स स्ट्रांग हैं, वो हमेशा पावर में रहेंगे और ये जो वीकर सेक्शन है सोसाइटी के, ये कभी भी पावर में नहीं आने पाएंगे। ये प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए यहां पर ये इंश्योर, इंश्योर किया गया कि हर व्यक्ति को रिप्रेजेंटेशन मिले, सोसाइटी के हर हिस्से को रिप्रेजेंटेशन मिले। इसके लिए क्या लाया गया, रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसी का कंसेप्ट लाया गया। यही चीज यहां पर कहता है कि so the makers of our constitution thought of a special system of reserved constituencies for the weaker section.
Some constituencies are reserved for people people who belong to the scheduled caste and scheduled tribes. हमारे देश में जितने भी असेंबली या फिर लोकसभा की सीटें हैं उनमें से कुछ सीटें ऐसी हैं जो कि शेड्यूल्ड कास्ट या फिर शेड्यूल्ड ट्राइब के लोगों के लिए रिजर्व कर दी गई है। मतलब यहां पर यह है कि रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी का मतलब यह होता है कि वो सीट जो है वहां से कोई शेड्यूल्ड कास्ट से बिलोंग करने वाला व्यक्ति ही चुनाव लड़ेगा, या फिर अगर वो सीट शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए रिजर्व्ड है तो उस सीट से केवल शेड्यूल्ड ट्राइब से बिलोंग करने वाला व्यक्ति ही चुनाव लड़ेगा। ये चीज यहां पर क्या किया जाता है, यहां पर यह चीज लागू किया जाता है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे कहता है कि similarly only those belonging to the scheduled tribe can contest an election from a constituency reserved for ST. वही बात है जो मैंने कहा। Currently in the Lok Sabha 84 seats are reserved for scheduled caste. 84 seat किसके लिए रिजर्व्ड हैं? शेड्यूल्ड कास्ट के लिए। एंड 47 सीटें रिजर्व्ड हैं किसके लिए? शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए, ठीक है। और ये 2019 का डाटा है, आगे हो सकता है कि चेंज भी हो सकता है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या कहता है कि this number is in proportion to their share in the total population. मतलब कि देश में आबादी के हिसाब से जितने एससी हैं यानी शेड्यूल्ड कास्ट के लोग हैं और जितने एसटी हैं शेड्यूल्ड ट्राइब के लोग हैं, उतने परसेंट सीटें ही यहां पर रिजर्व की गई हैं, उससे ज्यादा नहीं की गई हैं। इसलिए यहां पर कहता है कि thus the reserved seat for SC and ST do not take away the legitimate share of any other social group. इसलिए ये जो यहां पर रिजर्व सीटें हैं वो किसी और का अधिकार नहीं छीन रही हैं, क्योंकि जितना उनका पॉपुलेशन है उस हिसाब से ही सीटें रिजर्व की गई, ठीक है। अब यहां पर आगे कहता है कि this system of reservation was extended later to other weaker section at the district and local level. आगे चलकर जो ये सिस्टम है रिप्रेजेंट, रिजर्वेशन का, इसको डिस्ट्रिक्ट और लोकल लेवल पर भी लागू कर दिया गया, ठीक है। In many states seat in rural and urban government, यानी कि जो हमारा पंचायत होता है, म्युनिसिपैलिटी होता है, वहां पर भी सीटें रिजर्व्ड होती हैं। वहां पर ये सीटें ओबीसी के लिए भी रिजर्व्ड होती हैं, अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए भी रिजर्व्ड होती हैं। तो यहां पर ये जो सीट है कितना रिप्रेजेंटेशन होगा ये अलग-अलग है। जैसे झारखंड की बात करें तो झारखंड में एसटी पॉपुलेशन ज्यादा है, इसलिए यहां पर जो रिजर्वेशन है एसटी पॉपुलेशन के लिए वो काफी ज्यादा है, ओबीसी के लिए बहुत कम है। इसी प्रकार से आप बिहार की बात करें तो बिहार में एसटी पॉपुलेशन काफी कम है और एससी पॉपुलेशन काफी ज्यादा है, ओबीसी पॉपुलेशन काफी ज्यादा है। तो बिहार में जो रिजर्वेशन है उसका क्राइटेरिया अलग है। उसी प्रकार से यूपी की बात करें तो वहां पर दूसरा कंडीशन है, पंजाब का दूसरा कंडीशन है, हर राज्य का अलग-अलग कंडीशन है, उस हिसाब से लोकल बॉडीज में सीटें रिजर्व की जाती हैं, ठीक है। अब साथ में हमारे देश में जो लोकल बॉडीज हैं वहां पर एक और कंसेप्ट लाया गया है, वो है कि हमारे देश में जितने भी सीटें हैं, जितने भी लोकल बॉडीज हैं, समझ गए? लोकल बॉडीज हैं जैसे पंचायत, म्युनिसिपैलिटी हैं, वहां पर जितनी भी सीटें हैं, जितनी भी सीटों पर इलेक्शन होगा उनमें से वन थर्ड सीटें महिलाओं के लिए रिजर्व्ड हैं, वुमेन के लिए रिजर्व्ड हैं, ठीक है, लोकल बॉडीज में। अब एक चीज और बता दूं कि अभी हमारे पार्लियामेंट से एक बिल पास हो चुका है जिसकी वजह से हमारे देश के पार्लियामेंट में और असेंबली में भी 33% सीटें अब महिलाओं के लिए रिजर्व होंगी। यह चीज भी हमारे देश में लागू कर दिया गया है। अभी तुरंत लागू नहीं होगा, अभी कुछ सालों के बाद जब हमारे देश में डिलिमिटेशन होगा तब उसको लागू किया जाएगा। अब ये डिलिमिटेशन क्या होता है, मतलब सिंपल सी बात समझिए कि हमारे देश में जो आ, हमारे देश का जो election commission है वो पॉपुलेशन के हिसाब से सीटों की संख्या कम ज्यादा करता है या फिर एरिया को चेंज करता है कि, कि भाई किस इलाके में पॉपुलेशन ज्यादा है कम है, ये चीजें करता है। तो उसकी जांच करने के बाद जब भी जांच होगा, जब भी उसका सर्वे हो जाएगा, उसके बाद ये चीज लागू कर दिया जाएगा। ये आपको मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूं, करंट अफेयर्स टाइप का आप समझ लीजिए, ठीक है। अब यहां पर आगे हमारे सामने क्या है टॉपिक, ये टॉपिक है वोटर्स लिस्ट। वोटर्स लिस्ट सबसे पहले हमने क्या देखा, सबसे पहले हमने देखा कि हमारे देश में कॉन्स्टिट्यूएंसीज होती हैं, मतलब देश को, स्टेट को कई सारे इलाकों में बांट दिया जाता है। फिर हमारे देश में जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं उनमें से कुछ सीटों को, कुछ इलाकों को रिजर्व कर दिया जाता है। अब हम यहां पर क्या देख रहे हैं, वोटर्स लिस्ट पढ़ रहे हैं। अब ये क्या चीज है भाई, देखो हम अब देख रहे हैं कि भाई हमारे देश में वोट कौन डाल सकता है। हमने देख लिया कि चुनाव कैसे होता है, कितने, किस प्रकार से एरिया बेस्ड रिप्रेजेंटेशन होता है। कुछ लोग हैं उनके लिए स्पेशल व्यवस्था की गई है रिजर्वेशन की, वो भी समझ गए। अब यहां पर कौन लोग वोट दे सकते हैं, कौन लोग वोट नहीं दे सकते हैं, इसका चुनाव कैसे होता है, ये कैसे तय होता है, ये समझते हैं। कहता है कि one once the constituencies are decided the next step to is to decide who can and who can not vote. कौन वोट दे सकता है, कौन नहीं दे सकता है, ये अब हमें तय करना है। कहता है कि this decision can not be left to anyone till the last day. ये ऐसा नहीं हम छोड़ सकते हैं कि भाई जिस दिन चुनाव होगा ना उस दिन हम देखेंगे कि कौन आदमी वोट देगा, कौन आदमी वोट नहीं देगा। ये चीज उस दिन के लिए नहीं छोड़ा जाता है, बल्कि चुनाव होने से कई साल पहले ही यह व्यवस्था कर ली जाती है। मतलब कहें कि रेगुलरली जो ये वोटर्स लिस्ट है, यानी कौन व्यक्ति वोट देगा कौन व्यक्ति वोट नहीं देगा, ये डिसाइड हो जाता है। समझ गए? कहता है कि in a democratic election the list of those who are eligible to vote is prepared much before the election and given to everyone. अब यहां पर क्या है, वोटर्स लिस्ट का मतलब क्या, मतलब कि किसी खास इलाके में, किसी मोहल्ले में कौन सा व्यक्ति एलिजिबल है वोट देने के लिए, इसका जो लिस्ट तैयार होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, वोटर्स लिस्ट कहते हैं। चुनाव से कई साल पहले ही ये लिस्ट तैयार हो जाता है और सभी लोगों को दे दिया जाता है कि आपके इलाके से कौन-कौन लोग हैं जो कि वोट डालने वाले हैं, कौन लोग वोट नहीं डालने वाले हैं, ये आप देख लीजिए। और इसी में किसी को अगर गड़बड़ लगे तो वो सुधार करवा सकता है, चेंज करवा सकता है। ठीक, कहता है कि this list is officially called the electoral roll. अब ये जो वोटर्स लिस्ट है ना, इसके लिए ऑफिशियल नाम क्या है, इलेक्टोरल रोल इसका नाम है। और कॉमनली इसको क्या कहा जाता है, वोटर्स लिस्ट कहा जाता है। कॉमनली क्या कहते हैं, वोटर्स लिस्ट कहते हैं। ठीक है, अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या कहता है, कहता है कि this is an important step for it is link, for it is linked to the first condition of democratic election, everyone should get an equal opportunity to choose representative. अब ये वोटर लिस्ट तैयार करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है भाई? क्योंकि हमारे डेमोक्रेसी का एक बेसिक रूल क्या है, डेमोक्रेसी का बेसिक रूल है कि हर व्यक्ति को क्या मिलना चाहिए, वोटिंग का राइट मिलना चाहिए। मतलब कि हर व्यक्ति को अपने लीडर चुनने का राइट होना चाहिए और उसके लिए वोटर्स लिस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कहता है कि earlier we read about the principle of universal adult franchise. पिछले चैप्टर में हम या उससे पिछले चैप्टर में हम पढ़ चुके हैं यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के बारे में। ये क्या होता है, सिंपल सी बात कि भाई कोई भी व्यक्ति एक निश्चित एज के बाद, जैसे कि हमारे देश में 18 साल की उम्र के बाद, वो उसको वोटिंग का अधिकार मिलेगा। उसके लिए उसके ऊपर कोई कंडीशन नहीं है कि वो कितना पढ़ा लिखा है, वो किस इलाके में रहता है, कौन सा धर्म का है, कौन सा जाति का है, कौन सा भाषा बोलता है। बिना कुछ पूछे हम क्या करेंगे, उसको वोटिंग अधिकार देंगे। तो यही क्या है, हमारा यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज है। कहता है कि in practice it means that everyone should be have one vote and each vote should have equal value. वही चीज है कि भाई हर व्यक्ति का एक वोट, हर वोट का वैल्यू बराबर होना चाहिए। No one should be denied the right to vote without a good reason. किसी को भी हम लोग वोट का अधिकार देने से मना नहीं करेंगे। हाँ, कुछ स्पेसिफिक रीजन है तो हम मना कर सकते हैं, जैसे कोई बहुत बड़ा क्रिमिनल है, गैंगस्टर है या आतंकवादी है तो उसको तो भाई मना कर सकते हैं। उस प्रकार के रीजन के बिना हम लोग किसी को मना नहीं करेंगे, हर व्यक्ति को वोटिंग का अधिकार मिलेगा। कहता है कि different citizens differ from one another in many ways. अलग अलग सिटीजन अलग अलग प्रकार के होते हैं, लोग अलग अलग प्रकार के होते हैं। कुछ लोग अमीर हैं, कुछ लोग गरीब हैं, कुछ लोग पढ़े लिखे हैं, कुछ लोग उतने पढ़े लिखे नहीं हैं, कुछ लोग बहुत ही अच्छे हैं, दिल के साफ हैं, और कुछ लोग बहुत ही कमीने होते हैं, बदमाश होते हैं। लेकिन लेकिन बात यहां पर क्या है कि बात यह है कि सभी लोग क्या हैं, ह्यूमन बीइंग्स हैं और उनकी अपनी जरूरतें हैं, अपने व्यूज हैं। अब कोई आदमी अमीर है और गरीब है, इसके आधार पर तो किसी को वोट देने से मना नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हर व्यक्ति की अपनी ख्वाहिश होती है, अपनी चाहत होती है और वो अपनी जरूरतों के हिसाब से वोट दे सकता है। ठीक है, यही चीज यहां पर बात है।
अब यहां पर आगे कहता है कि in our country all the citizens aged 18 years and above can vote in an election. हमारे देश में जितने भी नागरिक हैं जिनकी उम्र 18 साल से ऊपर है वो वोट दे सकते हैं और वोट में जाकर अपना अधिकार यूज कर सकते हैं, ठीक है, चुनाव में जाकर अपना अधिकार यूज कर सकते हैं। कहता है कि every citizen has the right to vote regardless of his और हर कास्ट, रिलीजन और जेंडर। वही बात है जो मैंने कहा कि भाई देखो हर व्यक्ति को वोट का अधिकार है, वो जाकर अपना वोट यूज कर सकता है, वो किसी भी जा, जात का हो, धर्म का हो, भाषा का हो, किसी इलाके का हो, कुछ भी हो, कोई मतलब नहीं है। हाँ, यहां पर एक चीज कहा गया कि कुछ जो बड़े-बड़े क्रिमिनल होते हैं उनको एक प्रकार से वोट का अधिकार देने से रोका जा सकता है। यह चीज तो आपको मैंने पहले ही बता दी। अब यहां पर आगे देखें तो आगे क्या कहता है कि देखो, It is the responsibility of the government to get the names of all the eligible voters put on the voters list. ये सरकार की जिम्मेदारी है कि हर व्यक्ति का नाम कहां आ जाए, वोटर लिस्ट के ऊपर आ जाए। जो भी एलिजिबल है वोट देने के लिए उसका नाम कहां आ जाए, वोटर्स लिस्ट के ऊपर आ जाए। आगे कहता है कि as new persons attain voting age, names are added to the voter list. Name और those who move out और of a place और those who are dead are deleted. देखिए हर इलाके में कुछ लोग होते हैं जो धीरे धीरे 18 साल से ऊपर आ जाते हैं, तो उनका नाम क्या कर दिया जाता है, वोटर लिस्ट में ऐड कर दिया जाता है। कुछ लोग होते हैं जो कि एक इलाके को छोड़कर दूसरे इलाके में चले जाते हैं। जैसे मान लीजिए मैं इस मोहल्ले में रह रहा था, अगले साल क्या हुआ, मैं दूसरे मोहल्ले में चला गया या दूसरे शहर चला गया, तो मेरा नाम यहां इस मोहल्ले के वोटर लिस्ट से काट दिया जाएगा और नए वाले मोहल्ले में जहां मैं जाकर रहने लगा वहां पर वोटर लिस्ट में ऐड कर दिया जाएगा। ठीक है, सिंपल सी बात है। और जो लोग मर जाते हैं उनका नाम भी यहां पर क्या कर दिया जाता है, डिलीट कर दिया जाता है। आगे कहता है a complete revision of the list take place every five year. हर पांच साल पर कंप्लीट रिवीजन होता है पूरे लिस्ट का। जो लोगों का नाम ऐड करना है ऐड किया जाता है, जिनका नाम रिमूव करना है रिमूव कर दिया जाता है। कहता है कि this is done to ensure that it remains up to date, मतलब कि अपडेट रखने के लिए यह काम किया जाता है। ठीक है, कहता है कि in the last few years a new system of election photo identity card EPIC has been introduced. यहां पर पिछले कुछ सालों में यहां पर फोटो आइडेंटिटी कार्ड का यूज काफी बढ़ गया है। मतलब कि यहां पर जो वोटर कार्ड होता है, वोटर कार्ड बहुत चलने लगा है कि लोगों का जब वोटर लिस्ट में नाम आता है ना तो उनको एक आइडेंटिटी कार्ड दिया जाता है, समझ गए, जिस जिससे वो एज अ वोटर आइडेंटिफाई कर सकते हैं, समझ गए। अब ये जो चीज है ये एक प्रकार से इसलिए की गई है कि जब कोई व्यक्ति वोट देने जाए तो वो उसकी आइडेंटिफाई हो सके कि वही व्यक्ति है, कि भाई हाँ तुम ही हो, तुम ही आए हो वोट देने और यहां पर तुम वोट दे सकते हो, समझ गए। ये चीज हर व्यक्ति को देने की कोशिश की जा रही है और सरकार लगभग दे भी चुकी है। लेकिन यहां पर ये जो वोटर आइडेंटिटी कार्ड है ये अभी तक कंपलसरी नहीं किया गया है। ऐसा नहीं है कि आपके पास वोटर आईडी कार्ड होगा तभी आप वोट दे, दे सकते हैं, नहीं होगा तो आप नहीं दे सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। हर व्यक्ति को यह अधिकार दिया गया है कि भाई अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई दूसरा आइडेंटिटी प्रूफ दे सकते हैं, जैसे कि पैन कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, राशन कार्ड हो गया, ये सारी चीजें। तो इस प्रकार से वोटर लिस्ट का काम चलता है। अब यहां पर हमने क्या समझ लिया, हमने समझ लिया कि भाई हमारे देश में क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंसीज है, वो उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में कुछ सीटें सीटें रिजर्व्ड हैं, ठीक है। इसके बाद हमारे देश में वोटर लिस्ट है कि कौन वोट दे सकता है। अब हम आगे एक प्रोसेस समझते हैं हमारे देश में इलेक्शन का, वो है नॉमिनेशन ऑफ कैंडिडेट्स। यानी जब अब इलेक्शन की बात आ चुकी है, इलेक्शन कॉल हो चुका है, election commission ने क्या कहा कि भाई अब चुनाव होगा। हमारे देश में इलेक्शन कराने का काम कौन करता है, election commission करवाता है, ठीक है। तो election commission ने क्या कहा कि भाई चुनाव होगा, तो अब जो भी व्यक्ति चुनाव लड़ना चाहता है, चाहे वो किसी पार्टी से चुनाव लड़े या खुद अपनी मर्जी से अकेले जाकर चुनाव लड़े, तो वो जाकर क्या कर सकता है, चुनाव के लिए अप्लाई कर सकता है कि भाई मैं इलेक्शन लड़ना चाहता हूं। तो ये जो अप्लाई करने का प्रोसेस है ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, नॉमिनेशन ऑफ कैंडिडेट। मतलब कि मैं क्या करूंगा, अगर चुनाव लड़ना चाहता हूं तो मैं नॉमिनेट खुद को करूंगा, नॉमिनेशन फाइल करूंगा, ठीक है। तो आइए इसको पढ़ते हैं। कहता है कि we noted above that in a democratic election people should have a real choice. लोगों के पास रियल चॉइस होना चाहिए democratic election में, अच्छी बात है भाई। कहता है कि this happens only when there are almost no restriction on anyone to contest an election. Real choice तभी हम लोगों को दे सकते हैं जब हम किसी भी प्रकार से किसी भी व्यक्ति के ऊपर कोई बंदिश ना लगाएं कि भाई तुम चुनाव लड़ सकते हो, तुम चुनाव नहीं लड़ सकते हो। फ्री कंपटीशन है, जिसको चुनाव लड़ना है लड़ो, जिसको जीतना है जीतो। इस प्रकार का कंपटीशन फॉलो होगा तभी हम कह सकते हैं कि जनता के पास क्या है, फ्री चॉइस है कि अपने मन का, अपने पसंद का लीडर वो चुन सकते हैं। और यही सिस्टम हमारे देश में लागू है। हमारे देश में फ्री कंपटीशन का सिस्टम है। आप चाहिए जाइए, नॉमिनेशन फाइल कीजिए, जाइए चुनाव लड़िए, कोई आपको नहीं रोकेगा। हाँ, आपको वोट कितना आएगा उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है। आप अपनी मर्जी से अपने पैसे खर्च करके जाकर के चुनाव लड़ सकते हैं, आपको कोई रोकने वाला नहीं है। बस एक कंडीशन है कि आपके ऊपर क्रिमिनल केस नहीं होना चाहिए और आपको सजा नहीं होनी चाहिए। ये कंडीशन है कि शायद दो साल का सजा जिसको हो जाता है वो चुनाव नहीं लड़, लड़, लड़ सकता है, ठीक है। अब यहां पर देखिए आगे क्या कहता है, कहता है कि anyone who can be a voter can also be become a candidate in election. जो व्यक्ति वोटर बन सकता है वो जाकर इलेक्शन में फाइट कर सकता है, जाकर वो असेंबली सीट या फिर पार्लियामेंट्री सीट लड़ सकता है और चाहे तो जीत भी सकता है। समझ गए? कहता है कि the only difference is that in order to be a candidate the minimum age is 25 years while it is only 18 years for being a voter. एक वोटर बनने के लिए 18 साल की उम्र होना जरूरी है, लेकिन एक इलेक्शन में कैंडिडेट बनने के लिए 25 साल की उम्र होना बहुत ही जरूरी है। समझ गए? ये सिर्फ फर्क है हमारे कैंडिडेट बनने में और वोटर बनने में। समझ गए कि आपको जो क्राइटेरिया है वोटर के लिए वो 18 साल है और कैंडिडेट के लिए कितना है, 25 साल है। ठीक है, कहते हैं कि there are some other restriction on criminals. तो क्रिमिनल्स के ऊपर रेस्ट्रिक्शन मैंने आपको बता दिया कि दो साल का अगर सजा हो चुका है तो वो क्रिमिनल जो है वो चुनाव नहीं लड़ सकता। समझ गए? But these apply in very extreme cases, बहुत एक्सट्रीम केसेस में अप्लाई होते हैं। वही जिसको सजा हो चुका है, किस, किसी के ऊपर अगर केस चल रहा है तो वो नहीं होगा, अगर सजा हो चुका है तभी होगा। कहते हैं आगे political parties nominate their candidate who get the party symbol and support. Political parties जो होते हैं वो अपना अपना एक कैंडिडेट उतारते हैं कि वो जो कैंडिडेट है उस पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़ेगा। जैसे बीजेपी का कोई कैंडिडेट है तो बीजेपी के सिंबल कमल पर चुनाव लड़ेगा, उसका जो सिंबल होगा इलेक्शन में वो कमल होगा। इसी प्रकार से कांग्रेस पार्टी का जब कोई कैंडिडेट होगा तो वो जब चुनाव लड़ेगा तो उसको सिंबल क्या मिलेगा, कांग्रेस का सिंबल मिलेगा हाथ। इसी प्रकार से जब बीएसपी का कोई कैंडिडेट चुनाव लड़ेगा तो उसको बीएसपी का सिंबल दिया जाएगा हाथी। समझ गए? ये चीजें होती हैं। Parties nomination is often called party ticket. Party का जो नॉमिनेशन होता है, जो लोग पार्टी से फाइट करते हैं चुनाव, उसको क्या कहा जाता है, कई बार पार्टी का टिकट भी कहा जाता है कि भाई देखो वो आदमी जो है ना वो उसको बीएसपी का टिकट मिल गया, बीजेपी का टिकट मिल गया, कांग्रेस का टिकट मिल गया। मतलब क्या? मतलब कि वो बीएसपी के कैंडिडेट के रूप में फाइट कर रहा है, वो बीजेपी के कैंडिडेट के रूप में फाइट कर रहा है, कांग्रेस के कैंडिडेट के रूप में फाइट कर रहा है। समझ गए? अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या कहता है, आगे कहता है कि every person who wishes to contest and election has to fill a nomination form and give some money and as security deposit. जब आप चुनाव लड़ना चाहते हैं तो आपको क्या करना होता है, नॉमिनेशन फॉर्म फाइल करना होता है और वहां पर कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट करने होते हैं। समझ गए कि जैसे मेरे ख्याल से पच्चीस हजार है यहां पर, पच्चीस हजार, जैसे असेंबली में आप फाइट कीजिएगा तो मेरे इलाके में शायद पच्चीस हजार है कि पच्चीस हजार रुपए आपको जमा करने हैं सिक्योरिटी डिपॉजिट के लिए। और अगर आपको एक निश्चित वोट से कम वोट मिलता है, मान लीजिए कि सौ में से आपको दस वोट भी नहीं मिला, तो आपको यह पैसा वापस नहीं किया जाएगा, सरकार इसको रख लेगी। समझ गए? आपको अगर दस वोट से ज्यादा मिल गया, सौ में से दस से ज्यादा वोट मिल गया, तो यह पैसा आपको वापस कर दिया जाएगा। समझ गए? अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या है, आगे यहां पर कहता है कि recently a new system of declaration has been introduced on direction from the Supreme Court. Supreme Court के डायरेक्शन पर एक नया सिस्टम, डिक्लेरेशन का सिस्टम लाया गया है, जिसमें कि कोई भी कैंडिडेट अगर चुनाव लड़ने जा रहा है तो उसको अपने बारे में कुछ जानकारियां डिक्लेयर करनी होंगी। क्या क्या चीजें डिक्लेयर करनी होंगी? सबसे पहला बात कि भाई उसके खिलाफ कितने क्रिमिनल केसेस पेंडिंग है, सीरियस क्रिमिनल केसेस पेंडिंग है। इसके बाद उसकी, उसका कितना एसेट है, मतलब उसकी कितनी प्रॉपर्टी है, उसके पास कितना पैसा है, ये उसको डिक्लेयर करना होगा। और साथ में उसके ऊपर कितनी लायबिलिटीज है, मतलब कितना कर्जा है, ये भी उसको डिक्लेयर करना होगा। और सिर्फ अपना डिक्लेयर नहीं करना होगा, अपने परिवार की प्रॉपर्टी भी डिक्लेयर करनी होगी। साथ में उसका कितना एजुकेशनल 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 क्वालिफिकेशन है, ये भी डिक्लेयर करना होगा। और यहां पर ये जो इंफॉर्मेशन है ये जनता को प्रोवाइड किया जाएगा, ये ओपनली सभी लोगों को बताया जाएगा और इससे जनता एक प्रकार से आइडिया लगा सकती है कि किस कैंडिडेट को वोट देना है और किस कैंडिडेट को वोट नहीं देना है। ठीक है, अब ये यहां पर ये जो चीज है ना, ये आपको नॉलेज, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि भाई देखो यहां पर जब हम लोग इलेक्शन की बात कर रहे हैं ना, तो यहां पर एक क्राइटेरिया नहीं आया है, वो है एजुकेशन का। कि भाई हमने ये नहीं कहा कि कोई आदमी अगर दसवीं पास है तभी इलेक्शन लड़ेगा, कोई आदमी बीएससी पास है तभी इलेक्शन लड़ेगा, ऐसी बात नहीं है। आप अगर बिल्कुल अनपढ़ हैं, कुछ नहीं जानते हैं, फिर भी आप जाकर इलेक्शन में फाइट कर सकते हैं। अब यहां पर कुछ लोग सोच रहे होंगे कि यार ये तो गलत सिस्टम है, ऐसे तो बहुत अनपढ़ लोग आकर बैठ जाएंगे। तो भाई देखो, अगर आप एक तरीके से सोचिए तो आपको लग सकता है कि ये गलत सिस्टम है, नहीं, ये बहुत ही सही सिस्टम है। क्यों सही सिस्टम है? ये चीज आप इसको अच्छी तरीके से पढ़िएगा तो थोड़ा सा आपको समझ में आएगा। शॉर्ट में मैं समझाऊं कि यहां पर क्या कह रहा है। यहां पर कह रहा है कि देखिए, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हर जॉब के लिए जरूरी नहीं होता है। जैसे आप अगर इंजीनियर का जॉब करने जाइएगा तो आपसे इंजीनियरिंग की डिग्री मांगी जाएगी, अगर आप डॉक्टर का जॉब करने जाइएगा तो आपसे डॉक्टर की डिग्री मांगी जाएगी। लेकिन अगर आप क्रिकेटर बनने जाते हैं तो क्या आपसे आ, कोई डिग्री मांगी जाती है? जी नहीं। अगर आप फुटबॉलर बनने जाते हैं तो क्या आपसे वहां पर दसवीं का सर्टिफिकेट मांगा जाता है? जी नहीं। क्यों? क्योंकि क्रिकेटर के लिए दसवीं में मार्क्स लाना इंपॉर्टेंट नहीं है, फुटबॉलर के लिए दसवीं में मार्क्स लाना इंपॉर्टेंट नहीं है, उससे उसका कैरियर पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। उसी प्रकार से जब कोई लीडर चुना जाता है, एमएलए चुना जाता है, एमपी चुना जाता है, तो उसके एजुकेशन से उसके परफॉर्मेंस पर असर नहीं पड़ता है। समझ गए क्यों? अब बहुत लोग बोलेंगे फर्क पड़ता है, बहुत जरूरी है, ये बात सही है, फर्क पड़ सकता है। लेकिन भाई एमएलए का जॉब प्रोफाइल क्या है, एमपी का जॉब प्रोफाइल क्या है? उसका जॉब प्रोफाइल बहुत ही सिंपल है। उसका जॉब प्रोफाइल है कि वहां पर जो एमएलए है या फिर एमपी है उसकी ये एबिलिटी होनी चाहिए कि वो अपने इलाके के लोगों का कंसर्न समझ सके, अपने इलाके के लोगों की समस्याओं को सुन सके, अपने इलाके लोगों की जो प्रॉब्लम्स हैं वो सुन सके और उनकी बातों को, उनकी इच्छाओं को रिप्रेजेंट कर सके कि भाई पार्लियामेंट में पहुंचे तो अपने इलाके के लोगों की बातों को रिप्रेजेंट कर सके, वहां रख सके। इसी प्रकार से अपने इलाके के लोगों की बातों को असेंबली में रख सके और उनकी जो समस्याएं हैं उनको दूर करा सके। ये उसका जॉब प्रोफाइल है। अब इसमें वो दसवीं पास हो या ना हो, दोनों कंडीशन में वो ये काम कर सकता है। समझ गए? अब यहां पर एक और चीज है, कहता है, देखिए आप सोच रहे हैं कि भाई जो एमएलए है वो उस, वो उसने कौन सा एग्जाम पास किया है, एमपी ने कौन सा एग्जाम पास किया, अगर वो अनपढ़ है तो भाई उसको हर पांच साल में एग्जाम देना है। हर पांच साल में उसको लाखों लोग उसका एग्जाम लेते हैं जो कि उसके वोटर हैं, उसको वोट देकर। अगर वो काम अच्छा करेगा उसको वोट मिलेगा, वो जीतेगा। अगर वो काम अच्छा नहीं करेगा उसको वोट नहीं मिलेगा और वो हार जाएगा। तो इसलिए ये क्राइटेरिया लगाना एक प्रकार से सही नहीं बैठता है। और हां, एक और चीज कि भाई अगर हम ये क्राइटेरिया लगा देते हैं कि कोई जो है वो टेंथ पास होगा तभी इलेक्शन लड़ सकता है, तो हम उसके बेसिक राइट को छीन रहे हैं, बेसिक अधिकार को छीन रहे हैं। समझ गए? ये कॉन्स्टिट्यूशन में आप एक तरीके से समझ सकते हैं कि जो फंडामेंटल राइट है उसके अगेंस्ट चला जाता है। समझ गए? तो ये चीज यहां पर आगे देखें तो आगे यहां पर यही चीज कहता है कि अगर एजुकेशन इंपॉर्टेंट है तो ये जनता की चॉइस है। अगर जनता एजुकेशन को इंपॉर्टेंट मानती है तो वो पढ़े लिखे लोगों को वोट दे, अगर नहीं मानती है तो जिसको देना है दे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। समझ गए? अब यहां पर आगे बढ़ते हैं। आगे यहां पर आपको इलेक्टोरल रोल का फोटो दिया गया है, जिसमें कि आप यहां पर देख सकते हैं कि जो लोग हैं उनके लिस्ट किस प्रकार से बनाए जाते हैं, ये चीज यहां पर आप देख सकते हैं। जैसे आपको इलाके का नाम दिया जाता है, वहां पर कितने लोग हैं ये बताया जाता है। इसके बाद हर व्यक्ति का नाम, उसका फादर नेम, उसका house number, age, sex, photo, ये सारी चीजें यहां पर बताई जाती हैं। ठीक है, इस प्रकार से इलेक्टोरल रोल होता है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने अब क्या है, इलेक्शन कैंपेन टॉपिक है। इलेक्शन कैंपेन टॉपिक में हम क्या देखने वाले हैं कि भाई जब नॉमिनेशन हो गया, तय हो गया कि कौन-कौन लोग इलेक्शन लड़ेंगे, कौन-कौन लोग चुनाव लड़ेंगे, फिर वो जाएंगे अपना प्रचार करने, अपना कैंपेन करने कि भैया मुझे वोट दे दो, उसको मत देना, मुझे वोट दे दो। ये चीज अब यहां पर कैसे होता है ये समझते हैं। तो यहां पर यही चीज मैं शॉर्ट में थोड़ा सा पढ़ाता हूं क्योंकि उस, इस टॉपिक में उतना कुछ खास है नहीं, शॉर्ट में ही बता, बताता हूं। यहां पर यही चीज कहता है कि देखो जो इलेक्शन है उसका मेन पर्पस क्या है, उसका मेन पर्पस है कि लोगों के पास ये ऑप्शन है कि वो अपनी पसंद का एक लीडर चुन सकते हैं जो उन्हें लगे कि यार ये मेरा काम कर देगा, ये मेरी बात सुन लेगा। ये एक प्रकार से आ, मतलब है election का कि लोग अपनी मर्जी के लीडर को चुन सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर इस चीज के लिए फ्री और ओपन डिस्कशन होना बहुत ही जरूरी है। हर कैंडिडेट के पास ये ऑप्शन होना चाहिए कि वो अपनी बातों को खुलकर जनता के सामने रख सकता है और जनता के सामने अपनी बातों को रखकर जनता को अपनी पक्ष में करने की कोशिश कर सकता है। समझ गए? तो यहां पर क्या होगा, यहां पर यह चीज हमारे election में होती है कि फ्री और ओपन डिस्कशन होता है। लोग, नेता जो होते हैं वो बड़े-बड़े मंच से भाषण देते हैं, जनता को संबोधित करते हैं, जनता को बताते हैं कि यार हम क्या करेंगे, चुनाव जीतेंगे तो हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, ये सारी बातें होती हैं, ये सारी बातें बताई जाती हैं। तो ये क्या है, एक प्रकार का फ्री और ओपन डिस्कशन है, ये चीज होता है election में, ठीक है। यहां पर यही चीज कहता है कि कौन अच्छा सरकार बनाएगा, कौन काम करेगा, मतलब हर पार्टी अपनी अपनी बात करती है, जनता जिसको मन करता है उसको वोट दे देती है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या कहता है, कहता है कि हमारे देश में इस प्रकार का जो कैंपेन है वो दो हफ्तों के लिए होता है। मतलब कि जब चुनाव की घोषणा हुई, नॉमिनेशन हो गया, नॉमिनेशन से election के बीच में लगभग दो हफ्ते का समय दिया जाता है, जहां पर लीडर्स अपनी बात जनता के बीच में रख सकते हैं, जनता को अपनी बात कह सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर यही चीज कहता है कि during this period the candidate contact their voters, political leader address election meeting and political parties mobilise their supporters. यहां पर यही होता है कि ये जो समय होता है लगभग दो हफ्तों का, यहां पर सभी पॉलिटिकल लीडर जो हैं वो election मीटिंग करते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो अपने सपोर्टर को कहती हैं कि यार घूमो, लोगों को बताओ हमारी पार्टी चुनाव लड़ रही है, हमारी पार्टी को वोट मिलना चाहिए, इस प्रकार की बातें। आगे कहता है कि this is also the period when newspapers and television news are full of election related stories and debates. इस समय में न्यूज में भी इसी प्रकार की खबरें चलती रहती हैं, इस प्रकार की चीजें होती रहती हैं। अब यहां पर देखिए एक चीज कहता है जो कि रियलिटी है कि भाई देखो जब भी election होता है तो ऐसा नहीं है कि नॉमिनेशन फाइल होने के बाद दो हफ्तों में सिर्फ चुनाव का प्रचार होता है, नहीं। जो पार्टियां होती हैं वो चुनाव से कई साल पहले ही तैयारी शुरू कर देती हैं, चुनाव प्रचार करने लगती हैं, लोगों को अपने फेवर में करने की कोशिश करती हैं। इस प्रकार से यहां पर क्या होता है, यहां पर पहले से ही चुनाव का प्रचार होने लगता है, कैंपेनिंग होने लगती है। आगे कहता है कि in election campaigns political parties try to focus public attention on some big issues. कई बार क्या होता है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं वो अपने कैंडिडेट, अपने वोटर्स को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए बड़े टॉपिक, बड़े मुद्दे उठाती हैं और उसके जरिए बड़े-बड़े भाषण दिए जाते हैं, बड़े-बड़े आपको श्लोक बातें कही जाती हैं और उससे लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करने की कोशिश की जाती है, ठीक है। अब यहां पर जैसे आप उदाहरण के रूप में अगर आप देखें तो पिछले कुछ election में जो बड़े-बड़े स्लोगन्स थे वो आप यहां पर देख सकते हैं। जैसे यहां पर जो इंदिरा गांधी थी, कांग्रेस पार्टी की लीडर थी, उन्होंने स्लोगन क्या दिया था? गरीबी हटाओ, रिमूव पॉवर्टी। और ये 1971 के इलेक्शन में दिया गया था और उस समय ये बहुत ही पॉपुलर हुआ था और बहुत सारे लोगों ने इस स्लोगन से प्रभावित होकर कांग्रेस पार्टी को वोट दिया था। समझ गए? इसी प्रकार से यहां पर आगे चल के यहां पर सेव डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र बचाओ नाम का नारा दिया गया था जनता पार्टी के द्वारा, जिसके लीडर कौन थे? जयप्रकाश नारायण थे। और ये कब दिया गया था? 1977 में दिया गया था। यानी जब 1977 में इमरजेंसी खत्म हुई थी, उसके बाद इलेक्शन हुए थे, तो वहां पर यह नारा दिया गया था कि भाई अब क्या करो, डेमोक्रेसी बचाओ, इस प्रकार का नारा दिया गया था यहां पर। ठीक है, यह भी बहुत पॉपुलर हुआ था। इसके बाद यहां पर वेस्ट बंगाल में जो लेफ्ट फ्रंट की सरकार थी, यहां पर नारा दिया गया था लैंड टू द टिलर, यानी कि जो जमीन है वो खेतीहरों को मिलनी चाहिए, जो किसान है उनको मिलनी चाहिए। ये नारा ये भी बहुत पॉपुलर था। इसके साथ ही एन टी रामाराव जो कि तेलुगु देशम पार्टी के लीडर थे आंध्र प्रदेश में, इन्होंने नारा दिया था protect the self respect of the Telugus. ये भी बहुत पॉपुलर था, अपने स्टेट असेंबली इलेक्शन में बहुत पॉपुलर हुआ था। इसके बाद यहां पर कहें तो आगे क्या कहता है, आगे कहता है कि in a democracy it is best to leave political parties and candidate free to conduct their election campaign the way they want to. Democracy में हर पार्टी को, हर कैंडिडेट को यह छूट होना चाहिए कि वो अपना चुनाव प्रकार कैसे करना चाहती है, वो जैसे चाहे अपनी मर्जी से अपने पार्टी का, अपने सीट का, अपना कैंडिडेचर को प्रचार कर सकती है, और वो अगर हम फ्री कर दें, फ्री छोड़ दें तभी बेहतर है। ठीक है, समझ गए। आगे कहता है कि आगे कि but it is sometime necessary to regulate campaigns to ensure that every political party and candidate get a fair and equal chance to compete. ठीक है, हमें हर चीज में जब जो election commission है जो कि चुनाव करवाता है उसको हर चीज में इंटरवीन करने की जरूरत नहीं है, लेकिन कई बार इंटरवीन करना जरूरी होता है ताकि हम ये इंश्योर कर सकें कि जो इलेक्शन है वो कैसा है, फ्री और फेयर है। हर पार्टी को, हर कैंडिडेट को इक्वल चांस मिल रहा है कंपीट करने का, जीतने का। ठीक है, आगे कहता है कि according to our election law no party और कैंडिडेट कैन, हमारे इलेक्शन के जो लॉज बनाए गए हैं उसके हिसाब से हमारे देश में कोई भी कैंडिडेट या फिर कोई भी पार्टी किसी वोटर को घूस नहीं दे सकता है या फिर डरा नहीं दे सक, डरा नहीं सकता है। अब बोलेगा सर वोटर को घूस, जी हाँ वोटर को घूस दिया जाता है। कैसे? जब इलेक्शन आएगा ना तो लोगों को क्या किया जाएगा, पांच सौ रुपए दे दिए जाएंगे, यार पांच सौ रुपए दे रहे हैं मेरे पार्टी को वोट दे देना, हमको वोट दे देना। इसी प्रकार से कि चलो आज तुमको पार्टी देते हैं, पार्टी खिलाते हैं, कल वोट दे देना। इस प्रकार की चीजें भी होती हैं। तो ये चीज नहीं हो, इस बात को इंश्योर यहां पर किया जाता है। समझ गए। इसके बाद अगर हम लोग देखें तो यहां पर आगे कहता है कि appeal to them in the name of caste और रिलीजन। हमारे देश में यह भी इलेक्शन में बैन है कि हमारे देश में जो पार्टीज हैं वो कैंडिडेट को, मतलब कि जो वोटर हैं उनको कास्ट या फिर रिलीजन के नाम पर अपील नहीं कर सकती हैं। समझ गए? इसके साथ ही use government resources for election campaign, यानी कोई पार्टी अगर सरकार में है तो वो गवर्नमेंट रिसोर्स का यूज करके election कैंपेन नहीं कर सकता है और साथ में कोई पैसे का भी ज्यादा यूज नहीं कर सकता है, यह भी रेस्ट्रिक्शन है। जैसे यहां पर लोकसभा के लिए 25 लाख का रकम है कि भाई 25 लाख रुपए से ज्यादा आप खर्च नहीं कर सकते हैं। आप इस असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में 10 लाख रुपए से ज्यादा खर्च नहीं कर सकते। ये चीज यहां पर लिमिट लगाकर रखी गई है, ठीक है। अब यहां पर आगे यहां पर क्या कहा जा रहा है कि if they do so their election can be rejected by the court even after they have been declared elected. अगर इनमें से कोई भी काम करते हुए पकड़े गए, कोई भी कैंडिडेट पकड़ा गया, अगर मान लीजिए वो चुनाव जीत भी गया है तो उसके बाद कोर्ट जो है उसका कैंडिडेचर क्या कर देगा, रद्द कर सकता है, खत्म कर सकता है। ये कोर्ट के पास पावर होता है। In addition to the laws, all the political parties in our country have agreed to model code of conduct for election campaign. हमारे देश में जिस समय ही चुनाव की घोषणा होती है, हमारे देश में election के समय model conduct code of conduct लागू कर दिया जाता है। मतलब कुछ लिमिटेशन लगाई, लगा दी जाती हैं कि जो लोग हैं कुछ चीजें नहीं कर सकते। क्या नहीं कर सकते हैं, जैसे यहां पर क्या नहीं कर सकते हैं यह आपको यहां पर बताया गया। जैसे use any place of worship for election propaganda, अपना चुनाव प्र-, प्रचार करने के लिए आप, अ, प्लेस ऑफ वर्शिप का यूज नहीं कर सकते हैं, मंदिर मस्जिद वगैरह में नहीं जाकर प्रचार कर सकते हैं, घूमने जा सकते हैं, वहां पर जाकर आप प्रचार नहीं कर सकते। समझ गए। Use government vehicles, aircraft and official for election, यानी कि गवर्नमेंट व्हीकल, एयरक्राफ्ट या फिर ऑफिशियल्स को आप election के लिए यूज नहीं कर सकते हैं, ये लिमिटेशन है। जैसे मैं आपको उदाहरण देता हूं कि कर्नाटक में एक बार election था, कर्नाटक ही था मेरे स-, ख्याल से शायद, ये मैंने कहीं कहानी सुनी है, न्यूज में सुना था एक बार मैंने कि भाई देखो एक बार क्या हुआ, लाल कृष्ण आडवाणी थे, वो हमारे देश के मिनिस्टर थे उस समय में, 2002 या 3 की बात है। वो गए थे एयरफोर्स के प्लेन से कर्नाटक, मिनिस्टर थे वो, शायद, अ, डिप्टी पीएम थे या कुछ थे, वो कर्नाटक गए थे एयरफोर्स के प्लेन से। लेकिन जब वो कर्नाटक पहुंचे ना तो वहां पर हो गया चुनाव का घोषणा और लागू हो गया मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट। अब वहां पर model conduct, code of conduct लागू होने की वजह से वो वापस एयरफोर्स के प्लेन से नहीं आ पाए थे। वो वापस किस चीज से आए थे? अपने प्राइवेट प्लेन से, प्राइवेट प्लेन बुक करके आए थे। समझ गए? इस प्रकार से चीजें यहां पर चलती हैं। कहता कि once elections are announced, minister shall not lay foundation stone of any project, take any big policy decision और make any promises of, of providing public facilities. यहां पर यह भी लिमिटेशन है कि जब चुनाव की घोषणा हो जाएगी तो जिस इलाके में चुनाव है, जैसे अगर मान लीजिए कर्नाटक में चुनाव हो तो जो कर्नाटक के लीडर्स हैं या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के लीडर्स, कहीं के भी लीडर्स, कर्नाटक के इलाके में जाकर कोई भी बड़ा प्रोजेक्ट लॉन्च नहीं कर सकते हैं, कोई भी बड़ा पॉलिसी डिसीजन नहीं ले सकते हैं और किसी भी प्रकार से कोई प्रॉमिस नहीं कर सकते हैं पब्लिक फैसिलिटी देने का। मतलब जो लोग चुनाव में है वो लोग कर सकते हैं कि भाई आगे चल के हम ये काम कर देंगे, लेकिन जो लोग पावर में है वो लोग नहीं कर सकते हैं, इस प्रकार की बात है। तो ये कुछ लिमिटेशन है जो कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के साथ आती है। अब यहां पर हमारे सामने टॉपिक है polling and counting of vote, यानी कि चुनाव प्रचार भी अब हो गया। चुनाव प्रचार के बाद क्या हो रहा है? वोटिंग हो रहा है। वोटिंग, जनता जाकर वोट दे रही है, अपने लीडर को चुन रही है, और उसके साथ उसका काउंटिंग कैसे होगा यह भी इस टॉपिक में समझते हैं। कहता है कि the final stage of an election is the day when the voter cast or poll their vote. Election का फाइनल डेट कब होता है? जब जनता वोट देती है वो दिन फाइनल होता है। That day is usually called the election day. इस दिन को क्या कहा जाता है? इलेक्शन डे कहा जाता है। Every person whose name in is on the voter list can go to a nearby polling booth situated usually in a local school or government office. Once the voter goes inside the booth, the election officially identify her, put a mark on her finger and allow her to allow, cast her vote. यानी कि यहां पर क्या होगा, जिस भी व्यक्ति का नाम वोटर लिस्ट के ऊपर है वो कहां जाएगा? पोलिंग बूथ के ऊपर जाएगा। पोलिंग बूथ कहां होता है? हर मोहल्ले में होता है। मोहल्ले के या तो स्कूल में होगा या फिर कोई गवर्नमेंट ऑफिस है तो वहां पर पोलिंग बूथ बैठाया जाएगा। और यहां पर क्या होगा, जब वोटर अंदर जाएगा तो वहां जो इलेक्शन ऑफिशियल्स हैं वो उसको आइडेंटिफाई करेंगे, उसका नाम, उसका फोटो चेक करेंगे कि भाई वोटर लिस्ट में है या नहीं है, उसको आइडेंटिफाई करेंगे, उसकी उंगली पर एक मार्क लगाया जाएगा और फिर वो जाकर अपना वोट दे सकता है। और जब ये प्रोसेस होता है उस समय यह भी इंश्योर किया जाता है कि जितने भी कैंडिडेट चुनाव लड़ रहे हैं हर कैंडिडेट का एक रिप्रेजेंटेटिव क्या हो, वहां पर उस पोलिंग बूथ पर प्रेजेंट हो। समझ गए? एजेंट उसको कहते हैं, रिप्रेजेंटेटिव को एजेंट कहा जाता है। जैसे बीजेपी, कांग्रेस, बीएसपी, एसपी अगर चुनाव लड़ रहे हैं तो वहां पर कोई वोटर आया तो चारों पार्टियों के एजेंट वहां बैठे हुए रहेंगे और उस वोटर का चेक करेंगे कि ये वोटर सच में वोटर है या नहीं है। ऑफिशियल चेक करेंगे, साथ में सभी पार्टियों के एजेंट भी चेक करेंगे कि ये आदमी सही आदमी है या नहीं है, ये चीज इंश्योर करेंगे। समझ गए? अब यहां पर आगे कहता है कि put a mark on her finger and allow her to cast her vote. Agent of each candidate is allowed to sit inside the polling booth and ensure that the voting takes place in a fair way. हर व्यक्ति को, मतलब हर कैंडिडेट को ये छोड़ दिया जाता है कि आपका एक रिप्रेजेंटेटिव हो जो कि यहां से रहे और ये चीज एक प्रकार से इंश्योर करे कि इलेक्शन फ्री और फेयर हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। अगर नहीं होगा तो वो election के कमीशन के सामने इशू रेज कर सकता है। अब यहां पर एक और जानकारी दी गई है कि यहां पर जो हमारा इलेक्शन होता है वो बहुत कुछ लोग कहते हैं कि यार बहुत पैसा बर्बाद होता है इसमें, बहुत खर्चे होते हैं, क्या ये सच है? तो ये चीज यहां से आप जानकारी जुटा सकते हैं। अब यहां पर देखिए, यहां पर क्या काम हो रहा है भाई, यहां पर आपका काउंटिंग हो रहा है। किस चीज का काउंटिंग? जो वोट हुआ उसका काउंटिंग। इस पर अभी तुरंत हम लोग आएंगे, समझ गए? तो ये चीज यहां तक तो आप लोग समझ गए। अब यहां पर आगे बढ़ें, अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे क्या कहता है? कहता है कि earlier the voters used to indicate who they wanted to vote for by putting a stamp on the ballot paper. पहले जब चुनाव होते थे तो बैलेट पेपर का यूज होता था। बैलेट पेपर क्या होता था भाई? बैलेट पेपर एक प्रकार का पेपर होता था। रुकिए मैं आपको थोड़ा सा बनाकर ही दिखा देता हूं। इस प्रकार का पेपर होता था जिसमें यहां पर सभी लीडर्स के नाम लिखे हुए होते थे, कैंडिडेट के नाम लिखे हुए होते थे, उनका सिंबल भी होता था। अब यहां पर जो वोटर है वो जब वोट देने जाता था तो एक मुहर वहां पर रखा हुआ था, मुहर से जाकर ऐसे वो वोट दे देता था कि भाई मैं किस कैंडिडेट को वोट देना चाहता हूं। तो यह पुरानी व्यवस्था थी। यहां पर बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते थे, जैसे कि हर वोट को मैनुअली चेक करना पड़ता था आंखों से देखकर। इस प्रकार के बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते थे, बहुत सारे वोट बर्बाद भी हो जाते थे, काम नहीं कर पाते थे, ये चीजें। अब यहां पर ये बैलेट पेपर जो होता था वो एक प्रकार का पेपर शीट होता था, जैसे कोई बिल होता है ना, उस प्रकार का एक शीट होता था। ये अगर आप देखें तो अभी जो पंचायत इलेक्शन होता है, बहुत सारे राज्यों में पंचायत इलेक्शन में अभी भी यही सिस्टम यूज होता है, पेपर बैलेट पेपर वाला सिस्टम यूज होता है। मैंने भी पंचायत इलेक्शन में वोट दिया था तो बैलेट पर ही वोट दिया था, ठीक है। अब यहां पर आगे देखें तो आज के समय में जो वोटिंग होती है, जब हम स्टेट असेंबली या फिर पार्लियामेंट्री इलेक्शन की बात करते हैं तो वहां जो वोटिंग होती है उस वोटिंग के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, जिसको कि ईवीएम कहा जाता है, इसको यूज किया जाता है ताकि हम लोग जो है वोटिंग को रिकॉर्ड कर सके। और ये ईवीएम कैसा दिखता है भाई? तो ये ईवीएम ऐसा दिखता है। ये जो आप यहां पर मशीन देख रहे हैं, ये मशीन क्या है? ईवीएम है। इसमें क्या होता है भाई? इसमें जितने भी कैंडिडेट हैं सभी के यहां पर क्या होते हैं? साइन होते हैं, सिंबल होते हैं, उनके नाम यहां पर लिखे हुए होते हैं इस प्रकार से, इस प्रकार से यह पूरा होता है। और उन सभी के सामने बटन होता है। जब भी कोई वोटर जाता है वोट देने, वो जिस भी कैंडिडेट को वोट देने जाएगा उसके सामने वाला बटन दबा देगा। उसके सामने वाला जब बटन दबाएगा तो यहां पर रेड कलर का ब्लिंक करेगा और उसका वोट रिकॉर्ड हो जाएगा। अब ये देखिए, इस व्यवस्था में भी बहुत सारे लोग कह रहे थे कि यार चुनाव में घोटाला हो जाता है, गड़बड़ हो जाता है, इस प्रकार की बातें हो रही थी। तो उस तरीके की प्रॉब्लम को, डाउट को दूर करने के लिए election commision ने एक नया कंसेप्ट लाया, कंसेप्ट लाया वीवीपैट का, वीवीपैट, ठीक है। इसमें क्या होता है? इसमें यह होता है कि जब भी कोई वोटर जाकर यहां पर वोट देता है और बटन दबाता है तो वो जिस पार्टी को उसने वोट दिया उस पार्टी का वोट एक पर्ची में प्रिंट हो जाता है, एक कागज के ऊपर प्रिंट हो जाता है कि भाई आपने कांग्रेस पार्टी को वोट दिया। उस व्यक्ति का नाम प्रिंट नहीं होता है, बस ये प्रिंट होता है कि किसको आपने वोट दिया, वो यहां पर आकर डिस्प्ले हो जाएगा।
आपने वोट दिया, मान लीजिए कि आपने कांग्रेस को वोट दिया, यहां पर लिखा लिखा हुआ आ गया कांग्रेस, और वो पर्ची जो है इसके अंदर स्टोर हो जाती है। इस प्रकार से सभी लोग आएंगे और सभी लोग आकर क्या कर सकते हैं, वोट दे सकते हैं। सभी लोग वोट देंगे और सभी का पर्ची यहां पर स्टोर हो जाएगा, ठीक है। अब यहां पर इससे फायदा क्या है? इससे फायदा यह है कि आप जो व्यक्ति हैं, मैं अगर मैं गया यहां पर तो मैंने चेक कर लिया कि मेरा वोट किसको गया, मैंने जिस पार्टी को वोट दिया उसी पार्टी को यहां पर गया, ठीक है। अब यहां पर कोई इलेक्शन रिजल्ट के समय बोलता है कि नहीं चुनाव में धांधली हुई है, ईवीएम मशीन को हैक किया गया था, ईवीएम मशीन खराब था, तो वहां पर क्या होगा, जो चुनाव के मेंबर्स हैं जो वहां पर काउंटिंग कर रहे हैं वो इसकी गिनती को छोड़कर फिर इसकी गिनती कर देंगे। इसमें मैनुअली पर्चियां निकालकर उसको गिन लेंगे कि भाई कितने लोगों ने बीजेपी को दिया, कितने ने कांग्रेस को, कितने एसपी को, कितने बीएसपी को, ये काउंटिंग कर लेंगे और फिर क्या हो जाएगा, डाउट क्लियर हो जाएगा। इस प्रकार से ये एक प्रकार से डाउट प्रूफ बनाने की कोशिश की गई है हमारे देश के election commission के द्वारा, ठीक है। यहां पर यही चीज है कि the machine shows the names of candidate and the party symbol, the independent candidate to have their own symbols. Her candidate का सिंबल होता है, जो पार्टी से चुनाव लड़ते हैं वो पार्टी वाला सिंबल यूज करते हैं, और जो इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ते हैं बिना कोई पार्टी से अकेले अपने दम पर चुनाव लड़ते हैं उनका अपना अपना सिंबल होता है जो कि उन्हें election commission के द्वारा दिया जाता है। अब यहां पर यही चीज होता है कि जो वोटर है वो जाकर क्या करेगा, वोट बटन दबाएगा और उसका वोट हो जाएगा। और जब यहां पर पोलिंग कंप्लीट हो जाता है, जब यहां पर चुनाव हो जाता है, तो उसके बाद इस ईवीएम मशीन को सभी जितने भी एजेंट्स हैं, जैसे मैंने कहा कि जहां पर वोटिंग होती है वहां पर एजेंट होते हैं, हर कैंडिडेट के एजेंट होते हैं, उन एजेंट्स के सामने इस ईवीएम मशीन को सील कर दिया जाएगा। सभी एजेंट्स उस डॉक्यूमेंट के ऊपर साइन करेंगे कि हाँ भैया मेरे सामने इस मशीन को सील किया गया था, और ये मशीन जो है वो ले जाकर एक स्ट्रांग रूम में रख दिया जाएगा। समझ गए? यहां पर यही चीज कहता है कि once the polling is over all the EVMs are sealed and taken to a secure place. अब ये जो सिक्योर प्लेस है इसको क्या कहा जाता है, स्ट्रांग रूम कहा जाता है। जैसे ये यहां पर आप क्या देख रहे हैं, ये एक स्ट्रांग रूम है। जैसे ये यहां पर क्या लिखा हुआ है, स्ट्रांग रूम। यहां पर अंदर क्या रखा गया है, अंदर ईवीएम रखा गया है। और जिस दिन वोटिंग हो गया उस दिन से जिस दिन काउंटिंग होगा वोट का उस दिन तक ये पूरा इलाका सील रहता है। यहां पर कैमरेज लगे हुए होते हैं और यहां पर इस प्रकार से सिक्योरिटी गार्ड उसको पहरा देते रहते हैं। समझ गए? तो इस प्रकार से यहां पर जो स्ट्रांग रूम है यानी जो सिक्योर प्लेस है वहां पर ईवीएम को सिक्योर करके रखा जाता है। और यहां पर इस तस्वीर को और भी अच्छी तरीके से देखना है तो ये देखिए, इस प्रकार से रूम के अंदर ईवीएम इस प्रकार से रख दिए जाते हैं, सारे खिड़की दरवाजों को पैक कर दिया जाता है, सील कर दिया जाता है, दीवालें उठा दी जाती हैं, सील कर दिया जाता है और इसके अंदर कैमरा, सीसीटीवी कैमरा लगा दिया जाता है। रूम के बाहर पूरे इलाके में सीसीटीवी कैमरा लगा दिया जाता है, पुलिस के जवान चौबीसों घंटे रहते हैं और साथ में जितने भी कैंडिडेट हैं उनके एजेंट भी यहां पर चाहें तो रह सकते हैं। जैसे जितने भी कैंडिडेट हैं उन सबके एजेंट इस स्ट्रांग रूम के बाहर चाहे तो बैठ सकते हैं। वहां पर इनको क्या मिलेगा, कैमरा का फीड मिलेगा। आप देखते रहिए कैमरा में कोई आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है, समझ गए। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे यहां पर यही चीज है जो मैंने कहा वो तो यहां पर दिख गया। अब यहां पर कहता है क्या, a few days later on a fixed date all the EVMs from a constituency are opened and the vote secured by each candidate are counted. Voting के कुछ दिनों के बाद एक फिक्स्ड डेट पर, जो कि पहले से तय होता है, जब चुनाव की घोषणा होती है तभी यह तय कर दिया जाता है कि गिनती किस दिन होने वाला है। उस दिन क्या होगा, स्ट्रांग रूम खोला जाएगा, वहां से ईवीएम लाए जाएंगे और ईवीएम में क्या किया जाएगा, वोटों की गिनती की जाएगी कि किस कैंडिडेट को कितने वोट मिले, किस कैंडिडेट को कितने वोट मिले, ये काउंट किया जाएगा। और वहां पर काउंटिंग के समय हर कैंडिडेट के एजेंट प्रेजेंट होते हैं और वहां पर वो इंश्योर करते हैं कि काउंटिंग सही तरीके से किया गया है। कहता है कि the candidate who secures the highest number of votes from a constituency is declared elected. किसी खास कॉन्स्टिट्यूएंसी से जिस व्यक्ति को, जिस पर्सन को सबसे ज्यादा वोट मिले उसको क्या कर दिया जाएगा, जीता हुआ डिक्लेयर कर दिया जाएगा। आगे कहता है कि in general election usually the counting of votes in all the constituency taken place take place and the same day on the same day. यही चीज है कि जब जनरल इलेक्शन होता है वहां पर सभी कॉन्स्टिट्यूएंसीज का काउंटिंग एक साथ किया जाता है। और यहां पर यह सारा जो जानकारी है वो न्यूज चैनल्स पर, रेडियो पर, सभी जगहों पर साथ-साथ प्रसारित कर दी जाती है। अब ये काउंटिंग का आप प्रोसेस देख रहे हैं। यहां पर क्या हुआ, जो मशीन से उनको लाया गया स्ट्रांग रूम से, यहां पर ये लोग क्या कर रहे हैं, काउंटिंग कर रहे हैं। और इस प्रकार का यहां पर कमरा होता है, यहां पर देख सकते हैं काउंटिंग है। अब यहां पर ये देख रहे हैं कई सारे टेबल्स हैं। टेबल्स क्या होते हैं, यहां पर जब भी ईवीएम खोला जाता है काउंटिंग के लिए तो एक बार में एक ईवीएम नहीं खोला जाता है। जैसे एक बार में हो सकता है दस टेबल बनाया गया, मतलब क्या, एक साथ दस ईवीएम एक साथ लाए जाएंगे, वन टू थ्री करके दस रखे जाएंगे और दसों की गिनती होगी। और यहां पर इस जाली के पीछे यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर काउंटिंग हो रहा है। और इस जाली के बाहर ये लोग जो बैठे हुए हैं, ये लोग कौन हैं, ये लोग एजेंट हैं, कैंडिडेट के एजेंट हैं, जो कि हर टेबल पर बैठे हुए हैं और देख रहे हैं कि यहां पर काउंटिंग हो रहा है तो कितने वोट दी मिले, कितने वोट काउंट हुए, इस प्रकार से, और उन सबको नोट कर रहे हैं और यहां पर काउंटिंग का पूरा प्रोसेस चल रहा है।
इस प्रकार से ये पूरा काउंटिंग चलता है। और यहां पर भी देख सकते हैं, यहां पर भी टेबल बने हुए हैं, टेबल पर यहां काउंटिंग हो रहा है और यहां पर इस जाली के बाहर सभी के एजेंट बैठे हुए हैं जो कि इंश्योर कर रहे हैं कि जो काउंटिंग है वो सही हो रही है या नहीं हो रही है। कुछ भी गड़बड़ है तुरंत डाउट दिया, फिर से काउंटिंग होगा और फिर से उसको सही करने की कोशिश की जाएगी अगर कुछ गड़बड़ है तो। वैसे जनरली होता नहीं, समझ गए। तो इस प्रकार से यहां पर इलेक्शन होता है। अब यहां पर आगे देखें तो ये चीज, यहां पर ये चीज है कि भाई जैसे ही ये सारी खबरें आती हैं कि कौन सा कैंडिडेट जीता किस कॉन्स्टिट्यूएंसी से, सभी जगहों पर पता चल जाता है और ये भी हमें पता चल जाता है कि कौन सी पार्टी चुनाव जीती और कौन सी पार्टी सरकार बनाने वाली है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने टॉपिक है टॉपिक नंबर 3.3। टॉपिक नंबर 3.3 क्या कहता है? What makes elections in India democratic. यानी इंडिया में ऐसी क्या चीज है इलेक्शन में कि हम कह सकते हैं कि इंडिया में जो इलेक्शन हो रहा है वो एक democratic इलेक्शन है। तो ये चीजें इसके, इससे जुड़े हुए कुछ पॉइंट्स यहां पर हम लोग क्लियर कर लेते हैं। तो यहां पर आगे कहता है कि we get to read a lot about unfair practices in elections. जब हम न्यूज खोलते हैं, जब भी इलेक्शन की बात होती है तो वहां पर हमें कई सारे ऐसे इंसिडेंट पता चलते हैं, कई सारी ऐसी जानकारियां मिलती हैं कि जो इलेक्शन है ना वहां पर कई प्रकार के अनफेयर प्रैक्टिसेस फॉलो किए गए। कई बार हम सुनने को मिलते हैं कि भाई देखो यहाँ पर क्या हुआ, वहां पर जो लोग थे, वोटर्स थे, उनको पैसे दिए गए, उनको घूस दिए गए, उनको डराया गया, धमकाया गया, इस तरीके की बातें सुनने को मिलती है। जैसे यहां पर उदाहरण के लिए कहा जा रहा है कि newspaper and television reports often refer to such allegations, most of these reports are about the following. किन चीजों के बारे में रिपोर्ट रहता है भाई, क्या क्या गड़बड़ हो रहा है। तो यहां पर जैसे हमें सुनने को मिलता है inclusion of false names and exclusion of genuine names, यानी सही लोगों का नाम हटाकर कुछ आ, गलत लोगों का नाम डाल दिया जाता है। जैसे कोई आदमी कोई मोहल्ला में रहता ही नहीं है लेकिन उसका वोटर लिस्ट में नाम डाल दिया गया और उसके नाम पर लोग गलत जाकर वोट डाल देते हैं, इस प्रकार की चीजें होती हैं। कई प्रकार होता है कि जो गवर्नमेंट फैसिलिटीज हैं उनका यूज किया जाता है रूलिंग पार्टी के द्वारा। जो लोग पार्टी पावर में है वो ऑफिशियल्स का या फिर गवर्नमेंट फैसिलिटी का यूज करती है चुनाव को प्रभावित करने के लिए। कई बार यहां पर जो अमीर कैंडिडेट होते हैं या फिर जो पार्टी पावरफुल पार्टियां होती हैं, पावरफुल कैंडिडेट होते हैं, गुंडे होते हैं, उनके पावर का भी यूज किया जाता है। मनी और मसल पावर का एक्सेसिव यूज किया जाता है चुनाव को इन्फ्लुएंस करने के लिए। इसके साथ ही यहां पर वोटर्स को इंटिमिडेट करने की कोशिश की जाती है, डराने धमकाने की कोशिश की जाती है, साथ में वोटिंग को रिगिंग करने की कोशिश की जाती है, बूथ कैप्चरिंग, कैप्चरिंग जैसे होता है। जैसे क्या होगा, 50 लोग आएंगे, बूथ है वहां पर कब्जा कर लेंगे और बोलेंगे कि हम अब वोट डालेंगे, हम लोग वोट डालेंगे। इस प्रकार की चीजें भी होती हैं कई बार। अब देखिए ये जो रिपोर्ट्स हैं, ऐसा नहीं है कि ये सारे रिपोर्ट गलत हैं, ऐसा नहीं है कि 100% सही है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हर जगह पे यही चीज हो रहा है, ये बात नहीं है। हमारे देश में अगर 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, उनमें से 1 2 4 कॉन्स्टिट्यूएंसी में ऐसा हो गया तो हो गया, किसी 1 2 4 10 बूथ पर ऐसा हो गया तो हो गया। इसका मतलब यह नहीं है कि देश के हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में हर बूथ पर यह चीज होता है, जी नहीं।
हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में ये नहीं हो रहा है, हर बूथ पर नहीं हो रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा ये चीज होता है, ठीक है। यहां पर कहता है कि many of these reports are correct, इनमें से जो ज्यादातर रिपोर्ट आप देख रहे हैं वो क्या है, सही है। और ये सुनकर, ये देखकर हमें दुख बहुत होता है, आपको भी होना चाहिए, मुझे भी होता है, ठीक है। अब यहां पर हमारे लिए अच्छी बात यह है कि ये जो हमारे सामने चैलेंज है, प्रॉब्लम है, इलेक्शन में धांधली है, ये बहुत ही छोटे स्केल पर होती है। ये इतने बड़े स्केल पर नहीं होती है कि पूरे इलेक्शन का रिजल्ट ही पलट दे। हमारे देश में अगर 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, उसमें हजारों की संख्या में बूथ हैं जहां पर वोटिंग होता है, उसमें से 10, 5, 15, 20 बूथ ऐसे होंगे जहां पर इस प्रकार के रिगिंग होते हैं, समझ गए। तो यहां पर इन बूथ की वजह से ऐसा नहीं है कि पूरे देश का इलेक्शन पलट जाएगा, पूरे देश का इलेक्शन ही इधर से उधर हो जाएगा, जी नहीं। एक कॉन्स्टिट्यूएंसी, दो कॉन्स्टिट्यूएंसी, दस कॉन्स्टिट्यूएंसी ऐसी हो सकती हैं जहां पर कि रिजल्ट को चेंज किया जा सकता है इस प्रकार के रिगिंग से, लेकिन पूरे देश का इलेक्शन के रिजल्ट में बहुत ज्यादा चेंज नहीं आता है, थोड़ा मोड़ा आपको रिगिंग हो सकता है, समझ गए। तो यहां पर यह है कि भाई हमारे देश में सिस्टम democratic है इन रिगिंग के बावजूद, जी हां है। क्यों? क्योंकि थोड़ा मोड़ा जो प्रॉब्लम है उसके ऊपर आगे चल करके धीरे धीरे क्या होगा, कंट्रोल कर लिया जाएगा, नई टेक्नोलॉजीज आएंगी, नई सुरक्षा के सिस्टम आएंगे, तो इस प्रकार के रिगिंग को भी रोका जा सकता है। अब यहां पर यही चीज है कि this become clear if we ask a basic question, मतलब कि भाई इलेक्शन हमारे देश में democratic है या नहीं है, इलेक्शन सही हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये एक क्वेश्चन पूछ करके हम ये चीज इंश्योर कर सकते हैं। क्या क्वेश्चन है भाई? Can a party win an election and come to power not because it has popular support but through electoral malpractices? क्या हमारे देश में कोई भी पार्टी चुनाव जीतकर सरकार बना सकती है इस प्रकार के धांधली करके? जी नहीं। एक दो तीन सीटें जीत सकती है लेकिन पूरा सरकार नहीं बना सकती है। पूरा सरकार बनाने के लिए उसको जनता का सपोर्ट जरूरी है, बिना जनता के सपोर्ट के यह काम पॉसिबल नहीं हो सकता है। अब इसी चीज को समझने के लिए कि भाई हमारे देश में ऐसी क्या चीजें हैं जो कि हमारे देश के इलेक्शन को फ्री एंड फेयर बनाती हैं, हमारे देश में क्या ऐसी चीजें हैं जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि हमारे देश का election democratic election है, वो चीजें समझते हैं। इसमें सबसे पहले आ जाता है हमारे सामने इंडिपेंडेंट election commission. अब ये चीज तो मैंने आपको पहले भी बता दिया है कि हमारे देश में जो स्टेट इलेक्शन और साथ में जो यूनियन इलेक्शन मतलब सेंट्रल पार्लियामेंट्री इलेक्शन कराने का जिम्मा होता है वो किसके पास होता है? election commission के पास होता है। और साथ में जो लोकल इलेक्शन होते हैं, मतलब जो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन होते हैं, म्युनिसिपैलिटी के और पंचायत के, उसका इलेक्शन कौन करवाता है? उसका इलेक्शन करवाया जाता है स्टेट election commission के द्वारा, ठीक है।
तो यहां पर जो इंडिपेंडेंट election commission है, इसका मतलब क्या है कि हमारे देश में जो चुनाव कराने वाली संस्था है, जिसे हम election commission कहते हैं, चुनाव आयोग कहते हैं, वो बिल्कुल ही इंडिपेंडेंट है। मतलब कि वो बिल्कुल फ्री है, उसके ऊपर किसी का दबाव नहीं है, किसी का प्रेशर नहीं है, कोई भी उसको ऑर्डर नहीं दे सकता है, वो अपनी मर्जी से काम करता है और वो अपनी मर्जी से अपने पावर का यूज करके फ्री एंड फेयर election कराने का काम करता है। आइए इसके बारे में थोड़ा डिटेल से पढ़ते हैं। कहता है कि one simple way of checking whether election are fair or not is to look at who conducts the election. यानी सबसे पहले तो हम देखें कि भाई मैच में रेफरी कौन है। जो रेफरी है क्या वो कोई एक फ्री आदमी है, इंडिपेंडेंट है, जो कि फ्री एंड फेयर होकर election कराएगा? तो भाई हमारे देश में ऐसा है, हमारे देश का जो रेफरी है यानी कि election commission है, जो कि चुनाव कराने का काम करता है, वो बिल्कुल ही इंडिपेंडेंट है, किसी का उस पर दबाव नहीं है। समझ गए? यहां पर यह सवाल पूछता है कि are they independent और द गवर्नमेंट, मतलब कि सरकार चुनाव करा रही है या फिर कोई इंडिपेंडेंट संस्था करा रही है। हमारे देश में इंडिपेंडेंट संस्था करा रही है। आगे, can the government और रूलिंग पार्टी इन्फ्लुएंस और प्रेशराइज देम, क्या सरकार election commission के ऊपर प्रेशर डाल सकती है, उसको ऑर्डर दे सकती है? तो जी नहीं, बिल्कुल नहीं दे सकती है। क्यों नहीं दे सकती है, हम आगे देखेंगे। Do they have enough powers to be able to conduct free and fair election? क्या उनके पास फ्री एंड फेयर election कराने के लिए पावर्स मौजूद हैं? जी हां, बहुत पावर्स मौजूद हैं। कैसे पावर्स आगे देखेंगे, ठीक, समझ गए। Do they actually use this power, वो अपने पावर का यूज करते हैं? जी हां, बिल्कुल करते हैं। तो आइए यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यही चीज अच्छे से समझते हैं। कहता है कि the answer to all these questions is is quite positive for our country. हमारे देश के लिए इन सभी क्वेश्चंस का आंसर बहुत ही अच्छा है। क्यों अच्छा है भाई? क्योंकि यहां पर हमारे देश में जो election कराए जाते हैं वो एक इंडिपेंडेंट संस्था के द्वारा कराए जाते हैं जो कि बहुत ही पावरफुल है, और इस संस्था का नाम है election commission, EC, election commission. और election commission के पास उतना ही इंडिपेंडेंस है जितना कि हमारे देश में जुडिशरी के पास है। यानी हमारे देश में जिस प्रकार से जजों को सरकार ऑर्डर नहीं दे सकती है, उसी प्रकार से हमारे देश में election commission को सरकार ऑर्डर नहीं दे सकती है। समझ गए? तो इन election commission क्या है, वो एक फ्री एंड फेयर संस्था है, इंडिपेंडेंट संस्था है। उसको इंडिपेंडेंस है, कैसा इंडिपेंडेंस, जैसा कि हमारे देश में जजों को है वैसा ही इंडिपेंडेंस है। आगे कहता है कि the chief election commission, election commissioner CEC is appointed by the president of India. हमारे देश में जो चीफ election कमिश्नर होते हैं, यानी जो election commission के हेड होते हैं, उनको कौन अपॉइंट करता है? उनको प्रेसिडेंट ऑफ India के द्वारा अपॉइंट किया जाता है। लेकिन जब यहां पर एक बार किसी व्यक्ति को election कमिश्नर के रूप में अपॉइंट कर दिया जाता है, तो उस समय जो चीफ election कमिश्नर है वो प्रेसिडेंट को भी आंसरेबल नहीं होता है और साथ में गवर्नमेंट को भी आंसरेबल नहीं होता है।
मतलब कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर से, election commission से कोई भी सवाल नहीं पूछ सकता है, वो बिल्कुल पावरफुल है, वो अपने खुद से काम करती है, उस, वो सरकार उसके ऊपर उंगली नहीं उठा सकती, सरकार उससे क्वेश्चन नहीं पूछ सकती है। और साथ में रूलिंग पार्टी या फिर गवर्नमेंट election commission को पसंद भी ना करे, उससे बिल्कुल गुस्सा हो जाए, फिर भी कुछ नहीं कर सकती है। वो इतनी पावर यहां पर election commission को दी गई है। और यहां पर साथ में जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उसको लगभग नामुमकिन है उसके पद से हटाना। मतलब कोई व्यक्ति अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर बन गया तो उसको सरकार कुछ भी करके पावर से नहीं हटा सकती है, उसके पद से नहीं हटा सकती है। हां, अगर उसने बहुत ज्यादा कुछ गड़बड़ कर दिया, धांधली कर दी, तब बहुत एकदम एक्सट्रीम केस में हो सकता है कि हटा दे, लेकिन नॉर्मल कंडीशन में इंपॉसिबल है उसको हटाना। समझ गए? आगे यहां पर कहता है कि very few election commissions in the world have such wide ranging powers as the election commission of India. हमारे देश में जो election commission है उसके पास जितना पावर है उतना पावर दुनिया में किसी भी डेमोक्रेसी में election commission के पास नहीं है। हो सकता है किसी के पास हो, लेकिन एक दो देश ही होंगे जिनके पास ऐसा पावर होगा election commission के बारे में। अब यहां पर देखिए election commission क्या क्या काम करता है, उसके क्या क्या पावर्स हैं। तो जो election commission है उसके पास वो सारा डिसीजन लेता है कि भाई इलेक्शन कब होगा, कैसे होगा, कितने चरण में होगा, गिनती कब होगा, वोटिंग कब होगा, इस प्रकार से सारे काम कौन करता है? election commission करता है। किस दिन चुनाव का घोषणा होगा, किस दिन इलेक्शन होंगे, किस दिन रिजल्ट काउंटिंग होगा, किस दिन नॉमिनेशन होगा, ये सारा काम कौन करेगा? election commission करेगा। वो सारा घोषणा election commission करेगा। इसके साथ ही यहां पर election commission ही चुनाव के साथ कोड ऑफ कंडक्ट लागू करता है, और कोई भी व्यक्ति या फिर पार्टी अगर कोड ऑफ कंडक्ट का वायलेशन करती है तो उसको पनिश भी करने का काम कौन करता है? election commission करता है। इसके बाद आगे बढ़े तो यहां पर इलेक्शन इलेक्शन के दौरान जो election commission है वो सरकार को भी ऑर्डर दे सकती है कि यार तुम मेरा बात मानो। मतलब कि यहां पर इतना पावरफुल है, जिस समय चुनाव होता है उस समय election commission सरकार को ऑर्डर दे सकती है कि तुम मेरा गाइडलाइन फॉलो करो, मेरी बात मानो। साथ में यहां पर सरकार को अपने पावर मिसयूज करने से रोक सकती है, और साथ में यहां पर कोई भी गवर्नमेंट ऑफिशियल का ट्रांसफर वो कर सकती है। अगर किसी गवर्नमेंट ऑफिशियल से election commission खुश नहीं है, उसके परफॉर्मेंस को लेकर क्वेश्चन उठ रहा है, तो उसका ट्रांसफर कर सकती है, उसको उसके पद से भी हटा सकती है। इसके साथ ही जब भी कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल इलेक्शन ड्यूटी पर होता है तो वो जो इलेक्शन, वो जो गवर्नमेंट ऑफिसर है वो election commission के अंदर काम करता है, ना कि गवर्नमेंट के अंदर।
मतलब कि जब किसी भी व्यक्ति का यहां पर ड्यूटी लगता है इलेक्शन के लिए तो उस समय में उसको ऑर्डर कौन दे सकता है? election commission ऑर्डर दे सकता है, गवर्नमेंट ऑर्डर नहीं दे सकती है। ये यहां पर कंडीशन होता है, समझ गए? अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे कहता है कि in the last 25 years और so the election commission has begun to exercise all its power and even expand them. पिछले 25 सालों में election commission ने अपने पावर्स का भरपूर यूज करना शुरू किया है और अपने पावर्स को बढ़ाया भी है एक प्रकार से। कहता है कि it is very common now for the election commission to reprimand the government and what and reprimand the government and administration for their lapses. मतलब कि यहां पर अगर कोई सरकार या फिर गवर्नमेंट ऑफिसर या फिर एडमिनिस्ट्रेशन अगर कुछ गड़बड़ करती है तो उसके लिए डांट फटकार भी हो सकता है, उसको एक प्रकार से क्वेश्चनिंग के लिए भी बुलाया जा सकता है, ये चीजें भी हो सकती है। When election officials come to the opinion that polling was not fair in some booths or even an entire constituency, they order a repoll. यहां पर जो election commission के अधिकारी होते हैं, मतलब जो जो भी गवर्नमेंट ऑफिशियल चुनाव के ड्यूटी में है, अगर उसको इस प्रकार से पता चलता है, जानकारी मिलती है कि यार यहां पर इस बूथ पर वोटिंग सही नहीं हुआ है, इस बूथ पर कुछ गड़बड़ हुआ है, तो वो क्या कर देगा, बोल देगा कि इस बूथ पर क्या करेंगे हम लोग, दोबारा से वोटिंग कराएंगे। इस एक बूथ पर छोड़िए, पूरा कॉन्स्टिट्यूएंसी में अगर यहां पर लगा कि यार पूरा कॉन्स्टिट्यूएंसी में गड़बड़ है तो पूरा कॉन्स्टिट्यूएंसी में फिर से चुनाव करवाया जाएगा, यह भी ऑर्डर यहां पर दिया जा सकता है। इस प्रकार की चीजें भी यहां पर की जाती हैं election commission के द्वारा। यहां पर कई बार क्या होता है कि जो रूलिंग पार्टी होती है, जो कि सरकार में बैठी हुई होती है, उसको election commission का काम पसंद नहीं आता है, क्योंकि election commission सरकार के ऊपर बहुत सारा रोक लगा देता है, उसके पावर को एक्सरसाइज नहीं करने देता है। इसलिए यहां पर जो election commission है उससे सरकार में जो पार्टी होती है वो नाराज भी हो जाती है, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकती है और वहां पर election commission जो है उसके सामने उस पार्टी को शांत बैठना पड़ता है। और ये तभी हो पाता है क्योंकि हमारे देश में जो election commission है वो इतना पावरफुल है। अब ये कुछ हेडलाइंस दिए गए हैं जिनमें आपको चेक करना है कि यहां पर election commission ने कहां कहां अपने पावर को यूज किया, वो चीज आप देख करके चेक करके बताइए। अब यहां पर दूसरा चीज है जिससे हमें पता चलता है कि हमारे देश में जो इलेक्शन हो रहा है वो क्या है, democratic election है, वो क्या है क्राइटेरिया, वो है पॉपुलर पार्टिसिपेशन। कि भाई हमारे देश में जो इलेक्शन हो रहा है उसमें लोग बढ़ चढ़कर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इससे भी हमें यह पता चलता है कि हमारे देश में जो इलेक्शन है वो क्या है, democratic है और फ्री और फ्री और फेयर। कहता है कि another way to check the quality of the election process is to see whether people participate in it with enthusiasm. If the election process is not free or fair, people will not continue, continue to participate in the exercise. Now read the chart below and draw some conclusion about the participation in India.
यहां पर यही चीज है कि भाई देखो, तुम अगर अपने आसपास देखोगे तो लोग बढ़ चढ़कर चुनाव में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, लोग बढ़ चढ़कर पार्टियों की रैली में जाते हैं, भाषण सुनते हैं, आते हैं, डिस्कशंस होते हैं, उसके बाद जाकर लोग बहुत बड़ी संख्या में वोट भी डालते हैं। यह तभी पॉसिबल है जब जनता का विश्वास है, इलेक्शन फ्री एंड फेयर है, लोग फ्री हैं, अपनी मर्जी से वोट डाल सकते हैं, अपनी मर्जी से लीडर चुन सकते हैं, तभी वो इतने बढ़ चढ़कर इस पूरे प्रोसेस में शामिल हो रहे हैं। अगर ये पूरा प्रोसेस सही नहीं होता, अगर पूरे प्रोसेस में गड़बड़ी होती, तो यहां पर लोग इस पूरे प्रोसेस में शामिल नहीं होते, इस इलेक्शन से काफी दूर रहते। यहां पर सबसे पहले आपको ये चार्ट देखने को मिल रहा है। ये चार्ट क्या दिखा रहा है कि भाई कितने प्रतिशत लोग यहां पर वोट देने आते हैं, वोटर टर्नआउट दिखाया गया। वोटर टर्नआउट का मतलब क्या है? मतलब कि जितने लोग सरकार के पास रजिस्टर्ड हैं वोटर्स लिस्ट में, उनमें से कितने प्रतिशत लोग वोट देने आए। जैसे यहां पर देखें 1991 में India में 56% लोग गए थे वोट देने जो एलिजिबल थे उनमें से, और यहां पर यूके में गए थे 78%। लेकिन आज के समय में अगर हम लोग देखें 2015 की बात करें तो यहां पर India 66% हो चुका है और साथ में हमारा यूके भी 66% हो चुका है। मतलब धीरे-धीरे जो पार्टिसिपेशन है लोगों का इलेक्शन के प्रति वो बढ़ रहा है, लोग बढ़ चढ़कर इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। यही चीज यहां पर पॉइंट नंबर वन रेज किया गया है कि people's participation in election is usually measured by voter turnout figure. Turnout indicate the percent of eligible voter who actually cast their vote. यानी वोटर्स में से जो लोग वोट दे सकते हैं उनमें से कितने लोगों ने वोट दिया, वही क्या है, वोटर टर्नआउट है। ठीक है, अब कहता है कि पिछले 50 सालों में अगर हम देखें तो यूरोप और नॉर्थ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका मतलब कि कनाडा, यूएसए की बात हो रही है, वहां पर जो पार्टिसिपेशन है वो डिक्लाइन किया है, लेकिन यहां पर India में जो टर्नआउट है वो या तो स्टेबल रहा है या फिर बढ़ा है। तो ये अच्छी चीज है कि भाई लोग ज्यादा बढ़ चढ़कर अब हमारे देश में इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। दूसरा चीज अगर आप यहां पर देखिए, दूसरा चीज यहां पर अगर आप देखते हैं तो ये चार्ट आपके सामने है। इस चार्ट में आप यहां पर क्या देख रहे हैं कि अगर India की बात करें तो India में जो अपर कास्ट के लोग हैं वो इलेक्शन में 56% पार्टिसिपेट करते हैं, उससे ज्यादा ओबीसी, उससे ज्यादा एससी, उससे ज्यादा एसटी। तो यहां पर जो हमारे देश के वीकर सेक्शन है वो हमारे देश के इलेक्शन में बढ़ चढ़कर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। लेकिन अगर आप वेस्टर्न सोसाइटी की बात करें, यूएसए की बात करें, यहां जो व्हाइट कम्युनिटी है, यानी कि जो यहां पर डोमिनेंट कम्युनिटी है, वो ज्यादा पार्टिसिपेट करती है इलेक्शन में, ब्लैक कम्युनिटी कम करती है और हिस्पैनिक तो बिल्कुल भी बहुत ही कम है। समझ गए? तो यहां पर इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे देश में सोसाइटी में जो वीकर सेक्शन है वो बहुत ज्यादा बढ़ चढ़कर इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। यानी कि यहां पर इसको इस प्रकार से भी देख सकते हैं कि in India the poor, illiterate and under privileged people vote in larger proportion as compare to rich and privileged section.
हमारे देश में जो अमीर लोग हैं, प्रिविलेज, प्रिविलेज लोग हैं, अपर क्लास के लोग हैं, उनसे ज्यादा मात्रा में जो हमारे देश में वीकर सेक्शन के लोग हैं वो बढ़ चढ़कर पार्टिसिपेट करते हैं। और ये दूसरे देशों के कंपैरिजन में बिल्कुल उल्टा है। अमेरिका में हमने देखा कि अपर क्लास के लोग ज्यादा पार्टिसिपेट कर रहे हैं और जो वीकर सेक्शन है वो उतना ज्यादा पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। अब इसके बाद यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर हम क्या देखेंगे, आगे यहां पर देखिए ये चार्ट देखिए, ये चार्ट क्या दिखाता है। लोगों से एक सवाल पूछा गया कि भाई क्या आपके एक वोट का चुनाव के ऊपर फर्क पड़ता है? तो हमारे देश के लोगों ने 67% लोगों ने क्या कहा, जी हां पड़ता है। 18% ने कहा कि भाई कोई फर्क नहीं पड़ता और 15% ने कहा हमें नहीं पता। तो यहां पर इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे देश के जो लोग हैं वो एक प्रकार से ये विश्वास रखते हैं कि भाई देखो हमारे देश में जो इलेक्शन है उसमें अगर हम वोट देंगे तो कुछ फर्क पड़ेगा, ये लोगों का विश्वास है, ठीक है। अब यहां पर उनका यह मानना है कि हम वोट के जरिए, इलेक्शन के जरिए हम सरकार के ऊपर और पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर प्रेशर डाल सकते हैं कि भाई हमारे जैसी जरूरत है वैसे तुम पॉलिसीज बनाओ, वैसे प्रोग्राम बनाओ। और साथ में यहां पर इससे क्या होता है, यह चीज हमें पता चलता है कि लोगों का काफी विश्वास है हमारे देश के इलेक्शन के ऊपर। अब यहां पर अगर हम देखें तो ये डाटा किस चीज का है? ये डाटा दिखाता है कि हमारे देश में कितने प्रतिशत वोटर्स ने किसी ना किसी प्रकार के पॉलिटिकल एक्टिविटी में पार्टिसिपेट किया। जैसे किसी रैली में गए भाषण सुनने, किसी पार्टी के कोई फंक्शन में चले गए, कहीं पर किसी पार्टी का मेंबर बन गए, इस प्रकार की चीजों में पार्टिसिपेट किया कितने लोगों ने। तो देखिए, तो धीरे-धीरे हमारे देश में जो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है वो बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। 2004 में करीब 32% ये हो चुका था, ठीक है। आगे कहता है कि the interest of voters in election related activities has been increasing over the years. हमारे देश में जो इलेक्शन रिलेटेड एक्टिविटी है उसका इंटरेस्ट लोगों में काफी बढ़ रहा है, लोग बढ़ चढ़कर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और यहां पर कहता है कि 2004 इलेक्शन में हमारे देश में जितने भी वोटर्स हैं उनमें से 1/3 वोटर्स ने किसी न किसी प्रकार से कैंपेन रिलेटेड एक्टिविटी में पार्टिसिपेट किया था। और यहां पर ज्यादा से ज्यादा, मतलब कि आधे से ज्यादा लोग जो हैं उन्होंने किसी न किसी पार्टी के प्रति अपना रुझान दिखाया था। किसी ने कहा कि मैं ये पार्टी से जुड़ा हुआ हूं, किसी ने कहा मैं वो पार्टी से जुड़ा हुआ हूं, इस प्रकार की बातें यहां पर की गई। अब यहां पर यही चीज कहता है कि one one out of every seven voter in a is a member of political party. हमारे देश में वन आउट ऑफ सेवन व्यक्ति, सात में से एक व्यक्ति क्या है, किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी से जुड़ा हुआ है, उसका मेंबर है। अब इसके बाद एक और चीज है जो कि हमें दिखाती है कि भाई हमारे देश में जो इलेक्शन है वो काफी फ्री एंड फेयर है, और वो है एक्सेप्टेंस ऑफ इलेक्शन आउटकम। यानी इलेक्शन का जो भी रिजल्ट हो, सरकार में बैठी हुई पार्टी अगर चुनाव हार जाए या अपोजिशन चुनाव हार जाए तो लोग जो है वो चुनाव के रिजल्ट को एक्सेप्ट करते हैं, स्वीकार करते हैं और आगे बढ़ते हैं। यहां पर कोई भी आपको उतने बड़े स्तर पर इलेक्शन के रिजल्ट पर सवाल नहीं उठाता। क्यों? क्योंकि सबको पता है कि भाई जो इलेक्शन हो रहा है उसका जो प्रोसेस है वो फ्री और फेयर इलेक्शन है। समझ गए? आगे कहता है कि the one final test test of the free and fairness of election has in the outcome itself. यानी जो आउटकम आया वही क्या है, एक प्रकार से हमारा क्या है, एक प्रकार से प्रूफ है कि इलेक्शन फ्री और फेयर हो रहा है। If elections are not free और fair the outcome always favour the powerful. अगर इलेक्शन फ्री और फेयर नहीं है तो इलेक्शन में जो पावरफुल है वही हमेशा जीतेगा। जैसे हमने मेक्सिको का उदाहरण देखा था, वहां पीआरआई पार्टी हमेशा जीतती थी, कोई चुनाव नहीं हारती थी। लेकिन क्या इंडिया में ऐसा है? जी नहीं। इंडिया में जो सरकार में बैठी हुई पार्टी होती है वो चुनाव हार जाती है, अगला बार दूसरा पार्टी आ जाता है। ऐसा होता है या नहीं होता है? बिल्कुल होता है। कई बार देखिएगा सरकार में मुख्यमंत्री जी थे, वो चुनाव हार गए, वो रिजाइन कर दिए। जो व्यक्ति कहीं कुछ नहीं था वो चुनाव जीत गया और जाकर मंत्री बन गया। ये चीजें होती रहती हैं हमारे सरकार में, हमारे देश में। तो ये चीज हमें क्या दिखाता है कि भाई देखो, यहां पर चाहे आप सरकार में रहें या विपक्ष में रहें, आपके हारने के चांसेस बराबर हैं। और यहां पर अगर हम लोग डाटा देखें तो डाटा हमें यह पता चलता है कि यहां पर जो रूलिंग पार्टी है वो दो में तीन में से दो इलेक्शन हार जाती है। मतलब 60% टाइम्स, मतलब अगर 10 चुनाव होगा तो उसमें से 6 चुनाव रूलिंग पार्टी हार जाएगी। जो मुख्यमंत्री बैठे हुए हैं, मंत्री बैठे हुए हैं, वो चुनाव हार जाएंगे। 10 में से 6 बार ऐसा होता है, समझ गए, करीब 7 बार ऐसा होता है, ठीक है। अब यहां पर यही चीज है कि भाई जो चुनाव होता है उसमें सभी पार्टियां रिजल्ट एक्सेप्ट करती है, ये बातें बताई गई है। आगे यहां पर और भी बातें हैं कि आप सबसे पहले तो बात यही किया गया कि यहां पर अगर हम लोग देखें जो रूलिंग पार्टी है वो बहुत ज्यादा चुनाव हारती है। अगर यहां पर फ्री और फेयर इलेक्शन नहीं होता तो रूलिंग पार्टी कभी चुनाव नहीं हारती। लेकिन हमारे देश में कई सारे स्टेट्स में, सेंट्रल गवर्नमेंट में भी आप देखिएगा कि जो सरकार है वो सरकार चला रहे थे, प्रधानमंत्री थे, पूरा पावर था और चुनाव हार गए, सबको रिजाइन करना पड़ा। स्टेट गवर्नमेंट में भी ऐसा होता है। तो ये चीज है, ठीक है। आगे बढ़े तो यहां पर यूएस में बात करें तो यूएसए में जो इनकम्बेंट या फिर सीटे, सीटेड, सिटिंग इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है वो कभी चुनाव नहीं हारता, बहुत रेयरली हारता है। मतलब कोई एक बार एमपी बन गया तो वो अगले 20, 30, 40 सालों तक एमपी रहेगा, वो कभी चुनाव नहीं हारेगा, समझ गए। लेकिन यहां पर इंडिया में अगर हम देखें तो हमारे जो सिटिंग एमपी होते हैं, एमएलए होते हैं, वो बहुत ज्यादा चुनाव हारते हैं। कोई एक बार जीता तो अगला बार फिर कभी नहीं जीता, ऐसा भी होता है, समझ गए। इसके साथ यहां पर कहा जाता है कि candidates who are known to have spent a lot of money on buying votes, those with known criminal connection often lose election.
बड़े बड़े लोग, पावरफुल लोग, पैसे वाले लोग भी चुनाव हार जाते हैं हमारे देश में, यह भी होता है। और इसके साथ ही अगर हम लोग बात करें तो आगे कहता है कि barring very few disputed election the electoral outcome are usually accepted as people's verdict by the defeated party. कुछ इंसिडेंट को छोड़ दें तो देश में जितने भी चुनाव के रिजल्ट आते हैं उन सबको लीडर्स के द्वारा एक्सेप्ट किया जाता है कि भाई ये जनता का आदेश है, हम इसको स्वीकार करते हैं, ये बोलकर एक्सेप्ट कर लिया जाता है। समझ गए? अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने आ जाता है topic challenges to free and fair election, यानी कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए हमारे सामने हमारे देश में क्या चैलेंजेस हैं ये समझते हैं। कहता है कि all this lead to simple conclusion, election in India are basically free and fair. हमारे देश में जो इलेक्शन है वो कैसा होता है, फ्री एंड फेयर होता है। कहीं कहीं थोड़ी मोड़ी गड़बड़ है तो वो मैनेज हो सकता है, वो आगे चलकर ठीक हो जाएगा। कहता है कि the party that wins an election and form government does so because people have chosen it over its rival. कोई पार्टी चुनाव क्यों जीतती है? क्योंकि जनता उसको फेवर कर रही है, ना कि उसने धांधली किया था इसलिए। समझ गए? तो ये कंडीशन तो आपको पता चल गया, ये तो आप समझ ही गए। कहता है कि this may not be true for every constituency. 543 constituency है पार्लियामेंट की, उसी प्रकार से असेंबली की बहुत सारी कॉन्स्टिट्यूएंसी है। कहीं कहीं किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में ऐसा हो सकता है कि मनी और मसल पावर या फिर किसी और प्रकार से इन्फ्लुएंस करके कोई व्यक्ति एमएलए बन जाए या फिर एमपी बन जाए, ये हो सकता है। लेकिन पूरे देश का इलेक्शन ऐसा ही होता है? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। कुछ कैंडिडेट जो होते हैं वो मनी मसल पावर पर जीत सकते हैं, लेकिन बाकी जो सरकार पूरी बनती है, पूरी जो व्यवस्था होती है वो पॉपुलर सपोर्ट की वजह से होती है, जनता के समर्थन की वजह से होती है। समझ गए? अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे कहता कि yet the picture looks different if we ask deeper questions. अब यहां पर कुछ अगर हम गहरे सवाल पूछें तो हमारे सामने कुछ और पिक्चर आती है। क्या भाई, क्या सवाल पूछेंगे? सबसे पहला कि are people's preference based on real knowledge, यानी जनता जब वोट देने जाते हैं, लोग जब वोट देने जाते हैं और किसी कैंडिडेट को वोट देते हैं तो क्या उनको सभी चीजों के बारे में अच्छे तरीके से आइडिया है, समझ है, जानकारी है? Are the voters getting a real choice? जनता के सामने क्या रियल चॉइस है कि दो प्रकार के लोग हैं, किसको चुने, कैसी पॉलिसी होनी चाहिए, क्या ये कोई चॉइस है जनता के सामने? Is election really level playing field, मतलब कि जितने भी कैंडिडेट चुनाव लड़ रहे हैं सबके लिए बराबर का माहौल है हमारे इलेक्शन में, यह भी सवाल है भाई। Can an ordinary citizen hope to win election? जब इलेक्शन होगा उसमें कोई अगर ऑर्डिनरी व्यक्ति चुनाव लड़े तो क्या वो चुनाव जीत सकता है? इस प्रकार के बहुत सारे सवाल हैं। समझ गए? कहता है कि questions of this kind bring many limitation and challenges of Indian election to our attention. तो इन प्रकार के सवाल पूछने पर हमें कुछ लिमिटेशन पता चलते हैं, कुछ चैलेंजेस पता चलते हैं जो कि हमारे देश के डेमोक्रेसी से जुड़े हुए हैं, इलेक्शन से जुड़े हुए हैं। क्या क्या पता चलते हैं भाई?
यहां पर सबसे पहली बात, चैलेंज क्या है हमारे देश की डेमोक्रेसी के सामने, इलेक्टोरल सिस्टम के सामने? पहली बात कि candidates and parties with lot of money may not may not be sure of their victory, but they do enjoy a big and unfair advantage over smaller parties and independents. यानी कि देखिए, कोई व्यक्ति, कोई कैंडिडेट है, कोई पार्टी है जिसके पास बहुत पैसा है, बहुत पावर है, बहुत मसल पावर है, मनी पावर है, तो भले ही उसकी गारंटी ना हो कि वो चुनाव जीत जाएगी, लेकिन उसके पास एडवांटेज होता है। वो पैसे खर्च करके चुनाव में प्रचार अपना अच्छा करवा सकती है, लोगों को इन्फ्लुएंस कर सकती है, उसके पास क्या है, एडवांटेज है। समझ गए? In some parts of the country, candidate with criminal connection have been able to push other out of electoral race and to secure a ticket from major party. देश के कई सारे इलाके हैं जहां पर आपको बहुत सारे आपको क्रिमिनल्स मिल जाएंगे जो कि बड़ी-बड़ी पार्टियों से चुनाव लड़के जीत जाते हैं और एमएलए बन जाते हैं, एमपी बन जाते हैं। वो अपने मनी और मसल पावर की वजह से वहां पर पहुंच जाते हैं। ये भी चैलेंज है हमारे देश की डेमोक्रेसी के सामने। आगे यहां पर क्वेश्चन है, चैलेंज है, Some families tend to dominate political parties. Tickets are distributed to relative from these families. कुछ पॉलिटिकल पार्टी हमारे देश में ऐसी हैं जिनको कि एक ही परिवार के लोग चला रहे हैं और उसी परिवार के लोग उस पार्टी से चुनाव लड़ते हैं और उन्हीं के रिलेटिव वहां पर चुनाव लड़कर जीतते हैं। यह भी एक प्रकार का चैलेंज है हमारे देश की डेमोक्रेसी के लिए। तो यहां पर आगे देखें तो आगे कहता है कि very often elections offer little choice to ordinary citizen for both the major parties are quite similar similar to each other both in policies and practice. यानी कि अगर देखें तो हमारे देश में जो इलेक्शन होता है वहां पर आज के समय में जनता के सामने रियली में कोई ऑप्शन नहीं है। क्यों ऑप्शन नहीं है भाई? एक ऑप्शन इसलिए नहीं है कि हमारे देश में जब इलेक्शन हो रहा है तो दो दो जो बड़ी पार्टियां हैं, कोई भी दो पार्टी जो, जो है बड़ी, चाहे वो स्टेट का इलेक्शन हो या फिर सेंटर का इलेक्शन, वो दोनों एक जैसी हैं, दोनों एक ही बात बोलती हैं। पहला बोलेगा मैं रोड बनवाऊंगा, दूसरा भी बोलेगा मैं रोड बनवाऊंगा। पहला बोलेगा मैं ट्रेन चलवाऊंगा, दूसरा भी बोलेगा मैं ट्रेन चलवाऊंगा। पहला बोलेगा मैं नौकरी दूंगा, दूसरा भी आके बोलेगा मैं नौकरी दूंगा। इस प्रकार से सभी लोग एक ही बात कर रहे हैं। तो जनता बोलेगी यार सब लोग तो एक ही बात बोल रहा है, यार किसको वोट दें, दोनों में अंतर क्या है, सब तो सेम ही बात बोल रहा है, सेम ही चीज कर रहा है। इसके साथ ही smaller parties and independent candidates suffer a huge disadvantage compared to bigger parties. जो स्मॉलर छोटी-छोटी पार्टियां होती हैं, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट होते हैं, उनको बहुत तरीके के डिसएडवांटेज फेस करने होते हैं। अब यहां पर एक चीज समझिए कि ये जो चैलेंजेस आपको बताए गए डेमोक्रेसी के सामने, इंडियन इलेक्शन सिस्टम के सामने, उसमें ये जो सारे चैलेंजेस हैं वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया के सामने नहीं है, बल्कि दुनिया के जितने भी सॉरी, एस्टेब्लिश्ड डेमोक्रेसी है, सबके सामने है। ये प्रॉब्लम सिर्फ इंडिया का नहीं है, पूरे वर्ल्ड का प्रॉब्लम है, दुनिया का हर देश के सामने यही चैलेंजेस है। These deeper issues are a matter of concern for those who believe in democracy. जिन लोगों का डेमोक्रेसी में विश्वास है उनके लिए ये सारे टॉपिक क्या हैं, बहुत कंसर्न के विषय हैं, बहुत चिंता वाले बात हैं। इसलिए जितने जो, इसलिए जितने भी आपके सोशल एक्टिविस्ट हैं, सिटीजन हैं और ऑर्गेनाइजेशन है, वो ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारे देश में जो या फिर पूरे वर्ल्ड में जितने भी डेमोक्रेसीज हैं वहां पर इलेक्ट्रोल सिस्टम में कुछ सुधार किए जाएं, रिफॉर्म किए जाएं, ताकि ये जो चैलेंजेस हैं इनको खत्म किया जा सके। समझ गए? Can you think of some reform? क्या आप कुछ रिफॉर्म बता सकते हैं? बता सकते हैं तो कमेंट में बताइए कि सरकार को क्या सुधार करना चाहिए, election commission को क्या सुधार करना चाहिए, ये सारी बातें। और साथ में यहां पर जो ऑर्डिनरी सिटीजन है वो इन चैलेंजेस को फेस करने के लिए क्या करे, समझ गए, ये भी आपको सोचना चाहिए। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर आपको कुछ बातें हैं, इसको आप एक प्रकार से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। और यहां पर हमारा जो ये चैप्टर है ये समाप्त होता है। यहां पर कुछ वर्ड्स हैं, इंपॉर्टेंट वर्ड्स, ये आप इनका मीनिंग यहां से समझ सकते हैं, जैसे कि कोड ऑफ कंडक्ट क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है, इनकम्बेंट क्या है, लेवल प्लेइंग फील्ड क्या है, रिगिंग क्या है, टर्नआउट क्या है, ये सारी चीजें और ये सारे क्वेश्चंस हैं। तो मिलते हैं आपसे हम अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।